Hey, so hello everyone, this is CA Aakash Kandoi and I hope every one of you is doing absolutely amazing. Exam oriented batch के अंदर आप सबका एकदम हार्दिक स्वागत है, है ना। तो सबसे पहले आप सब लोग मुझे कंफर्म करोगे हमारा ऑडियो वीडियो सही है कि नहीं। उसके अलावा जो भी बच्चे लाइव है वो बताएंगे कि आप कौन से सिटी से हो और आपका अटेम्प्ट कभी है। वैसे काफी बच्चे रिकॉर्डेड भी देख रहे हैं, मैं जानता हूँ लाइव वो बच्चे होंगे जिनका अटेम्प्ट नजदीक है, क्योंकि टाइमिंग ऐसा है जो ऑफिस नहीं जाएंगे वो मोस्टली देख पाएंगे और रिकॉर्ड वाले बच्चे लंबे होंगे। सबको केटर किया जाएगा, लेकिन देख तो ले हम हमारे कहाँ तक पहुंच चुके हैं हम, है ना। तो सबसे पहले हम देखना शुरू करते हैं। Um, hello Shafi, Shafi is from Bangalore, Karnataka, attempt May 23, okay. Garima is from Delhi, okay. हमारे साथ है राजपूत अहमदाबाद से, प्रियंका पुणे से, चेतन uh, मुंबई से, ओके, मुकुंद राजस्थान से, uh, चिरयू जलगांव से, अरशद पुणे से, नवीन कुमार बैंगलोर, uh, दानिश आहूजा लुधियाना, पूजा थाने से, ओके। थाने मतलब वो अरे महाराष्ट्र में सिटी है थाने, मालूम पड़ेगा तुम बोले कौन सा थाने से। अच्छा, वेने, वेनेला कुमार आंध्र प्रदेश, धमकर Pramod Mumbai, okay, Divanshu Delhi, Chetan Chennai, okay, Ishwar is from Haryana, Pawan Andhra Pradesh, Mayank Bhopal, okay. उसके अलावा Yashwant from Kerala, Sarvesh from Kolkata, Himanshu from Jaipur, Gidwani from Chhattisgarh, Sachin from Mumbai, Tejaswini from Pune. भाई साहब आप क्या बात है, तुम लोग यार इंटरनेशनल लोग हैं सब लोग, है ना। Mayank from Bhopal, Pawan from Andhra Pradesh, Sarvesh from Kolkata, Pallavi from Delhi, okay, Vijaypal from Alwar. November 23, May 23 वाले काफी सारे हैं और रिकॉर्डेड वाले मैं जानता हूँ सब 24 वाले होंगे, ठीक है। चलो शशांक फ्रॉम रायपुर, क्या बात है, मजा आ गया, ठीक है। तो हमने एक मिनट का समय ले लिया आपका और देख लिया कौन कहां से है। सबसे पहले welcome to this universe of financialreporting, ठीक है। आज अपन शुभारंभ करेंगे financialreporting सब्जेक्ट का। तो अगर आप मेरे को नहीं जानते हो तो मैं बता दूं मेरे बारे में कुछ। My name is Aakash Kandoi, I teach this subject of financialreporting, है ना। इसलिए मेरा एक हैशटैग है, हैशटैग FR विद ए के, जो आपको ऊपर दिखता भी रहेगा, ऐसा ऊपर दिखता रहेगा, हैशटैग FR विद ए के आपको दिख रहा होगा, ठीक है। अब मेरे बारे में इतना काफी है, बाकी मैं सीए हूं। अब मेरी जर्नी क्या रही थी सीए के अंदर, मेरे ख्याल से वो ओवर द पीरियड, अपना सफर बहुत लंबा है, तो ओवर द पीरियड अपन सारी बातें डिस्कस करना शुरू करते रहेंगे, ठीक है। नितेश है लखनऊ से, क्या बात है, ओके, ठीक है। तो वो मैं आपको सारी बातें बताता हुआ चलूंगा कि मेरी जर्नी कैसे थी, क्या थी, उसका चिंता आपको करने का जरूरत नहीं है। फिलहाल के लिए मेरा नाम आप याद रख सकते हो, my name is Aakash Kandoi और हम FR पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, और मैं 4 साल से ऊपर हो गए मुझे ये सब्जेक्ट पढ़ाते हुए, तो मजा आने वाला है तुमको, ठीक है। अब सबसे पहले मेरे, मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है, इंटरैक्टिव रहने का, बराबर, मतलब सवाल पूछा जवाब देने का, जवाब निकल के आना चाहिए, है ना, क्योंकि यहाँ वन वे कम्युनिकेशन या टू वे कम्युनिकेशन बिल्ड करना है भाई साहब। देखो वन वे कम्युनिकेशन में दिक्कत हो जाती है, फिर ब्रेकअप होता है उसके अंदर, है ना, फिर लंबा नहीं चलता है रिलेशनशिप, एक ही जन बात करे जा रहा तो मजा नहीं आता है। अब अपन सामने फेस टू फेस तो नहीं है, लेकिन चैट बॉक्स के थ्रू बने हुए रहेंगे, बराबर। उसके अलावा जो रिकॉर्डेड देख रहे हैं वो अपने मन में आंसर करने का, लेकिन आंसर तो करने का भाई साहब, ठीक है। साथ साथ नोट्स बनाने होंगे हंड्रेड परसेंट, सब बताऊंगा, चिंता मत करो। मेरे को आप पंद्रह बीस मिनट का समय दे दो, अपन पूरा FR सब्जेक्ट से कंफर्टेबल हो जाते हैं। ये है क्या, मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आपको FR का ये एफ भी नहीं आता है, ठीक है, तो मैं आपको सारी डिटेल्स दूंगा। पहले पंद्रह बीस मिनट स्टार्टिंग शुरुआत शांति से करेंगे, आपको मैं सारी इंफॉर्मेशन दूंगा, आप सारी इंफॉर्मेशन रजिस्टर कर लेना, कोई घाई नहीं है अपने को। Just because batch exam oriented इसका मतलब नहीं भगाते हुए चलेंगे, वो मजा नहीं उसके अंदर। अगर शुरुआत प्यारी हो जाए ना, अगर शुरुआत बढ़िया हो जाए, अगर पहली मीटिंग पहला इंप्रेशन बढ़िया निकल जाए, तो तुम्हारा FR तो ऐसा मक्खन निकलेगा ना, मजा आ जाएगा तुमको, ठीक है। चलो यस रोशन, आपकी साइड की चैट विजिबल है, चिंता करने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जुड़े, मजा आने वाला है, ओके परफेक्ट। सबसे पहले अगर मैं बता दूं, आप CA FINAL में हो, मुबारक हो, CA FINAL में आ चुके हो। अच्छा, अब जो ग्रुप वन की हम बात करेंगे, ग्रुप वन का जो पहला पेपर है या पूरे CA FINAL का पहला पेपर होता है financialreporting। अब आप बोलोगे सर हमको पता ही सर क्या फालतू बातें कर रहे हो, मेरा ये मानना है आपको FR का एफ बी का सीए का सी भी नहीं आता है, है ना। तो अब सी से CA FINAL की बात कर रहा हूं मैं, सी से तुम कुछ और मत समझना, ठीक है। तो financialreporting आपको एफ नहीं आता, तो मैं इसलिए बता रहा हूं कि पेपर नंबर वन है financialreporting। अच्छा, अब सबसे पहले आप सबसे सवाल, पहला पेपर है, आपको पता है इसको प्यार से आईपीसीसी में अकाउंट्स बोला जाता था, है ना, जो हमारा स्कोरिंग सब्जेक्ट हुआ करता था। लेकिन आपके सीनियर ने बड़ा डरा के भेजा होगा आपको कि financialreporting सबसे बड़ा है CA FINAL में, financialreporting तो थियोरी हो चुका, उसमें तो स्कोर करना ही मुश्किल हो चुका है। ए, ऐसा कुछ नहीं है भाई, अभी भी स्कोरिंग financialreporting है, अभी भी वो थियरी वियरी कुछ नहीं होता, अभी भी प्रैक्टिकली है वो, पढ़ने और पढ़ाने का तरीका अलग होता है भाई साहब, ठीक है। मजा आएगा, ये बहुत ईजी है, चिंदी सब्जेक्ट है, टेंशन मत लो। सबसे पहले आप सब लिख के बताओगे कितने मार्क्स चाहिए आपको FR के अंदर, बताओ। चलो FR पढ़ने आए हो, फीस वगैरह तुमने भरी है इधर, तो एक्सपेक्टेशन यही है ना अल्टीमेटली कि सर FR में फोड़ेंगे। बताओ कितने टारगेट मार्क्स आप एम कर रहे हो FR के अंदर, जल्दी से मेरे को बता दो, जानना चाहूंगा मैं आप सबसे, ठीक है। आंसर करो फटाफट। चलो अच्छा, ईश्वर ने बोला सौ, नाइस ऑप्टिमिज्म। <laughs> आगे भाई चलो, आ, शफी ने कहा एट्टी, कुमार सराफ ने कहा एट्टी, ओके, सर्वेश ने कहा नाइन्टी प्लस, पर्वते ने कहा एट्टी प्लस, दिवांशु ने कहा सेवेंटी, कोमल ने कहा seventy five, okay, eighty five, ninety, eighty plus, okay, किसने, ट्विंकल ने कहा सेवेंटी, सचिन ने कहा सेवेंटी, ठीक है, एटलीस्ट सिक्सटी प्लस अबव। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, आप है ना अपना बचपन याद करो, टेंथ ट्वेल्थ, आप सब में से मोस्टली ऐसे लोग होंगे जिन्होंने 80 टारगेट किया होगा टेंथ में। जब आप ये टारगेट करते हो या तो आप इसके आसपास फॉल करोगे या 75 तक फॉल करोगे, बराबर। अच्छा, जब आप 60 टारगेट करोगे तो आप करीबन 50, 55, 70 के बीच में रहोगे। और कोई इंसान अगर 90 टारगेट करेगा तो वो कभी भी 35 पे नहीं आएगा। तुम समझ रहे हो क्या? तो एम अब ऑफकोर्स 35 पे तब आएगा जब उसने उसके लिए पढ़ाई नहीं की होगी, मेहनत नहीं की होगी, बराबर। हम मान के चलते कि हम एम रखेंगे बड़ा, ताकि गिर गिर के भी ऐसा ना गिरे कि भाई पास होने के वांदे हो जाए, लेकिन of course the aim should be realistic, बराबर। तो अब हम FR में हमारे टारगेट मार्क्स हो गए मिनिमम 80 प्लस, बराबर। बेयर मिनिमम को टारगेट करके चलना है और आराम से निकलता है भाई। तुम बोलोगे सर निकलता है क्या? भाई मेरे कितने स्टूडेंट है, तुम तो फिर भी एग्जाम ओरिएंटेड में हो, फास्ट ट्रैक वाले बच्चे 80 प्लस लेकर आते हैं भाई, तुम तो फिर भी एग्जाम ओरिएंटेड के अंदर हो, तुम तो फिर भी रेगुलर टाइप के बैच के अंदर हो, तो 80 प्लस किधर नहीं गया। लेकिन एक प्रण लेंगे, ऐसा हाथ आगे करके एक तुमसे शपथ लेना चाहूंगा कि जो आकाश सर बोलेंगे वो मैं मानूंगा, जो जीजा जी बोलेंगे वो मैं करूंगा, वो वाला हिसाब है भाई। मैं जैसा बोला तुमको वैसा करना पड़ेगा। 80 प्लस की जिम्मेदारी मेरी। आज के बाद तुमसे कोई FR में पूछा और तुमने 50 प्लस 60 प्लस आंसर किया तो तकलीफ है भाई साहब, तो तुम्हारे एम में ही तकलीफ है। हम हमेशा 80 प्लस का टारगेट करेंगे, कवरेज आपको पूरा 100% कराऊंगा, लेकिन ऑफकोर्स होता है ना कुछ एक आध दो क्वेश्चन नहीं आया अपने को, मार्क्स थोड़े बहुत कट गए, तो अपन सारे पूरा कवरेज 100% करेंगे, लेकिन मार्क्स एटलीस्ट 80% हम टारगेट करेंगे, ताकि गिर गिर के भी डिफिकल्ट पेपर भी आया तो 70, 75, 80 हमारा किधर नहीं गया, और बढ़िया पेपर आ गया तो ऑफकोर्स मैं वेट करूंगा ऐसा स्टूडेंट्स का जो 90 प्लस लेकर आ जाए, मजा आ जाएगा भाई साहब, ठीक है। लेकिन जो मैं बोलूंगा वो करना पड़ेगा तुमको। देखो रिलेशनशिप में गर्लफ्रेंड और बीवी की बात और teaching में आकाश कंदोई की बात तुमको माननी पड़ेगी, नहीं मानोगे तकलीफ हो जाती है भाई साहब। जो लौंडे लपाटे हैं वो समझ जाएंगे, है ना, और लड़कियां कोई भी मेरी बात का ऑफेंस मत लेना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। टारगेट मार्क्स की बातें अपन ने कर ली, ठीक है। इतना टारगेट करके चलना है और आराम से आता है भाई, आराम से हंसते खेलते आता है। मेरी जिम्मेदारी है, मैं तुमको करवा के दूंगा, तुमसे मेरी बात मान लेना बस, जो मैं बोलूंगा बस वो करते हुए चलना, बाकी सब आएगा अच्छे एकदम तबियत से आएगा तुमको। यहां तक क्लियर है क्या? हाँ ना हाँ ना, यस नो यस नो बोलते हुए चलने का, ठीक है। ज्यादा थक गए तो भाई क्या तुम क्या शादी करोगे, थक गए तो जाने दो, आगे बढ़ जा <laughs> आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। चलो अब सबसे पहले बात करेंगे सर ड्यूरेशन कितना है इस बैच का। अच्छा अच्छा एक और चीज, एक और चीज, नोटबुक घेऊन बसायचे, इसका मतलब नोटबुक लेकर बैठने का। इधर कोई बाबा का प्रवचन नहीं चल रहा है कि बाबा तुमको मोक्ष की प्राप्ति देंगे और तुम सुनते हुए चलोगे। नोटबुक पेन पेपर लिए बिना बैठे हो तो तुम सोच लो तुम कितने सीरियस हो अपने करियर को लेकर। नोटबुक पेन लेकर बैठने का। हाँ सर 90 वाले को क्या गिफ्ट दोगे? घर पे आके तुमको गिफ्ट देकर जाऊंगा, तुम 90 लेकर तो आओ, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। <laughs> अब सबसे पहले ड्यूरेशन की बातें करते हैं। सर ड्यूरेशन कितना रहेगा? लगभग लगभग हम कोशिश करेंगे 170 आवर्स के अंदर इस बैच को रैप अप कर दे। ऑफकोर्स 10 टू 20 आवर्स का बफर लेकर चलना। सर वो 10 से 20 घंटे कम भी लग सकते हैं, 10 से 20 घंटे ज्यादा भी लग सकते हैं। सर ऐसा कैसा? अब देखो ये कोई रिकॉर्डेड बैच तो है नहीं कि अपन एग्जैक्ट एक्यूरेट चल पाएंगे। अगर तुम्हारे कुछ क्वेरीज आएंगे तो मैं ये तो नहीं बोलूंगा कि मुझे बैच कंप्लीट करना, चलो क्वेरीज पूछना बंद करो, ये तो नहीं कहूंगा ना मैं। मुझे आपके क्वेरीज एड्रेस करते हुए चलने पड़ेंगे, इसलिए आपके क्वेरीज पे डिपेंड करेगा कि हमारा बैच कितना जाएगा। बट मोस्टली मेरे को लगता है जहां तक मेरा एस्टिमेट बोलता है 170, 175 आवर्स के अंदर निपट जाना चाहिए, ठीक है। सबसे पहली चीज सर कंप्लीट। अच्छा ये सब जो पीडीएफ में लिख रहा है वो तुमको मिल जाएगा, लेकिन फिर भी तुम मेंटेन करके चलोगे, ध्यान रखना ये बात, ठीक है। चलो उसके बाद एक्सपेक्टेड कंप्लीशन डेट क्या रहेगी सर? कोशिश करेंगे टेंथ से लेकर फिफ्टींथ फेब के बीच में अपन कंप्लीट कर ले, इससे जल्दी हो जाए तो एकदम ही सोने पे सुहागा हो जाएगा, कोशिश पूरी करेंगे, ठीक है। आपको टाइमिंग्स ऑलरेडी पता है, अपना टाइमिंग है 5 पीएम से लेकर 9:30 पीएम तक। ऑफकोर्स आज फर्स्ट डे है, थोड़ा कंसिडरेट कर लूंगा क्योंकि पहले दिन पे अगर तुमको अटैक दे दूंगा तो तुम पगला जाओगे, बराबर। तो पहले दिन पे अपन चीजें बेसिक रखेंगे, उसके बाद कल से अपन एकदम बढ़िया बढ़िया आगे बढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। Expected completion date initially slow and steady जाएंगे, सारी डिटेल्स दे दूंगा ताकि बैच चालू करने के बाद आपके मन में कोई शंका ना हो, ठीक है। उसके बाद सबसे बड़ा सवाल, आप इसको लेकर तो तुमने मेरा माथा खराब कर दिया है कि सर बुक्स का क्या होगा, ठीक है। अब सबसे पहले हार्ड कॉपी आने में समय लगेगा, है ना। क्यों? क्योंकि मेरे को पता ही नहीं था तुम इतने सारे एडमिशन ले लोगे, तो इतने सारे बच्चों ने एडमिशन ले लिया, प्रिंटिंग में समय लग रहा है। अब जब प्रिंटिंग में समय लगेगा तो डिलीवरी में समय लगेगा। अब आप बोलोगे सर ये तो प्रॉब्लम हो गया। प्रॉब्लम की बात नहीं है, इनिशियल 3-4 टॉपिक के मैंने पीडीएफ तुम्हारे गूगल ड्राइव पे अपलोड करके दे दिए हैं, वो तुम रख सकते हो, और जब किताब आएगी तब उसमें से मार्किंग बाद में कर लेना, चिंता करने की जरूरत नहीं है, ज्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होने वाली है तुमको, मैं हूं ना, चिंता क्यों करते हो भाई साहब, ठीक है। तो बुक्स की हार्ड कॉपी आपको कुछ समय के अंदर 7 से 10 दिन के अंदर मिल जाएगी, तब तक प्लीज मेरे साथ थोड़ा बेयर कर लेना, ठीक है। अच्छा, अब दो तरह के स्टूडेंट्स हैं, जो भी न्यू बच्चे हैं जिन्होंने हार्ड कॉपी के लिए ऑप्ट किया है उनको मिलेगी एडिशन 6। अच्छा, काफी ऐसे बच्चे थे जिनके पास ऑलरेडी मेरी किताब थी एडिशन 5। अब सर ये तो भेदभाव हो गया, सर तकलीफ हो गई। तकलीफ की बात नहीं है, मैं क्यों बोल रहा हूं एडिशन 5 को वापस से खरीदने का जरूरत नहीं है, क्योंकि एडिशन 5 से एडिशन 6 में सिर्फ कुछ क्वेश्चंस ऐड हुए हैं, क्वेश्चंस वो ऐड करके आपकी एडिशन 6 बन गई है। तो आप क्यों पैसा खर्चा कर रहे हो भाई, तुमको करना है तो कर लो, मेरे को चिंता नहीं है, लेकिन अगर आपके पास ये है तो ये लेने का आपको जरूरत नहीं है। तो सर ये जो क्वेश्चंस ऐड हुए इसका पीडीएफ फाइल भाई है ना, इसका पीडीएफ फाइल तुमको गूगल ड्राइव के लिंक पे मिल जाएगा, बराबर। गूगल ड्राइव पे इट इज अवेलेबल, मैंने ऑलरेडी डाल रखा है वो, तो आप उसका प्रिंट लेकर बैठ जाओ, बाकी चिंता आपको करने की जरूरत नहीं है। तो देखो मैंने तुम्हारा पैसा बचा लिया ना, वरना तुम बोलते सर हमने पहले लेके रखा था फिर वापस क्यों ऑप्ट करें। तो जिसके पास हार्ड कॉपी नहीं है वो तो विथ हार्ड कॉपी वाला ऑप्शन लेके उनको 7 से 10 दिन में मिल जाएगी। जिनके पास पहले से है एडिशन 5, चिंता मत करो, वही लेते हुए चलो। जो भी एडेड क्वेश्चंस है वो आपको पीडीएफ में मैंने गूगल ड्राइव में ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। बुक्स एंड क्यूएनए नाम का एक वो रहेगा फोल्डर, उसके अंदर है।
ठीक है, चलो ये सिर्फ उनको रिक्वायर्ड है जिनके पास एडिशन 5 होगी, एडिशन 6 वाले को कोई प्रिंट लेने का जरूरत नहीं है, एडिशन 6 में सब कुछ इंक्लूडेड है। पहले यहां तक बताओ, यहां तक तुमको समझ आ रहा है क्या जो मैं बोल रहा हूं, जो मैं कहना चाहता हूं वो तुमको समझ आ रहा है क्या? Are you clear with all these things, yes और नो करके बता दो एक बार, तो जिंदगी का मजा ही आ जाएगा भाई साहब। जल्दी से बताओ, यस और नो, मेरे को जवाब चाहिए। मैं देखो, मैं वो, मैं बड़ा पॉजिटिव आदमी हूँ भाई, मेरे को जवाब नहीं मिलता ना, मैं बड़ा बुरा मान जाता हूँ, मैं एकदम रूठी हुई गर्लफ्रेंड जैसा आदमी हूँ मैं, ध्यान रखना। चलो मेरे को जवाब चाहिए, यस नो, हाँ ना, पूरा यस मत लिखो, एक वाई तो टाइप कर सकते हो ना, है ना, वरना देख लो तुम नहीं, नहीं बोलोगे, जवाब दोगे तो तुम भी किसी दिन प्रपोज करोगे, तुमको भी जवाब नहीं मिलेगा जिंदगी भर, ध्यान रखना। हाँ अच्छा जवाब, जवाब दे रहे हो तुम, सॉरी। <laughs> ठीक है, ओके सचिन कोमल राजपूत, ठीक है, बहुत बढ़िया, सब परफेक्ट है, यस मजा आ गया। अच्छा सर आप बैच में अप्रोच कैसे रखोगे, सिर्फ कंसेप्ट कराओगे क्या? अरे भाई FR का पेपर है, सिर्फ कंसेप्ट करके क्या होएगा, कंसेप्ट क्वेश्चंस दोनों कराऊंगा। तुमने FR को मेरे हवाले सौंप दिया है, अब तुमको चिंता करने की जरूरत नहीं है, अब मेरे हवाले वतन साथी हो, मैं तुमको पूरा करा दूंगा, तुम चिंता मत करना। कंसेप्ट क्वेश्चन दोनों करेंगे, रेगुलर इंटरवल्स पे टेस्ट लेता हुआ चलूंगा, जैसे 3-4 चैप्टर खत्म होंगे एक टेस्ट प्रस्तुत कर दूंगा, आप उसको अटेम्प्ट करना, सेल्फ इवैल्यूएट करना, अगले दिन क्लास में मैं क्लास चालू करने के पहले वो टेस्ट भी डिस्कस कर लूंगा, ठीक है सर। रिविजन, रिविजन क्लास के दौरान भी होगा, चैप्टर खत्म करने के बाद भी होगा, और तुम्हारे परमानेंट के लिए मैं यूट्यूब पे भी वो क्लिप उठा के पूरा डाल दूंगा, ताकि रिविजन सेशन देखने के लिए आपको व्यूज के लफड़े ना पड़े। रिवीजन सेशन जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी आपके पास अवेलेबल हो जाए, ठीक है। ताकि आप बोलोगे सर आप रिवीजन सेशन इसमें दोगे तो हम फिर व्यूज का प्रॉब्लम होएगा, तो चिंता मत करो, रिवीजन सेशन मैं यूट्यूब पे डाल दूंगा, ठीक है। क्लास में तो कराऊंगा, यूट्यूब पे भी डालूंगा, सब तुमको दूंगा, स्टार्ट टू एंड FR की जिम्मेदारी तुम्हारे भाई की, ठीक है। यहां तक समझता है तुमको, ठीक है। अच्छा इसमें एक पॉइंट मैं कवर करना भूल गया सर, अगर हम रिकॉर्डेड वाले हैं या हम लाइव वाले भी हैं तो डाउट सॉल्विंग कैसन करोगे सर? तो ये इसके लिए एक Telegram ग्रुप है सर, उसका लिंक कैसे मिलेगा? इसकी जो एक फाइल है, वर्ड फाइल है एक, वो मैंने क्रिएट किया आपके गूगल ड्राइव के ऊपर। जो ड्राइव आपको शेयर हुई है ना, उस ड्राइव के अंदर आपको एक फाइल मिलेगी। अभी जाके मत ज्वाइन करना यार, लेक्चर के बाद कर लेना, इतना कोई घाई नहीं है अपने को, बराबर। अब मालूम पड़ा अभी लेक्चर बंद करके वहां जाके ज्वाइन कर रहे हैं, यहां तो रह जाएगा फिर अपना। तो डाउट सॉल्विंग के लिए Telegram ग्रुप पे स्पेसिफिकली अपने जैसे लोगों के लिए, पूरे गांव बसर मत बांट देना उसको, बराबर। वर्ड फाइल है, जाके उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। ये Telegram ग्रुप कॉमन रहेगा फॉर लाइव बच्चे, फॉर रिकॉर्डेड बच्चे, जो भी क्वेरी आप बिंदास पूछो, ठीक है। और आप सबको अगर ज्यादा कुछ क्वेरी है तो आप सबके लिए स्पेसिफिकली मैं अपना नंबर भी उस Telegram ग्रुप पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। मेरा व्हाट्सएप नंबर शेयर करूंगा आपके साथ, आप मुझे क्वेरीज पूछ पाओगे, Telegram ग्रुप पे शेयर कर दूंगा। यहाँ शेयर करूंगा क्योंकि ये डेमो यूट्यूब पे जाएगा, फिर पूरे गांव बसर अपने को मैसेज करेंगे, तकलीफ हो जाएगी। तो आपके लिए स्पेसिफिकली मैं अपना नंबर भी दे दूंगा आपको, ठीक है, चिंता मत करना, ओके। कोई बोलता है L I C with F R, L I C with F R है क्या, क्या बात है भाई साहब। चलो <coughs> अब ये तो ये मैंने बताया कि मैं क्या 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 आपको प्रोवाइड करूंगा, क्या क्या आपका सब कुछ सिलेबस रहेगा। हार्ड कॉपी का टेंशन मतलब मिल जाएगी सात से दस दिन में। प्लीज ऑफिस में बेचारों को कॉल करके परेशान मत करना, किताब नहीं है किताब नहीं है, आ जाएगी सात से दस दिन बस। तब तक के लिए पीडीएफ मैंने डाल रखा है गूगल ड्राइव में। ओके क्लियर है? ओके चलो, अब मेरे को आपसे क्या उम्मीद है, आपसे क्या उम्मीद है? सबसे पहले जिंदगी में कोई भी चीज आपको हासिल करनी है ना, तो आपका है ना वाई बहुत क्लियर होना चाहिए, क्यों कर रहे हो। आधे लोग बोलेंगे सर कंसिस्टेंसी नहीं है, डिसिप्लिन नहीं है, लेक्चर एक दिन देखा दो दिन नहीं देखा। सबसे पहले अगर आप लेक्चर देख रहे हो, लाइव हो कि रिकॉर्डेड हो, डिसिप्लिन चाहिए मेरे को। अगर आप लाइव आ जाके बैठ रहे हो, ये नहीं कि कल से रिकॉर्डेड देखूंगा मैं अपना वन पॉइंट फाइव की स्पीड में, कुछ नहीं। डिसिप्लिन मेंटेन करो, चुपचाप लाइव आके बैठो, रोज आके बैठने का बस, बाकी मैं संभाल लूंगा। पहली चीज। सेकेंड चीज, आपका सीए क्यों इंपॉर्टेंट है, वाई वाई वो मनी हो सकता है, वो फैमिली के लिए हो सकता है, मॉम डैड के लिए हो सकता है, इज्जत के लिए हो सकता है, नौकरी के लिए हो सकता है, किसी के लिए भी हो सकता है, गर्लफ्रेंड के लिए भी हो सकता है, है ना। तो तुमको सबसे पहले आज के दिन ही अपने किताब के पहले पेज पे लिख के रखना वाई सीए, क्यों करना है सीए, है ना। ये क्लियर होगा ना तो तुमको जिंदगी में सुबह उठने के लिए अलार्म की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तुम्हारा जो वाई है ना वो तुमको रोज उठाएगा, वो तुमसे रोज मेहनत करवाएगा। ये बड़ा क्लियर रखना अपनी जिंदगी में। तुम बोलोगे सर क्या ही प्रवचन दे रहे हो, FR चालू करो ना। भाई अगर सिर्फ FR पढ़ने की बात होती ना तो पूरा गांव सीए बन चुका होता। प्रॉब्लम वहां नहीं है, आता सबको है। Consistency is the issue, hard work is the issue, discipline is the issue, पढ़ने का मन नहीं करता इज द इशू. तुम समझ रहे हो क्या पेपर में पैनिक हो गया इज द इशू. वाई, मुझे सबका वाई चाहिए। कल मैं आके पूछूंगा आपसे क्यों करना है सीए, ठीक है, जिसके लिए भी करना हुआ, और वो रीजन बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, मतलब आपको गूजबम्स आने चाहिए वो रीजन सोच के, ऐसा रीजन होना चाहिए। वो कुछ भी हो सकता है, आपके लिए वो कितना रेलिवेंट है वो आपको देखना है। मैं कल पूछूंगा, तो आप किताब के पहले पन्ने पे लिख रखोगे वाई सी ए और आप उसका आंसर लिखोगे आज के दिन पे, ठीक है। चलो जो भी है फॉर फाइनेंशियल फ्रीडम जो भी है, बट बहुत स्ट्रांग रीजन होना चाहिए उसके अलावा, ठीक है। ये हो गया। फिर भरोसा रखना मेरे ऊपर, है ना, ट्रस्ट मी। वाई? देखो अब तुमने मुझे चुन लिया, अब तुमको सोचना था मेरे को चुनने के पहले कि आकाश कंदोई अच्छा है कि नहीं अच्छा है, पढ़ाएगा कि नहीं पढ़ाएगा, मैं पास करेंगे कि नहीं करेंगे। अब तुमने चुन लिया, चुन लिया मुझे, अरे चुन नहीं लिया, चुन लिया, अब तुमने मुझे चुन लिया, अब भरोसा करना मेरे ऊपर। एक बार रिलेशनशिप में चले गए ना, फिर ट्रस्ट इशू से किसी का भला नहीं होता है भाई। अब चुन लिया ना मुझे, मैं तुम्हारे FR की जिम्मेदारी उठाने को तैयार हूं, बट उसके बदले तुमको मेरे पे ट्रस्ट करना पड़ेगा। मतलब जो मैं बोलूंगा वो करना पड़ेगा, जितना मैं कराऊंगा उस पर भरोसा करना पड़ेगा कि सर बोल रहे तो ठीक है, कुछ सोच समझ के बोल रहे हैं भाई साहब, तो उतना भरोसा करोगे ना मेरे ऊपर? वक्त है ना हमारे पास माही, माही है ना वक्त है ना, तो करना भरोसा प्लीज, ठीक है। चलो <laughs> बढ़िया, आगे ई FR का पेपर है, ऑडिट का नहीं। हम क्या बोल रहे हैं ऐसन, हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं ताकि लिखकर प्रैक्टिस करेंगे, टीका टीकी नहीं करेंगे किताब के अंदर कि हाँ ये तो सही है, हाँ ये तो ए, लिखकर प्रैक्टिस करना है। FR है, मैं तो बोलता हूं FR छोड़ो, ऑडिट में भी लिखकर प्रैक्टिस करना है। चुन लिया मैंने, सुन लिया, हाँ सही बात है, करेंगे सर हंड्रेड परसेंट। ये ये तुमसे चाहिए मेरे को, तुम समझ रहे हो क्या, है ना। चलो ठीक है, तो FR है, लिख कर प्रैक्टिस करेंगे। उसके अलावा सेल्फ स्टडी डेली करनी पड़ेगी। अगर आप रोज मेरे साथ चार घंटे का क्लास बैठ रहे हो, मतलब फोर एंड हाफ आवर्स की क्लास है, half an hour forty five minutes में आपको बढ़िया ब्रेक दूंगा, हैवी जाने दूंगा नहीं मैं आपको। मतलब रफली रफली आपने थ्री एंड हाफ आवर्स रोज पढ़ाई किया, उस थ्री एंड हाफ आवर्स को रिवाइज करने के लिए आपको रोज इतना समय देना पड़ेगा। आधा घंटा मांग रहा हूं आपसे, आपकी जिंदगी का आधा घंटा मांग रहा हूं आपसे, इतना तो आप मुझे दे सकते हो ना यार। बस आधे घंटे आपको निकालने हैं रोज, रोज पढ़ना है रोज। मैं तुमको रोज आके पूछूंगा, और अगर बिना रिवाइज किए आए ना, यहीं से भगा दूंगा, यहीं से भगा दूंगा। तुम बोलोगे सर आप कैसे निकालोगे, ब्लॉक करके निकाल दूंगा तुमको मैं, रिवाइज किए बिना आए तो। तुमको रोज जो पढ़ा है वो रिवाइज करना है, ध्यान रखना। उसके अलावा आपका माइंडसेट पॉजिटिव रहना चाहिए। FR स्कोरिंग है, FR इजी है, तुम सीए बन सकते हो, तुम हार्डवर्क करोगे, सब कर सकते हो, तो मैं क्यों नहीं कर सकता। ऐसा पॉजिटिव माइंडसेट लेकर रखना। अगर तुम्हारे जिंदगी में ऐसे लोग हैं जो तुमको डराते हैं, दस कदम नहीं बीस कदम की दूरी बनाए रखो उनसे। तुम समझ रहे हो क्या, तुम सब में कैपेबिलिटी है सीए बनने की। तुम सब सीए इंटर पास करके आए हो, इंटर हलवा नहीं है, बराबर। तुम बोलोगे अब तो अब तो तुमको फाउंडेशन भी हलवा लगेगा। जब फाउंडेशन दिया था ना तब तुम्हारी वहां भी वाट लगी थी, जब इंटर दिया था ना वहां भी तुमको लगा था। इंटर के आठ सब्जेक्ट अगर कोई क्लियर कर सकता है तो फाइनल तो पक्का क्लियर कर सकता है, कैपेबिलिटी तो है, बस उसको अनलीश करने की जरूरत है और वो तुम कर सकते हो। तुम बोलोगे मैं ऐसा, मैं ना फालतू मोटिवेशन देता भी नहीं, मैं जो है फैक्ट बोलता हूँ। तुम में है कैपेबिलिटी, बस तुमको उसको अनलीश करना है, माइंडसेट पॉजिटिव रखना। जो तुमको फालतू का टेंशन दे, जो तुमको फालतू का डराए धमकाए, दूर, फोन में ब्लॉक, बात करना बंद, सीधा याद रखना, ठीक है क्या। चलो ओके, पक्का परफेक्ट, ठीक है, मैं बता दूंगा वो, उनका टेंशन मत ले। उसके अलावा ऐसा प्रण लो, ऐसा गॉड प्रॉमिस खाओ बिना क्रॉस के, ऐसा क्रॉस वॉस नहीं करने का, ऐसा गॉड प्रॉमिस खाओ, मैं हार्डवर्क करूंगा, मैं डिसिप्लिन रहूंगा, मैं कंसिस्टेंट रहूंगा, मतलब मैं रोज मेहनत करूंगा, मैं मेहनत करने से नहीं कतराऊंगा। ये नहीं कि सर मैं पांच घंटा कैसे पढ़ू, छह घंटा। अगर तुम आठ से दस घंटा नहीं पढ़ सकते हो, अगर तुम्हारा एग्जाम अगले छह महीने में और तुम आठ से दस घंटा नहीं पढ़ रहे हो, तुम सीए नहीं बन सकते। लेकिन अगर तुम आठ से दस घंटा पढ़ रहे हो, कोई माई का लाल नहीं है जो तुमको सीए बनने से रोक सकता है। अगर जिनका अटेम्प्ट नवंबर ट्वेंटी थ्री है उसके आगे है, तो आपको रोज क्लासेस देखनी है चार घंटा और आधा घंटा पढ़ाई करना है, बस।
उतनी मेहनत करनी है, डिसिप्लिन रहना है। मतलब तुमको क्लासेस की छुट्टी मारने से डर लगना चाहिए भाई कि मैं छुट्टी ले कैसे लूँ। It should it shouldn't be a normal thing for you कि क्लास छोड़ दी, बैकअप में देख लिया, बैकअप दिया इसका मतलब ये नहीं कि आप उसको ऐसा सोचो कि आपके लिए लेवरेज है भाई नहीं देखे तो भी चलेगा, वो नहीं होना चाहिए भाई। डिसिप्लिन इज वेरी इंपॉर्टेंट। और तीसरा है कंसिस्टेंसी। एक दिन मेहनत करने से कुछ नहीं होगा, रोज मेहनत करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। उतना करो, बाकी टेंशन नहीं लेने का। भाई आया है, सब करा के जाएगा, बराबर। भाई पे भरोसा है ना तुमको? सलमान भाई की बात नहीं कर रहे, एके भाई की बात कर रहे। तो भाई आया है, सब करा के जाएगा, चिंता आपको करने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले ये तो पीडीएफ में शेयर कर दूंगा, लेकिन आपके पहले पन्ने पे आपको ये लिखना है वाई सी ए क्यों जरूरी है आपके लिए, क्यों, वाई। क्लियर है क्या यहां तक? सब लोग को यहां तक क्लियर है क्या? अरे यस और नो। छह महीना भी नहीं बचा। अरे तुम चिंता मत करो, तुम्हारा भाई है ना तुम्हारे साथ, तुमको तीन महीने के अंदर ऐसा कराएगा ना, खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो आपको सारी इंफॉर्मेशन दे दी। अब इसके अलावा आपको कुछ दिक्कत है तो मेरे को पूछ लो। अगर आपको और कोई आपको और कोई इश्यूज नहीं है तो थम्स अप करके या वाई करके लिख दो, कुछ इशू है तो पूछ लो। और अगर किसी को भी कुछ इशू नहीं है तो मैं सब्जेक्ट की तरफ प्रोसीड करूंगा, ठीक है। आपका मैंने इनिशियल ट्वेंटी मिनट्स लिया ताकि आपको थोड़ा सा मैं कंफर्टेबल कर दूं जो हम पढ़ रहे हैं उस चीज से, राइट। चलो फटाफट से वाई या यस करके बोल दो। सिर्फ एक वाई लिखोगे तो भी समझ जाएगा, सब कुछ समझ चुका है। और कुछ क्वेरी है तो पूछ लो, ठीक है। Okay Yashwant, okay Roshan, okay Akanksha. और मेरे को जवाब चाहिए, तुम फोन से देखो, तुम लैपटॉप से देखो, मेरे को नहीं फर्क पड़ता, जवाब तो देना पड़ेगा, है ना, ठीक है। चलो ओके सर्वेश, ठीक है, ओके दानिश, ओके एकता, बहुत बढ़िया, ठीक है, okay Komal, okay Lucky, okay Nitesh, okay Sachin. Playback issues, वो तुम्हारा नेट का इशू रहेगा भाई, नेट ठीक कर लो, ठीक है। ओके अब्दुल, ओके सुशील, क्या बात है, बहुत बढ़िया, मजा आ गया, ठीक है। तो शुरुआत करें, कर देगा शुरुआत? सुनो ना, ए सुनो ना, तुम बोलोगे सर कैसे कैसे बातें कर रहे हो? <laughs> चलो ठीक है, शुरुआत करते हैं। आओ, कुछ क्वेरी है तो पूछ लेना भाई, है ना। और अगर तुम्हारा बफर हो तो नेट ठीक कर लेना प्लीज, ओके। चलो अब बात करते हैं अपन ये सब्जेक्ट financialreporting की, ठीक है। चलो पहले बताओ पेपर कितने मार्क का आता है? ई एग्जाम में तुम्हारा पेपर कितने मार्क का आता है, बताओगे क्या? कितने मार्क का पेपर आता है, जल्दी से बताओ फटाफट। हेलो हार्दिक, जल्दी बताओ पेपर कितने मार्क का आता है?
ठीक है, किसी ने क्या बोला है? एक, एक किसी ने बोला है, अच्छा किसी ने बोला है 116, किसी ने बोला है 120, ये भी गलत है, ये भी गलत है, और मैं सही वाला जवाब नहीं पढ़ूंगा। किसी ने बोला है 100। देखो अगर तुमको पेपर कितने मार्क का आता है वही नहीं पता तो तुम तो अलग ही नाव में तैर रहे हो। सुनना अभी मेरी बात, पेपर ना ही 100 मार्क का आता है, पेपर ना ही 116 मार्क का आता है, पेपर ना ही 120 मार्क का आता है। ये तीनों में से सब गलत जवाब है। तुम्हारा पेपर आता है 124 या 125 मार्क्स का। सर कैसे? तुम्हारे पेपर में 6 क्वेश्चन होते हैं, क्वेश्चन नंबर 1 कंपलसरी होता है, ठीक है। अब यहां से तुम लिखना शुरू करोगे, you have to write all these things, आप प्लीज ध्यान रखना, बस ठीक है। तो लिखना शुरू करेंगे अपन यहां से। तो मैं यहां बोलूंगा हमारा क्वेश्चन नंबर 1 तो क्या होता है, कंपलसरी होता है। उसके बाद हमको यह पता है कि क्वेश्चन नंबर 2 से 6 में आपको एनी 4 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं और हर एक क्वेश्चन होता है 20 मार्क्स ईच। तो आप बोलोगे सर एक क्वेश्चन ये 20 मार्क का हो गया, ये 5 क्वेश्चन 20-20 मार्क के टोटल 120 हो गया, इसमें से आप एक छोड़ सकते हो ऑप्शन में, तो ये तो 120 मार्क्स हो गया सर। आप 125 कैसे बोल रहे हो? बिकॉज एक इन सब में से किसी एक क्वेश्चन में 5 मार्क का जो होता है उसमें इंटरनल चॉइस भी होती है, किसी एक 4 या 5 मार्क के क्वेश्चन में होती है इंटरनल चॉइस, आइदर दिस और दिस, ऐसा करके। तो मोटा मोटी आपका पेपर आता है 125 मार्क का। 125 मार्क में से अगर हमको 80 भी लाना है तो वी हैव 45 मार्क्स, जो हमको नहीं आया तो भी चलेगा। अब आप माइंडसेट देखो, एक तरफ आप देखोगे कि यार 80 लाना है, क्या डिफिकल्ट काम है। मैं तुमको बोला पूरे पेपर में 45 मार्क्स का नहीं आया तो भी चलेगा। अब बताओ, जब माइंडसेट रखते हो ना ऐसा, तो तुमको चीजें इजी लगती है, तुम समझ रहे हो क्या? तो जब तुमको यही सोचना है कि पेपर 125 मार्क का है, 45 मार्क्स का मैं गलत करके आ सकता हूँ, फिर भी 80 आ जाएगा। अच्छा, किसी ने एग्जाम्पशन बोला था, एग्जाम्पशन वाले तो, तो और ही सिंपल है, 125 मार्क का पेपर है, आधा पेपर भी आया तो भी 60 है। सोचो तुम, उतना तो कर ही सकते हैं ना अपन। बहुत बढ़िया, ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये हो गया लिखना, मेरे साथ पहले बोल रहा हूं मैं, ये मेरे को वो हरकतें नहीं चाहिए कि लिखा नहीं सर हम तो जेरोक्स ले लेंगे, ही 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 ही। जेरोक्स लेने से कुछ नहीं होने वाला है। खुद का लिखा हुआ एकदम बेहतरीन समझता है और दूसरे का लिखा हुआ उतने फास्ट क्विक वे में दिमाग में नहीं जाता है, ये बात हमेशा ध्यान रखना, ठीक है क्या? बराबर। खुद डेट करना है तो खुद ही प्रपोज करना पड़ेगा, किसी और का प्रपोजल से काम नहीं बनेगा, है ना। गुलाब का फूल तो खुद ही लेकर आना पड़ेगा ना, सिमिलरली यही है। और मेरे केस में मतलब मैं जब आप बैच में बैठोगे तो आपको रिलेशनशिप वाले हरकतें बहुत सुनने मिलने वाली, क्योंकि मेरा फेवरेट टॉपिक है। एनीवेज आगे बढ़ जाते हैं। <coughs> financialreporting 125 मार्क का पेपर, ठीक है।
पूरे financialreporting के सिलेबस में it is more of Ind AS, पूरा IND AS ही है, ठीक है। टोटल 35 IND AS है आपके सिलेबस में, वैसे 4 और IND AS है जो आपके सिलेबस में नहीं है, ओमिटेड है वो, तो उसकी बात नहीं करेंगे। पूरे सिलेबस में 35 IND AS है और 3 से 4 मिसलेनियस टॉपिक्स है, बराबर। तो मैंने क्या किया, मैंने ये पूरे सिलेबस को आपके लिए दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। एक होते हैं बिग प्रैक्टिकल IND AS, जिसको मैं ऐसा बोलता हूं, मैंने बाइफिकेट किया है बिग प्रैक्टिकल IND AS, और दूसरा है स्मॉल IND AS, दो कैटेगरी में बांट दिया, ठीक है। इधर आपके आ जाएंगे 12 IND AS और इधर आपके आ जाएंगे 23 IND AS, दोनों का वेटेज 50-50% है, बराबर। अब ये किस बेस पे आपने बाइफर्केशन किया है, तो मैं आपके सामने ना कुछ चैप्टर के नाम रखूंगा। ऑफकोर्स आपने कभी FR पढ़ा नहीं है तो आपको चैप्टर के नाम पता नहीं होंगे, लेकिन अपन लिख के रखेंगे ताकि जब FR पूरा पढ़ लेंगे ना, तो जब ये पेज हम रिविजिट करेंगे तो हमको चीजें बेटर समझ में आने लगेगी। It is just like that movie जहां आपको पहले क्लाइमैक्स दिखा दिया, अब कुछ समझा नहीं, अब पूरी स्टोरी बिल्डअप दी, जब पूरी स्टोरी देखी तो आपको समझ आया कि पहले ऐसा क्यों किया था। सिमिलरली यहां हम चैप्टर के नाम लिख के वो क्लाइमैक्स दिखा रहा हूं मैं आपको कि क्या आता है एग्जाम के अंदर। अब जब पूरा FR पढ़ेंगे तो आपको फिर स्टोरी क्या हो जाएगी, रिकलेक्ट हो जाएगी। Is this clear to everyone? क्या यस और नो पहले बता दोगे मुझे फटाफट से? यस, ठीक है क्या? चलो बहुत बढ़िया, ओके। अब आपको लिखना शुरू करना, आप पहले बाइफर्केशन कर लो फटाफट से। 35 IND AS, 3 से 4 टॉपिक हो गए, बिग प्रैक्टिकल IND AS में 12 IND AS, स्मॉल IND AS में 23 IND AS। जल्दी से आप लिख लो फटाफट से ये चीज, लिख लिया, ठीक है। इसका वेटेज 50%, इसका वेटेज 50%। ये जो 12 टॉपिक्स है ना, ये एग्जाम में हमेशा आते हैं, मोस्ट प्रॉब्ली नॉर्मली एग्जाम में आते ही आते हैं। अब अपन थोड़ा थोड़ा लिखाई लिखाई शुरू करेंगे, ठीक है। तो आ जाओ, क्लियर? यस, परफेक्ट, आ जाओ, <coughs> लिखना शुरू करेंगे, ठीक है। चलो लिखे क्या? लिखेंगे। चलो इसमें सबसे पहला जो टॉपिक आपको लिखना है that is going to be, लिखो, that is going to be financial instruments. इसका मतलब ये नहीं मैं पहले फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट करा रहा हूं, ऐसा नहीं है, मैं लिखा रहा हूं, लिख लो बस। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है। और फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट एक ऐसा टॉपिक है जो आपके एक नहीं तीन इंडेक्स कवर कर लेता है। That is Ind AS 32, Ind AS 109, Ind AS 107। अब आप बोलोगे सर हमको याद कैसे रहेगा? मेरी जिम्मेदारी है, जब पूरा FR खत्म होगा ना, नंबर नाम सब याद रहेगा कंसेप्ट के साथ। अभी से लिखते हुए चलो। तो जब मैं ऐसा बोल रहा हूँ ना ब्रिक प्रैक्टिकल IND AS में 12 IND AS है, तो इसका मतलब ये नहीं कि 12 चैप्टर है, क्योंकि एक चैप्टर में तो तीन तीन IND AS कवर हो रहा है। तो भले IND AS 12 है, टॉपिक्स थोड़े कम है उससे। समझ रहा है क्या मैंने? ये तुम्हारे जा रहा है क्या भेजे में क्या बोला मैंने, समझा ना तुमको? टॉपिक IND AS भले ही 12 है, टॉपिक कम है उसके अंदर, क्योंकि एक टॉपिक में देखो तीन IND AS कंप्लीट हो गया, टॉपिक कम रहेंगे ना फिर। तो ये पहला टॉपिक एग्जाम में आता ही आता है 15 से 20 मार्क का, ठीक है। दूसरा सिर्फ लिख के रखो। फिर आता है आपका बिजनेस कॉम्बिनेशन, प्यार से आप इसको बी सी बोल सकते हो, नहीं मत ही बोलो भाई, तुम, तुम फालतू कुछ और ही सोचोगे, फालतू मेरे को मैसेज करोगे सर ये क्या मतलब हो गया। तुम बिजनेस कॉम्बिनेशन, तुम लाइक ही नहीं है तुम्हारी बी सी वी सी लिखने की। बिजनेस कॉम्बिनेशन है, ठीक है। This covers one Ind AS, that is Ind AS 103। वापस से बता दूं, नाम नंबर का टेंशन मतलब वो मैं याद करा दूंगा। अरे यस और नो, ठीक है। चलो तीसरा, तीसरा आता है CFS, that is consolidated, consolidated financial statements, बराबर। इसके अंदर, अ, टोटल 5 इंडेक्स कवर्ड है। कितने? 5 लिख लेंगे अपन। इंडेक्स 27, ठीक है, Ind AS 110, Ind AS triple one, Ind AS 28, Ind AS 112, ये 5 इंडेक्स यहाँ कवर करता है। 27, 110, 111, 28, 112। लिख के, लिखने का मैं पहले ही बोल रहा हूँ, मेरा शक्ल पे तुमको पिंपल के अलावा कुछ नहीं दिखने वाला है, मत देखो मेरी शक्ल, लिखने पे ध्यान देना, ठीक है क्या। ये आपके तीन टॉप, तीसरा टॉपिक हो गया। चौथा टॉपिक हो गया शेयर बेस्ड पेमेंट, जो आपका बचपन में ईसॉप के नाम से जाना जाता था, उसको अपन बोलते हैं यहाँ शेयर बेस्ड पेमेंट, बराबर। ये आपका है इंड एएस 102। फिर आपका है fifth topic, that is Ind AS 115, that is revenue from contract with customer, नाम का टेंशन मत लो, सिर्फ लिख लो। और फिर है Ind AS 116, that is leases, नाम का टेंशन मत लो, ठीक है, लिख लो सिर्फ। ये जो 6 टॉपिक है मोस्टली एग्जाम में, हर एग्जाम में आते हैं, हर एग्जाम में, हर एग्जाम में इन 6 में से क्वेश्चन आता ही आता, सब, सब पूछते हैं। सिर्फ एक आध पेपर रहेगा जहां एक शायद नहीं पूछा या ये नहीं पूछा, बाकी सब में तो सब पूछते हैं। ये आपका 50% वेटेज कवर करता है, मतलब 50 से 70 मार्क्स तक यहां से निकल जाता है, ठीक है। तो सर हम इतना करेंगे चलेगा क्या? अरे ऑफकोर्स नहीं यार, अपना टारगेट का 50 है क्या? नहीं ना, अपना टारगेट कितना है? 80 है ना, तो अपने को दोनों अच्छे से करना है, लेकिन मालूम तो होना चाहिए ना कैसा बाइफर्केटेड है पूरा सिलेबस तुम्हारा, ठीक है। चलो अच्छा, बाकी आते हैं तुम्हारे दूसरे पार्ट में, लिखोगे तुम small Ind AS. Okay, small Ind AS में तुम्हारे आएंगे 23 इंड एएस। ओके, 23 इंड एएस में तुम्हारा 50% बाकी का वेट है। जब वो 23 इंड एएस कौन से वाले से लिखने का आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके अलावा मैंने क्या बताया था, तुम्हारे FR के सिलेबस में 35 इंड एएस के अलावा 3-4 टॉपिक है मिसलेनियस वाले। अब वो कौन से टॉपिक है वो भी मैं लिख देता हूँ इधर, बराबर। तुम्हारे FR के सिलेबस में और कौन से टॉपिक है जो क्रिटिकल है, वो भी तुम ऐसा बॉक्स बना के लिख देना, ठीक है। लिखोगे एक्स्ट्रा टॉपिक्स करके नाम से लिख दो, एक्स्ट्रा टॉपिक्स एक तुम्हारा आता है सबसे पहला एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। ये क्या है सर? जब तुम सारे इंड एएस पढ़ लोगे तो है ना, आपको एक कंपनी की बैलेंस शीट देंगे और उसमें बहुत सारे रायता फैला के देंगे, बहुत सारी मिस्टेक कर देंगे, आपको बोलेंगे करेक्ट करो बैलेंस शीट को। वो टाइप के क्वेश्चन है चैप्टर के अंदर। मतलब ये चैप्टर कब करेंगे? पूरे सिलेबस खत्म होने के बाद। तो इसमें आप लिख दो, इसमें कैसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं करेक्टेड बैलेंस शीट के ऊपर। बीएस मतलब बैलेंस शीट है ना, <coughs> बीएस मतलब बैलेंस शीट, पहला ये। दूसरा आता है आपका एक और टॉपिक है, दैट इज कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क। इसके अंदर भी काफी बेसिक ज्ञान दिया हुआ है इंडेक्स को लेकर, तो जो भी रेलिवेंट स्टफ है वो अपन लास्ट में पढ़ेंगे। फिर थर्ड टॉपिक है CSR, that is corporate social responsibility. And fourth topic is integrated reporting. Fourth topic is integrated reporting. अब सर ये अगर आया, ये जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स है ये हर बार नहीं आते, लेकिन जब भी, भी आएंगे तो या तो इसका वेटेज थोड़ा कम हो जाएगा या फिर इसका वेटेज कम हो जाएगा। मतलब वो किधर आएंगे तो किसी को तो कंपेंसेट करके आएंगे वो चीज़। सबको समझता है क्या? तो ये लिख के रखोगे तो आपको आइडिया आएगा सिलेबस के बारे में। तो ये छह टॉपिक, ये और तेईस इंडेक्स और ये चार एक्स्ट्रा टॉपिक। आप बोलोगे सर कितना बड़ा सिलेबस है? कुछ बड़ा नहीं है भाई, है ना। वो तुम अच्छे से करोगे ना एकदम प्यार मोहब्बत से, तो तुम तुम्हारा FR एकदम मक्खन निकलेगा, मेरी जिम्मेदारी है, ठीक है। चलो पेरेटो एनालिसिस, भाई इतना तुमको कहां से पता है? चलो क्लियर है यहां तक, ठीक है। अब है ना एक बहुत चर्चा में विषय है आज के समय पे। आपको पता है आज के समय पे क्या चर्चा में विषय है सीए को लेकर? जो मैं आपको हिंट देता हूँ, चलो थोड़ा थोड़ा हिंट दूं। हाँ नव, ये ये चर्चा का विषय मई तेईस वालों के लिए नहीं है, ये चर्चा का विषय है नवंबर तेईस वाले, मई चौबीस वाले। बड़ा कॉमन सवाल पूछते हैं, गेस करो मैं किसकी बात कर रहा हूँ, गेस करो मैं किसकी बात कर रहा हूँ, है ना। देखते हो तुमको मैंने हिंट भी दिया, गेस करो मैं किसकी बात कर रहा हूँ। हाँ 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 हाँ, सुशील ने बोला, मित्तल जतिन ने बोला सर न्यू सिलेबस, है ना, वाह। हाँ कोमल ने भी कहा न्यू सिलेबस। सर ये जो न्यू सिलेबस का सर गाना गा रहे हैं ना आज पूरे दिन पे, इसका क्या होगा सर? तो FR पे क्या इंपैक्ट है सर इसका, ये तो बताओ। टेंशन मत लो, तुम्हारे भाई के पास ड्राफ्ट ऑलरेडी सिलेबस है। अब सर नए सिलेबस में क्या है, ठीक है। तो और हम अगर वो नए सिलेबस में फॉल करके बोलते तो सर हमने तो आपकी पूरी बैच कर ली, तो पूरी बैच करने के बाद हमको तो तकलीफ होएगी ना, और ये मेरे बाबू को तकलीफ होएगी, नहीं होने देगा तुम्हारा भाई, है ना, टेंशन नहीं लेने का। तो क्या होएगा सर नए सिलेबस में? देखो नए सिलेबस का स्ट्रक्चर एग्जैक्टली यही है, ये है, ये है, ये है। अब क्या क्या निकलेगा बताता हूँ आपको थोड़ा सा, ठीक है। ये जो बॉक्स बना रहा हूँ वो बना रहा हूँ न्यू कोर्स को लेकर, ठीक है। मैं किसके न्यू सिलेबस की बात कर रहा हूँ? FR के न्यू सिलेबस की बात कर रहा हूँ।
ठीक है, new course FR, everything remains the same, everything is same except, मैं टॉपिक्स की बात कर रहा हूं, क्या क्या चेंज है उसकी बात कर लेते हैं। जो आपको मैंने बताया था ना, इधर ऊपर एक टॉपिक है सीएसआर इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग, ये हो जाएंगे डिलीटेड। अच्छा, न्यू कोर्स कब से आएगा सर? एक्सपेक्टेशन है कि नवंबर 23 and onwards, but I am not sure क्योंकि अब तक कोई अनाउंसमेंट नहीं है, तो ऐसा भी पॉसिबल है कि मई 24 से हो जाए, ठीक है। अच्छा, <coughs> एक्सपेक्टेशन है कि ये दो टॉपिक डिलीट हो जाएंगे, ये दो। अच्छा, उसके बदले सर क्या आएगा? उसके बदले दो टॉपिक आएंगे, एथिक्स को लेकर, ethics with accounting, ethics with accounting and एक है टेक्नोलॉजी विद अकाउंटिंग। ये एक टॉपिक, ये दो टॉपिक, ये दोनों आपके आ जाएंगे तुम्हारे सिलेबस के अंदर, ठीक है। तो सर ये तो बहुत लग रहा है थियरी है ये टॉपिक, तो हाँ थियरी है, ये आपके इंसर्ट आ जाए, इंसर्टेड, ये एडिशन है, नए सिलेबस की बात कर रहा हूँ। अच्छा, उसके अलावा और क्या आएगा सर? सिर्फ तीन इंड एएस के डिफरेंस आएंगे, थ्री टू फोर इंड एएस के आएंगे differences, differences of AS vis-a-vis Ind AS. सारे इंड एएस के लिए नहीं, सिर्फ तीन से चार इंड एएस के लिए। अब वो मैं नाम बताऊंगा तुमको समझेगा ही नहीं, बिकॉज तुमको इंड एएस आता ही नहीं है, और एएस के नंबर भी तुमको कितने आते हैं मेरे को पता है। तो बस इतना लिख के रख लो, तीन से चार इंड एएस के कुछ डिफरेंस आ जाएंगे, बाकी सब कुछ सेम है। अब आप बोलोगे सर वो क्वेश्चन पे का पेपर पैटर्न चेंज हो सकता है, एमसीक्यूज आने की बात चल रही है। अरे पेपर पैटर्न कोई भी हो, कंसेप्ट तो सेम रहने वाला है, क्वेश्चन तो सेम रहने वाला है ना, उसमें क्या चेंज होने वाला है, उसमें कोई चेंज नहीं होने वाला है, तो काहे डर रहे हो फिर, बराबर क्या? हाँ, तुम्हारा अटेम्प्ट अगर मई 25 में है तो यू माइट थिंक कि चल थोड़ा वेट कर लेता हूँ, बट तू भी आप ले सकते हो, चिंता करने की जरूरत नहीं है। बाकी तो बिंदास करो भाई, और जो भी चेंजेस आएंगे तुमको थोड़ी ना बोला सेल्फ करना है, तुम्हारा भाई कराएगा ना तुमको, तुम्हारा भाई तुमको सब प्रोवाइड कराएगा। तो न्यू कोर्स के FR में यही है, एवरीथिंग इज सेम, दो टॉपिक निकलेंगे, दो टॉपिक आएंगे और दो तीन चार इंड एएस के एएस वर्सेस इंड एएस के डिफरेंसेस पढ़ने पड़ेंगे, बस, बाकी वो सब मैं कराऊंगा। बताओ क्लियर है क्या इतना? सर कितना परसेंट थियरी है, कितना परसेंट प्रैक्टिकल? सबसे पहले FR मैं थियरी बोलता ही नहीं, FR को थियरी बोलना छोड़ दो। थियरी एक ऐसा वर्ड है जो तुमको सोचकर डर लगता है। एक होता है कंसेप्ट, एक होता है क्वेश्चन। FR में कंसेप्ट भी है, क्वेश्चन भी है, बराबर। तो कंसेप्ट पढ़ने पड़ेंगे ताकि तुम क्वेश्चन सॉल्व कर सको। ये थियरी प्रैक्टिकल वाला डिस्कशन खत्म कर दो, क्लियर क्या? बस। आ, और बताओ, और कुछ क्वेरी है क्या? सबको समझा गया? येस और नो बताओगे एक बार चैट बॉक्स में वाई करके लिखोगे क्या, ताकि अपन आगे प्रोसीड कर सके? जल्दी से वाई करके लिखोगे क्या? देखो मेरे को जवाब चाहिए, तुम जवाब दोगे तो मजा आएगा फिर, ठीक है। चलो, और ये मतलब बाबू को जवाब देना है ना, जवाब देने बोला ना बाबू को। चलो तो बताओ मोदी जी, मोदी जी बताओ। हाँ चलो परफेक्ट आया जवाब, परफेक्ट है। कैलाश, कैलाश अमन, ओके। अच्छा भाई the way upon class में मस्ती मजाक करेंगे तो प्लीज़ अगर मैंने किसी का मस्ती मजाक किया तो मेरे साथ प्लीज़ मेहरबान इंडिया सावधान इंडिया का वो मत करना एपिसोड कि ये आकाश कंदोई क्या रे बहुत जबान चल रही है तेरी, चार पांच गुंडे बुला के पिटवा दिया भाई। मैं बहुत, मेरे ना मेरी बॉडी है ना मेरे में दम है किसी से, मेरे को प्लीज़ तुम ऐसा मत करना, थोड़ा हंसी मजाक करूंगा तो प्लीज़ सहन कर लेना। हाँ हाँ, आ, कौन कोनी दास आपका मुझे दिख रहा है chat, don't you not worry about it. Okay अच्छा ठीक है, ईशा विपुल ठीक है, okay okay Naveen okay Monika सही है सही है सही है सही है सही है सही है, है ना। चलो मज़ा आ गया, ठीक है। तो मैंने तुमको देखो सिलेबस के बारे में बता दिया, तुमको मैंने तुम्हारे से क्या एक्सपेक्टेशन है वो बता दी है, मैं तुम्हारे लिए क्या करूंगा वो बता दिया। बाकी FR कुछ डिफिकल्ट नहीं है, पूरा FR सिंपल है, पढ़ते हुए चलना सब तुमको समझेगा। अच्छा अरे हाँ ना ठीक है ना, वो जगेश्वर क्या रे ठीक है ना, सॉरी ना, निकल गया कैलाश का कैलाश, अभी तुम क्या गुस्सा कर रहे हो मेरे को उसके ऊपर, ठीक है। ओके गौरव ओके डॉली ठीक है, बहुत बढ़िया। अब मेरे ख्याल से अपन आगे बढ़ सकते हैं जिंदगी में, क्योंकि जिंदगी में आगे बढ़ते रहना बहुत जरूरी होता है। तो अब सबसे पहले अपन क्या डिस्कस करें, तो सबसे पहले ये जो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं उसके बारे में थोड़ा बहुत डिस्कशन तो बनता है बॉस, है ना, कि ये सब्जेक्ट मतलब अपने सिलेबस में बेसिकली मैंने क्या बताया आपको क्या है, इंड एएस है, मोटा मोटी सारे इंड एएस है। तो ये इंड एएस का थोड़ा बैकग्राउंड जान लेगा, देखो बैकग्राउंड वगैरह तुमसे एग्जाम में पूछने वाला नहीं है कोई, बट एक थोड़ा सा पांच मिनट का बात करेंगे तो कोई हार्म नहीं है, ठीक है। और सेकेंड चीज, किसी भी टॉपिक को हमेशा जो एग्जाम में जितना काम किया उतना ही बात करना। टाटा ने क्या किया, वो उसने क्या बोलते हैं, रिलायंस ने क्या किया, इंड एएस कैसे अप्लाई किया, वो सब आलतू फालतू बातें मत करना, सोचना भी मत, है ना, कि प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होगा। बेटा जब प्रैक्टिकल लाइफ में जाएगा तो समझ जाएगा प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होगा। तुम गाड़ी चलाना जब सीखना जाओगे तो समझेगा, अगर मैं तुमको बताऊंगा ना गाड़ी वर्बली कैसे चलाते हैं तो तुम नहीं सीख सकते। तो तुमको प्रैक्टिकल नॉलेज कोई भी बोल के नहीं सिखा सकता, प्रैक्टिकल नॉलेज जाके करके सीखते हैं। तो ये सब जो तुमको ज्ञान देंगे ना, कोई भी तुमको बोलेगा I will give practical insights in the lecture, अबे बोल के कैसे प्रैक्टिकल समझाएगा भाई, तुम समझ रहे हो क्या? प्रैक्टिकल तो करना पड़ेगा ना। तुमको बचपन में नाइन्थ स्टैंडर्ड में साइंस में एक टॉपिक था, वो तुम समझ जाओ कौन सा टॉपिक की बात कर रहा हूं मैं, तुम्हारा आता था बायोलॉजी के अंदर, है ना। तो वो टॉपिक एक पढ़ना अलग होता है, करना अलग होता है। अब तुमको पढ़ के तो ना सिखाएगा कैसे करते हैं, तुम समझ रहे क्या? <laughs> अरे मैं कौन सा टॉपिक की बात कर रहा, तुम फालतू, मैं तो मैं वो अपन करते थे ना वो क्या, मैं साइंस लैब टेस्ट की बात कर रहा हूँ, तुम फालतू मत समझो मेरे सामने, हाँ तुम एक गलत डबल मीनिंग बातें मत करो मेरे साथ। ए मैं वो बोला ही नहीं, मैं तो वो जो टेस्ट करके अपन जड़ी बूटी डालते थे ना वैसे धुआं निकलता था उसकी बात कर रहा हूँ, तुम फालतू <laughs> हाँ तो तुम कुछ भी आलतू फालतू मत जज करो मेरे को, मैं वो टॉपिक की बात ही नहीं कर रहा था। ये जहां भी था, एट्थ में था, नाइन्थ में था, कोई बोलता मेरे को केजी में था, अबे तू स्कूल जा रहा था, कहाँ जा रहा था तू? हाँ हमको नहीं पढ़ाया था वो, देखो ना। अच्छा मैं तेरे को मतलब तू चाहता है कि मैं तेरे को पढ़ाऊं अभी वो चीज, क्या उम्मीद लेकर आया भाई, क्या हो गया ये? हम्म, चलो ठीक है, एनीवेज तो अपन थोड़ा FR के बारे में जान लेते हैं, ये इंडेक्स आया वगैरह कहाँ से, थोड़ा सा ज्ञान लेने में कोई हार्म नहीं अपने को, ठीक है। तो सबसे पहले सुन लेना, आप लिखना, आप लिखोगे मेरे साथ, पहले बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। स्किप करवाया था हमसे, तुम लगता है तुम बॉयज स्कूल से थे इसलिए तुमसे स्किप करवाया रहेगा, बोले लौंडे लोग को कुछ आता आता, आता जाता है नहीं। चलो आओ, तो सबसे पहले मैं अभी आपको दे रहा हूँ introduction to IND AS। Topic लिखोगे सब लोग, introduction to Ind AS, okay, take extra class for that. ओ भाई दल्ला समझ रखा है क्या, क्या करवा रहे हो तुम मेरे से? <laughs> सर पीछे मेरी मॉम खड़ी है, अब मैं कुछ <laughs> नमस्ते आंटी जी। <laughs> आप लोग ईयरफोन लेके बैठा करो ना, क्या ये पब्लिकली का प्रचार, बाबा का प्रचार थोड़ी ना है जो सत्संग में सबको सुना रहे। ईयरफोन लेके बैठो। नमस्ते आंटी जी, सॉरी मैं कुछ गलत नहीं बोला था आंटी जी, मैं तो ग्रेविटी वाले लॉ की बात कर रहा था। <coughs> हाँ न्यूटन का थर्ड लॉ। अच्छा घर वाले सुन रहे, कोई बात नहीं, घर वाले भी बड़े हो जाएंगे आपके। <laughs> ठीक है चलो इंट्रोडक्शन टू इंड एएस की बात करते हैं, ओके। तो अब जब इंड एएस की बात करेंगे तो इंड एएस कहाँ से आए? तो पहले अपने भारत में एएस फॉलो होता था, अभी भी छोटी कंपनीज एएस ही फॉलो करती है, जो बड़ी बड़ी कंपनीज है उनको हम फॉलो करवाते हैं इंड एएस। अब ये इंड एएस का इजाद कहाँ से हुआ? ये इंड एएस का इजाद हुआ बाहर से, जिसको मतलब बाहर आईएफआरएस फॉलो हो रहा था। सर आईएफआरएस का full form international financial reporting standards, ये है आईएफआरएस का फुल फॉर्म। तो हो क्या रहा था, अपन बोलते हैं ना India should go global, India should go global, लेकिन अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जैसे इंटरनेशनली बन रहे वैसे बन ही नहीं रहते। तो हमने सोचा कि यार ग्लोबल जाना है तो अपने को ग्लोबल फाइनेंशियल स्टैंडर्ड्स अडॉप्ट करने पड़ेगा, ग्लोबली मोस्टली ये फॉलो हो रहा है। तो हमारे पास दो ऑप्शन थे, या तो हम एज इट इज को कॉपी कर ले, या फिर हम इससे मोटिवेशन लेकर खुद के इंडेक्स बनाए, खुद के स्टैंडर्ड्स बनाए। तो दो तरीका होता है, तो छाप लो या फिर इंस्पिरेशन लो। तो इंडिया क्या बोलता है, हम हाँ हम कॉपी नहीं करते, हम इंस्पिरेशन लेते हैं। तो इसलिए जो इंड एएस है वो आईएफआरएस उठाकर गए हैं, है ना। और आप ऐसा कह सकते हो कि 95% Ind AS is same as IFRS, ठीक है। फैमिली कंटेंट नहीं है आपका, मैंने कहा बोला, मैं तो बोला ही नहीं फैमिली सत्संग जाके बैठो, अकेले अकेले में पढ़ो, ठीक है। तो 95% Ind AS is same as IFRS. अब है ना, आईएफआरएस का फुल फॉर्म मैंने आपको बताया, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स। तो हमने बोला कि हम पूरा सेम रखेंगे ताकि जब हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट बने, भले ही वो इंड एएस के हिसाब से बन रहे, लेकिन आईएफआरएस वाली कंट्री भी इसको समझ पाए। वापस से रिपीट कर रहा हूं, हमने क्या बोला, हम IFRS as it is adopt क्यों कर रहे हैं, मतलब 95% सेम क्यों रखा है, ताकि अगर हम इंड एएस के हिसाब से फाइनेंशियल बनाए तो आईएफआरएस वाली कंट्री को समझ में आना चाहिए। ये मोटिव था अपना, ठीक है। तो अब आईएफआरएस के अंदर दो टाइप के स्टैंडर्ड्स आते हैं, एक थे आईएएस और एक थे आईएफआरएस। अब आप बोलोगे ये क्या है सर? आईएफआरएस के अंदर दो टाइप के स्टैंडर्ड्स चल रहे थे, एक है आईएएस और एक है आईएफआरएस। तो जैसे आईएएस 1 चल रहा है, 2 चल रहा है, 7 चल रहा है, आईएफआरएस 1 चल रहा है, 2 चल रहा है, 3 चल रहा है। अब ये क्या चल रहा है सर? एक्चुअली आपको थोड़ा बैकग्राउंड देता हूँ। ये जो आईएएस है ना, आईएएस पहले ऐसा था, आईएएस 1 2 3 4 5 ऐसे ऐसे चल रहा था, ठीक है। आईएएस की बात कर रहा हूँ, इसकी बात कर रहा हूँ आईएएस की। अब हुआ क्या, जब ये आईएएस 1 चल रहा है, 2 चल रहा है, 3 चल रहा है, ये बहुत पुराने 1990 से चल रहे हैं सब। तो अब लगा क्या कि 3 को रिवोक करके कुछ नया स्टेट स्टैंडर्ड्स इशू करने की जरूरत है, क्योंकि ये बहुत आदम बाबा के जमाने का स्टैंडर्ड हो गया था। तो जब इनके आईएएस चल रहे थे और कोई भी आईएएस जब रिवोक होता था तो उसको उन लोग आईएफआरएस के नाम से फिर इशू करते थे। तो जैसे फॉर एग्जांपल, मैं एग्जांपल दे रहा हूं, जैसे आईएएस 3 रिवोक हुआ तो आईएफआरएस 1 के नाम से इशू हुआ, आईएफआरएस 4 रिवोक हुआ तो आईएफआरएस 2 के नाम से इशू हुआ। ऐसा रियल में नहीं है, आपको एग्जांपल दे रहा हूं मैं। इसलिए बाहर गांव में अब जैसे 1 और 2 तो रिवोक हुआ ही नहीं, तो 1 और 2 आईएएस में ही चल रहा था, ठीक है। तो बाहर गांव में आईएफआरएस के हो गए दो बाइफर्केशन, एक हो गया आईएएस, दूसरा हो गया आईएफआरएस। तो आईएफआरएस 1 2 7 8 10 ऐसे चल रहा है, ठीक है, और आईएफ आईएएस चल रहा है, आईएफआरएस भी चल रहा है। अब हमने क्या सोचा कि हमको इंड एएस की नंबरिंग सेम रखनी है। हमको इंड एएस की नंबरिंग क्या कैसे रखनी है, इंड एएस की नंबरिंग हमको सेम रखनी है। अब क्या करें, तो हमने बोला कि अगर कोई चीज आईएएस 1 है तो हम उसको इंड एएस 1 बोलेंगे, अगर कोई चीज आईएएस 1 है तो हम उसको इंड एएस 1 बोलेंगे। अच्छा, तो कोई चीज आईएएस 2 है तो हम उसको इंड एएस 2 बोलेंगे। लेकिन अगर कोई चीज आईएफआरएस 1 है तो हम उसको अब इंड एएस 1 तो नहीं बोल सकते ना, क्योंकि कंफ्यूजन हो जाएगा फिर। तो अगर कोई चीज आईएफआरएस 1 है तो हमने उसको इशू करना शुरू किया इंड एएस 101 के नाम से। अगर कोई चीज आईएफआरएस 2 है तो हमने उसको इशू करना शुरू किया इंड एएस 102 के नाम से। तुमको समझ पड़ रहा है क्या? तो अगर मेरे को बताओ, सपोज मैं आपसे सवाल पूछता हूं, अगर कोई चीज आईएएस 10 है, आईएएस 10, तो इंड एएस में उसका नंबरिंग क्या होगा? अगर कोई चीज आईएएस 10 है, आईएएस 10, तो इंड एएस में उसका नंबरिंग क्या होगा? इंड एएस 10 होगा कि इंड एएस 110 होगा? जल्दी से बताओ मेरे को। अगर कोई चीज आईएएस 10 है तो इंड एएस में नंबरिंग क्या होगा उसका? आईएएस 10 है तो नंबरिंग क्या होगा इंड एएस के अंदर उसका? फटाफट से बताओ मेरे को, टाइप करके बताने का 2 मिनट लगेगा, चलेगा मेरे को।
परफेक्ट आंसर। अगर कोई चीज आई ए एस 10 है तो उसका इंड एएस में नंबर क्या रहेगा? इंड एएस 10 होगा। ए 110 कौन बोला रे? भांग पी के बैठो क्या? ध्यान दो इधर, हाँ अटेंशन यहां चाहिए मेरे को। हाँ इंड एएस 10 ही है, चलो परफेक्ट, चलो आगे बढ़ जाते हैं। अच्छा अब मैं आपको पूछता हूं, अगर कोई चीज आई एफ आर एस 3 है, आई एफ आर एस 3, तो इंड एएस में नंबरिंग क्या रहेगा? इंड एएस में नंबरिंग क्या रहेगा? आई एफ आर एस 3 है तो इंड एएस में 3 रहेगा कि इंड एएस में 103 रहेगा? तो इंड एएस में परफेक्ट आंसर 103 रहेगा। मतलब ये आई एफ आर एस की नंबरिंग जब हमने अडॉप्ट की तो 101, 102 शुरू की, और जब आई ए एस की अडॉप्ट की तो जो आई ए एस था वही इंड एएस का नंबरिंग रखा। समझ में आता है इतना? यस और नो? परफेक्ट आंसर। क्या बात है कोमल, मंजेश, सचिन, विपुल, दानिश, नवीन, काजल, ऐश्वर्या, बहुत बढ़िया। ठीक है, तुमको समझ रहा है मतलब, बहुत अच्छे। इतना बात समझ में आता है ना तो इंड एएस ऐसा ही है, मैं तुमको समझाता हुआ चलूंगा, तुम आंसर करते हुए चलना, आपको समझता हुआ चलेगा, कुछ और है ही नहीं इसके अंदर। ठीक है, तो चलो नंबरिंग पैटर्न भी समझ आ गया सर कि ये 1 क्यू है, 101 क्यू है, ऐसा। ठीक है, चलो अब मैंने आपको क्या बताया कि क्या इंड एएस आई एफ आर एस 100% सेम है क्या? नहीं, आपने बोला सर 95% सेम है, तो मतलब कुछ ना कुछ तो डिफरेंस है ना सर, वो 5% डिफरेंस आ रहा है सर। हाँ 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 हाँ, तो मैंने क्या बोला कि वो एग्जैक्टली सेम नहीं है, कुछ तो डिफरेंसेस है। तो जो डिफरेंसेस है ना, differences, differences between Ind AS and IFRS, कुछ तो डिफरेंसेस होंगे। उस डिफरेंसेस को हम प्यार से पता है क्या बोलते हैं? हम प्यार से उसको बोलते हैं कार्व इंस और कार्व आउट्स। जो भी डिफरेंस है बिटवीन इंड एएस आईएफआरएस उसको हम प्यार से बोलते हैं carve in and carve out. ये आप लिखोगे प्लीज, बराबर, carve ins and carve outs. अब ये क्या होते हैं डिटेल में उसको अपन बाद में पढ़ेंगे, चिंता मत करो, ठीक है। चलो आई होप तुमको समझता है। परफेक्ट आंसर, मजा आ गया। ठीक है, अब है ना एक वर्डिंग ध्यान रखना, क्या हमने आईएफआरएस छापा है क्या? नहीं, हमने इंस्पिरेशन लिया है। तो इंस्पिरेशन को पता है क्या बोलते हैं? वी आर आईएफआरएस कन्वर्ज्ड। तो मैं ऐसा आज से बोलूंगा कि ये इंड एएस पता है क्या है? This Ind AS nothing but IFRS converged. मतलब हमने आईएफआरएस उठा नहीं लिया, अडॉप्ट किया है, इंस्पिरेशन लिया है, तो आईएफआरएस कन्वर्ज्ड। क्लियर है क्या यहां तक? आईएफआरएस कन्वर्ज्ड है अपन, ठीक है क्या? परफेक्ट, मजा आ गया। Can we proceed further? Yes, ठीक है, परफेक्ट।
आई होप सबने लिख लिया। आज फर्स्ट डे है इसलिए लिखने के लिए थोड़ा थोड़ा समय दूंगा। जैसे जैसे क्लासेस आगे बढ़ती जाएगी वैसे मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा कि आपकी राइटिंग स्पीड अच्छी मेंटेन करो, है ना। इनिशियल डे है तो आपको थोड़ा समय लग सकता है, आप बोलोगे सर कैचअप करने समय लग रहा है, कोई चिंता की बात नहीं है, मैं रुकूंगा। बट जैसे अपन आगे बढ़ेंगे तो अपना होता है ना लर्निंग का भी इफेक्ट आता हुआ चलेगा अपने अंदर, तो अपनी स्पीड बढ़ेगी। बहुत ज़बरदस्त। और मेरे को एक बात अच्छी लग रही है आप सबकी कि आप सब रिप्लाई कर रहे हो दिल से, मतलब मैं ना झूठी तारीफ करता नहीं किसी की, लेकिन मेरे को अच्छा, मेरे को ऐसा नॉर्मली मेरे को ऐसा बैच मिलता नहीं है जो पहले दिन से रिप्लाई कर रहा है। पहले दिन में शर्माता है, है ना, प-, पैसा ऐसे बातें करता है ऐसे अरेंज मैरिज हुई और पहला दिन ही सुहागरात है तुम्हारा, तो घूंघट उठाओ कि नहीं, ऐसा शर्माता है भाई। अपना, अपना कैसा रिलेशन, अच्छा रिलेशनशिप लग रहा है भाई कि चल तुम रिप्लाई भी कर रहे हैं, मैं पूछ रहा हूँ तो तुम बढ़िया बता भी रहे हो, है ना। तो वैसा रिलेशनशिप नहीं चाहिए अपने को अरेंज मैरिज वाला, समझ रहे हो तुम, अपने एकदम भाई बंधु वाले रिलेशनशिप है अपने, है ना, बचपन से जानते एक दूसरे को, ऐसा रिलेशन होना चाहिए, ठीक है। प्रतिभा बताऊंगा मैं वो, आप चिंता मत करो, ठीक है। चलो अब अपन है ना किताब खोल लेंगे, किताब है तो खोल लो, नहीं है तो मैंने पीडीएफ डाल रखा है, वो बाद में डाउनलोड करना, आप मेरी तरफ देख लो सिर्फ, ठीक है। तो है ना, अब मुझे एक बात बताओ, तो मैंने फर्स्ट चैप्टर का क्या बात किया था, इंट्रोडक्शन टू इंड एएस, ठीक है। तो यहाँ अपन चैप्टर है रोड मैप टू इंड एएस, यहाँ से क्वेश्चन कभी भी नहीं आता है, रोड मैप से क्वेश्चन नहीं आता है, आएगा तो बता दूंगा मैं आपको, है ना। तो ये चैप्टर में अपन रोड मैप देखेंगे। अब रोड मैप पढ़े क्या सर, नहीं आएगा तो छोड़ देते ना, नहीं छोड़ना नहीं है, पढ़ेंगे, लेकिन क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है तो ज्यादा डीप में नहीं जाएंगे, है ना। वो होता है ना डुबकी मार के वो हीरा निकल के, वो नहीं काम करेंगे अपन। जब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो ऊपर से तैर के निकल जाएंगे एकदम बढ़िया से, ठीक है क्या। चलो आ जाओ। <coughs> मंजेश, उसी चेंज को हम बोलते हैं carve in and carve out. अच्छा अब आप मुझे पूछोगे, अच्छा काफी लोग ऐसा सोचेंगे सर ये डिफरेंसेस क्या क्या है बताओगे क्या, कौन से कौन से इंडेक्स में डिफरेंसेस है। अरे भाई जब तक इंडेक्स पढ़ोगे नहीं तब तक डिफरेंस कैसे मालूम पड़ेगा, बराबर। तो पहले पढ़ तो ले अपन, तो जब जाएंगे रिस्पेक्टिव इंडेक्स में तब बात कर लेंगे अपन, ठीक है। चलो आ, आ जाओ। अब एक चैप्टर रोड मैप, एग्जाम में इतना क्रिटिकल नहीं है, ज़्यादा फोकस मत करना, बस पढ़ के निकल जाना। अब देखो क्या क्या बोलता है। सबसे पहला इंट्रोडक्शन टू इंड एएस, ठीक है। क्या क्या इसके इंट्रोडक्शन में बोलता है, Ind AS are IFRS converge standards, ये मैंने आपको बताया, तो ऐसा मार्किंग करते हुए चलने का मेरे साथ साथ, ठीक है। उसके अलावा किस दिन पे इशू किया, वो एमसीए ने इशू किया, इस दिन पे इशू किया, देखो ये सब कोई पूछने वाला है नहीं तुमको, बट पढ़ना तो पढ़ के निकल जाना। अब आता है कार्विन्स एंड कार्व आउट्स। सबसे पहले आपको ये समझा कार्विन्स का मतलब क्या होता है, जो डिफरेंस है between Ind AS and IFRS उसको बोलते हैं कार्व इन्स एंड कार्व आउट्स। ये चीज समझती है क्या, उसको क्या बोलते हैं, carve ins and carve outs. Okay चलो, अब आप बोलोगे सर कार्विन का मतलब क्या और कार्व आउट का मतलब क्या है, इंडिविजुअली दोनों का क्या मतलब है वो भी समझाओ। समझाता हूं। सबसे पहले किसका बात करेंगे हम, कार्विन्स का बात करेंगे, फिर किसका बात करेंगे, कार्व आउट्स का बात करेंगे, ठीक है। पहले मैं आपको पूरा समझाऊंगा, फिर आपको एक शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा, ठीक है। अच्छा सबसे पहले हम कब कब किसी डिफरेंस को कार्विन बोलेंगे, हम कब कब किसी डिफरेंस को कार्विन बोलेंगे, जब इंड एएस में किसी चीज का टर्म अलग है और आईएफआरएस या आईएएस में किसी चीज का टर्म अलग है। एग्जाम्पल दिया हुआ है, जैसे हम नॉर्मली अपने भारत में profit and loss word use करते हैं, है ना, और बैलेंस शीट वर्ड यूज करते हैं, लेकिन आईएफआरएस में प्रॉफिट एंड लॉस को बोलता है स्टेटमेंट ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव इनकम और बैलेंस शीट को बोलते हैं स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन। नामकरण अलग है ना, मतलब सपोज तुम रिलेशनशिप में हो, अब तुमको देखो फॉर्मली समझाया मैंने तो फॉर्मली कुछ लोग के भेजे में गया रहेगा, अब बता दो इनफॉर्मली रिलेशनशिप में हो, तुम्हारी मम्मी तुमको बोलती है, सपोज तुम्हारा नाम अभी यहां लेते हैं, तुम्हारा नाम है सपोज मंजेश नाम है तुम्हारा, मंजेश है ना, तो मम्मी तुमको क्या बोलती है, मनिया है मनिया, बराबर। तुम्हारी मम्मी क्या बोलती है, मनिया, और तुमको तुम्हारी जो गर्लफ्रेंड है वो क्या बोलती है, मिला बाबू, मन्नू बाबू, ऐसे दोनों अलग अलग बोल रहे हैं ना, नामकरण में डिफरेंस कार्विन में आ जाएगा। कितना सिंपल था सर। <laughs> ठीक है, समझ गए तुम क्या है ना, एक तो मनिया और एक ओले मिला बाबू मन्नू ओजु कुछ चोनू आइया समझ, ठीक है चलो। ए तुम लोग अभी फ्लो में मत निकल जाओ, वो बाबू चोना बोलना चालू कर दिया उधर, बस आ जाओ वापस, ठीक है। इसको बोलते कार्विन। दूसरा removal of option, removal of option इसका मतलब क्या है, मैं आपको इसका एग्जांपल दिखाता हूं बाजू में इधर, ठीक है। आपने कभी ऐसा सुना है कि सपोज अपने पास लैंड है, है ना, तो सपोज तुमको इंड एएस बोलता है कि लैंड को तुम कॉस्ट पे ही रखने का, तुमने सुना रहेगा बचपन में we always keep asset at historical cost, तो इंड एएस बोलता है तुम लैंड को किस पे रखोगे, कॉस्ट पे रखोगे। लेकिन इसी लैंड को सपोज तुम्हारा आईएफआरएस क्या बोलता है, तुम्हारा आईएफआरएस बोलता है तुम कॉस्ट पे भी रख सकते हो और तुम इसको मार्केट की value that is fair value पे भी रख सकते हो। इसका मतलब तुमको इंड एएस ने कितना ऑप्शन दिए, दो ऑप्शन दिए, सॉरी आईएफआरएस ने कितने ऑप्शन दिए, दो ऑप्शन दिए। आईएफआरएस ने कितने ऑप्शन दिए, दो ऑप्शन, कॉस्ट या फेयर वैल्यू। फेयर वैल्यू मतलब बाजार में जो दाम है उस वैल्यू पे रिकॉर्ड कर लो। लेकिन इंड एएस ने बोला ना ना मुन्ना ना, एक ही ऑप्शन कॉस्ट, बराबर क्या। तो इसका मतलब दोनों में डिफरेंस है, मतलब तुम्हारे इंड एएस ने एक ऑप्शन रिमूव कर दिया तुम्हारे लिए, है ना, आईएफआरएस ने दिया दो ऑप्शन, इंड एएस ने दिया एक ऑप्शन, उसको बोलते हैं रिमूवल ऑफ ऑप्शन। डिफरेंस तो है ना, इसका ट्रीटमेंट आईएफआरएस में दोनों में से किसी एक में कर लो, इंड एएस में एक ही ऑप्शन है, डिफरेंस है। ऐसा डिफरेंस जहां इंड एएस में एक ऑप्शन कम है उसको बोलते हैं रिमूवल ऑफ ऑप्शन, और वो कार्विन्स में जाएगा। आपको ये रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, आपको इसे समझ के लेना है इसको, फिलहाल एग्जाम में नहीं पूछते इतना, ठीक है, ध्यान रखना, ओके। अच्छा, उसके अलावा लास्ट पॉइंट, If there is no guidance under IFRS, मतलब किसी पर्टिकुलर आइटम के बारे में आईएफआरएस साइलेंट है, आईएफआरएस साइलेंट है, लेकिन इंड एएस ने बताया कैसे ट्रीट करने का। सर ऐसा कोई आइटम है क्या? एक है जो अपन रिस्पेक्टिव इंड एएस में पढ़ेंगे। तो मैं आपको इधर एग्जांपल लिखा कर रखता हूं इसके रिगार्डिंग, ठीक है। मैं क्या बोलता हूं इसके रिगार्डिंग, सपोज आईएफआरएस किसी पर्टिकुलर आइटम को लेकर है साइलेंट, लेकिन जो इंड एएस है वो इसी आइटम को लेकर तुमको दे रहा है कोई प्रोविजन, इसको बोलते हैं नो गाइडेंस अंडर आईएफआरएस। ऐसा जो डिफरेंस है वो अगेन तुम्हारे कार्विन में जाएगा, वो अगेन कहां जाएगा? तुम्हारे कार्विन में जाएगा। हार्दिक बोलता है thank God I am using AirPods. देखा तुम्हारा एयरपॉड्स का कितना बढ़िया इन्वेस्टमेंट हो गया। <laughs> तो एक बार वापस रिपीट कर दूं फटाफट से। कार्विन्स में तीन चीजें आती है। अगर नामकरण अलग है, याद है मनिया मन्नू बराबर, तो वो डिफरेंस को कार्विन बोलेंगे। सपोज आईएफआरएस ने दो ऑप्शन दिया, इंड एएस ने एक ऑप्शन कमती करके तुमको दिया, कार्विन बोलेंगे। सपोज आईएफआरएस उस आइटम का बात ही नहीं करता है, इंड एएस ने उस आइटम के बारे में तुमको कुछ कंसेप्ट या प्रोविजन बताया हुआ है, कार्विन में जाएगा, बराबर। ये तीन चीजें कार्विन के अंदर आ जाती है। अब कार्व आउट का बात कर लेते हैं। कार्व आउट में क्या आता है? कार्व आउट में एक ही चीजें आती है, बराबर। Differences which are in deviation to IFRS. Sir इसका मतलब एग्जाम्पल देता हूं, जब एग्जाम्पल दूंगा सब कुछ बहुत बेहतरीन तरीके से समझेगा। मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, ध्यान रखना। सपोज आईएफआरएस बोलता है, एग्जाम्पल ऐसा रियल में नहीं, एग्जाम्पल दे रहा हूं। सपोज आईएफआरएस बोलता है लैंड को रखने का फेयर वैल्यू पे, है ना, और यही बारे में इंड एएस क्या बोलता है, लैंड को रखने का सिर्फ कॉस्ट पे। मैं बोलूं ऐसा नहीं है कि आईएफआरएस ने दो ऑप्शन दिया, इंड एएस ने एक ऑप्शन दिया, ये नहीं है। आईएफआरएस ने एक ऑप्शन दिया, इंड एएस ने कोई दूसरा ही ऑप्शन दिया, मतलब इंड एएस यहां सीधा सीधा डिविएट कर रहा है विद आईएफआरएस। तुम समझ रहे हो, आईएफआरएस ने एक ऑप्शन दिया, इंड एएस ने कोई दूसरा ही ऑप्शन दिया, डिविएशन है दोनों के बीच में, क्लियर डिविएशन है, उसको अपन कार्व आउट बोलेंगे। कार्व आउट में एक ही चीजें आती है, डिविएशन, बराबर। अब आप बोलोगे सर इसमें और ऊपर वाले में क्या फर्क है? भाई ये रिमूवल ऑप्शन में इंड एएस ने आपको दो, आईएफआरएस ने दो ऑप्शन दिए थे, उसमें से कोई एक ऑप्शन इंड एएस ने दिया था तुमको। यहां आईएफआरएस ने एक दिया, इंड एएस ने उसका कोई दूसरा ही दिया, तो ये डिविएशन हो गया। आई होप तुमको समझ आ रही है मैंने क्या बोला। तो ये चार चीजें तुम्हारे लिए क्या हो जाएगी, कार्विन्स, कार्व आउट्स। तो अब रट्टा कैसे मारे, क्या कब कार्विन कब कार्व आउट? मैं बोलूं कार्व आउट में एक ही चीज है, डिविएशन। तो जब क्लियर डिविएशन है तो कार्व आउट, बाकी सारे डिफरेंसेस कार्विन्स। ऐसे याद रखना है भाई। देखो ये तीन आदत चाहे एक, एक ये याद रखो, तो डिविएशन है क्लियर तो कार्व आउट है, बाकी सारे डिफरेंसेस कार्विन्स। बस आपको समझ के लेना, आपको एग्जाम में कोई इसका डेफिनेशन नहीं पूछने वाला है भाई।
क्या आपको यहां तक चीजें क्लियर है क्या? क्या कितने प्रतिशत भारतीय ये मानते हैं कि तुमको यहां तक सारी चीजें समझ में आ रही है? सल्लू भाई को बुलाओ क्या? बताओ जल्दी से कितने प्रतिशत स्टूडेंट्स ये मानते हैं कि तुमको समझ में आ रहा है, है ना? जगेश्वर कहता है यस सर, मेरे को सबका यस चाहिए, सबका फटाफट से यस चाहिए मुझे तुम्हारा। ओके, मोनिका कहती है यस। ओके, आगे दास जी कहते हैं यस, विपुल कहता है yes. Okay, Chaudhary Radha perfect, perfect, Pallavi perfect, Rao एक सौ एक प्रतिशत, एटी फाइव परसेंट कौन बोला रे? नाइनटी नाइन पॉइंट नाइन नाइन क्या बोलता है रे, कीटाणु है क्या? आ रहा है ना समझ? यस आ रहा है, ठीक है। अच्छा मेरी एक हैबिट है, मैं जितना भी तुमको पढ़ाऊंगा लेक्चर के एंड में तुमको पूरा पांच से दस मिनट में रिवाइज करवा दूंगा, तो रिकॉलिंग का टेंशन मत लेना। जब पहली बार सुन रहे हो तो सिर्फ समझने पर फोकस करना, या तुम्हारा भाई करा देगा, ठीक है। एक दो बूंद जिंदगी की पी लूं क्या? ठीक है, पी लूं, पी लूं, पी लूं, पी लूं, पी लूं सर। सलमान भाई, यस सलमान सर, ये सलमान सर नहीं बोल बोलने का, हाँ, अपना एक सर ठीक है। तुम या तो एक सर बोल लो, या एक भैया बोल लो, या आकाश भैया बोल लो, है ना। अपने को स्टूडेंट कुछ भी बुलाते हैं, अपन सब में खुश है भाई, ठीक है। सर या भैया कुछ भी बोल सकते हो, ओके। ओल्ड मोंगे, तुमको क्या बेवड़ा लग रहा है क्या शक्ल से? मैं शक्ल से दिखता हूँ लेकिन हूं नहीं मैं। पानी है ओल्ड मोंक। अरे भाई एक सेकेंड, क्या बोलूं तुमको। चलो इसी बात पे दो लाइन अर्ज करूं क्या? वैसे तुम्हारा भाई पीता नहीं, वैसे तुम्हारा भाई पीता नहीं, लेकिन आज का रिस्पॉन्स देख के तुम्हारे भाई ने पैक नीट है बनाई। वाह। अभी राइमिंग मत देखना, तुम समझ रहे हो क्या है? ठीक है सर। आपका फेवरेट टॉपिक रिलेशनशिप, सलमान की एक्टिंग क्यों? हमारे सल्लू भाई तो सिंगल है। अरे सल्लू भाई नाम के सिंगल है, सल्लू भाई बिना शादी के बिना फेरे के रिलेशनशिप में बिलीव करते हैं। <laughs> लेकिन आपका ऑब्जर्वेशन अच्छा था। एनीवेज चलो ठीक है, आगे बढ़ जाते, थोड़ा दो मिनट का ब्रेक भी हो गया, आ जाओ। आ, हाँ कुछ और ओपन करने का जरूरत नहीं है प्रतिभा, यस चलो ठीक है, क्लियर।
ये हो गया तुम्हारा इंट्रोडक्शन, तुमको बेसिक समझ गया। अब एक और चीज है कि इंड एएस कब कब किसको किसको कब से एप्लीकेबल हुआ, ठीक है। अब ये चीज इतनी रेलिवेंट नहीं है तो अपन सिर्फ एक रीडिंग मार के छोड़ देंगे। क्यों? अब देखो कौन से साल की बात कर रहे हैं, 15, 16, 17 की बात कर रहे हैं। अरे अपन अभी 22-23 में खड़े हैं भाई, तुम समझ रहे हो क्या? तो ये चीज को अपन एक बार, लेकिन छोड़ना भी सही नहीं है। आप बोलोगे सर आपने छुड़वा दिया ये चीज, तो कौन सी कंपनीज ने कब से इंड एएस अप्लाई किया, उसके बाद में एक रीडिंग ले ले सिर्फ। ये अपने को रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, जरूरत ही नहीं रट्टा मारने की, एक रीडिंग ले लेते, कभी इंटरव्यू में पूछ लिया तो काम आ जाएगा, ठीक है। आ जाओ, तो क्या है अगला point, applicability and implementation to Ind AS. सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे, कंपनीज की बात करेंगे, but other than banks, NBFCs, insurance companies. हम कंपनीज की बात कर रहे हैं सिर्फ, जो बैंक्स नहीं है, एनबीएफसी भी नहीं है, इंश्योरेंस कंपनी भी नहीं है, ठीक है। आ जाओ, अगर आप कंपनी हो और आपको इंड एएस वॉलंटरी अप्लाई करना है, वो आपको वॉलंटरी का मतलब समझता है खुद से, आपका एप्लीकेबल नहीं है फिर भी आप बोलते हो मेरे को अप्लाई करना है, तो आप वॉलंटरीली फर्स्ट टाइम अप्लाई कर सकते हो फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 15। मतलब आपका जो फाइनेंशियल ईयर है 15-16 का, तब से आप इंड एएस फॉलो कर सकते हो। अच्छा सर, कंपेरेटिव जो बनाएंगे प्रीवियस ईयर के उसमें भी फॉलो करना पड़ेगा? हाँ, उसकी बात है अपन रिस्पेक्टिव एक इंड एएस है फर्स्ट टाइम अडॉप्शन, उसमें बात करेंगे। बट अभी समझ लो, आप अगर कोई कंपनी हो तो वॉलंटरीली आप चाहो तो अडॉप्ट कर सकते हो 15-16 से। एक बात ध्यान रखना, एक बार अडॉप्ट कर लिया फिर there is no looking back. हाँ, वंस एप्लीकेबल ऑलवेज एप्लीकेबल, ध्यान रखना। ओके, मैंडेटरी कब होएगा सर? इसमें दो फेजेस है। फेज वन, फेज वन में वो कंपनीज कवर्ड होगी। सबसे पहले फेज वन अप्लाई कब से होगा? फ्रॉम द ईयर 16-17, मतलब फाइनेंशियल ईयर 16-17। और एक किनका एप्लीकेबल रहेगा? लिस्टेड या नॉन लिस्टेड, लिस्टेड या unlisted, having net worth of greater than equal to 500 crore, जिसका नेटवर्थ क्या है? ग्रेटर देन इक्वल टू 500 करोड़। अच्छा सर, फेज टू कब अप्लाई होएगा? फेज टू अप्लाई होएगा फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 17। ये इसमें कौन कवर्ड है? इसमें कवर्ड है ऑल लिस्टेड कंपनीज। अच्छा, जब ऐसा बोलते हैं ऑल लिस्टेड कंपनीज, तो क्या लिस्टेड में हमको कोई क्राइटेरिया चेक करना है? नहीं, लिस्टेड हो बात खत्म, 17-18 से अप्लाई कर देना। अच्छा, अगर आप अनलिस्टेड हो तो फेज टू में कब फॉल करोगे? जब आपका net worth greater than equal to 250 crore है। कैसा है? ग्रेटर देन इक्वल टू 250 करोड़। एक बार वापस से रिवाइज करा देता हूं। सबसे पहला वॉलंटरीली कब से? फर्स्ट अप्रैल 15 से, ठीक है। चाहो अप्लाई नहीं कर, मतलब आप एप्लीकेबल नहीं है फिर भी अप्लाई कर देना, ठीक है। Yes yes Danish, yes, public का बात नहीं किया, पब्लिक प्राइवेट दोनों कवर्ड है, ठीक है। मैंडेटरी कब से है? देखो कैसे याद रखने का फेजेस, 15 16 17 बराबर, वॉलेंटरी फेज 1 फेज 2, ऐसा 15 16 17 वॉलेंटरी, फिर उसका मैंडेटरी में, मैंडेटरी में फेज 1 फेज 2, तो 15 16 17 वॉलेंटरी फेज 1 फेज 2 बराबर। अब फेज 1 में कौन? लिस्टेड या अनलिस्टेड, जिसका नेटवर्थ 500 करोड़ से ज्यादा है।
और फेज टू में कौन? सारे लिस्टेड। पहले बोलता है ऑल लिस्टेड, मतलब लिस्टेड में क्या मेरे को चेक करना है क्राइटेरिया नेटवर्थ का? नहीं, लिस्टेड हो फेज टू में फॉल कर गए। अच्छा, अनलिस्टेड जिसका नेटवर्थ 250 करोड़ से ऊपर है, बराबर। ज्यादा तवज्जो मत देना इस चीज को, बिकॉज एग्जाम में कोई तुमको पूछने वाला नहीं है कि कब से एप्लीकेबल हुआ इंड एएस किस कंपनी को, लेकिन ये इंटरव्यू में काम आ सकता है तुमको, तो ज्ञान लेकर निकल जाने का, ठीक है। फेज वन फेज टू में क्या डिफरेंस है? अरे इधर तो प्रतिभा मैडम, इधर आपको दिख नहीं रहा है क्या? फेज वन में वो कंपनीज है जिनका नेटवर्थ 500 करोड़ के ऊपर है और इनको अप्लाई करना है 16-17 से। फेज टू में वो कंपनीज है जिनका नेटवर्थ 500 करोड़ से कम लेकिन 250 से ऊपर है और इनको अप्लाई करना है कब से? फर्स्ट अप्रैल 17 से। और इसमें कौन सी कंपनीज कवर्ड होगी? अगर लिस्टेड हो तो आप फेज टू में डायरेक्टली फॉल कर जाओगे, अनलिस्टेड हो तो नेटवर्थ ये वाला चेक करना। यही तो डिफरेंस है जब से एप्लीकेबल रहेगा और, और ये वाला पॉइंट। चलो ठीक है, तुम लोग CA FINAL के बच्चे हो, बिहेव लाइक वन। मैं जानता हूँ कि मैं ऐसा पढ़ा रहा हूँ कि तुमको बचपन से कुछ नहीं आता है, लेकिन मेरे को ये नहीं पता था कि CA FINAL में भी डायरेक्ट एंट्री आ चुका है। तुम समझ रहे हो क्या है? चम्मच ला के पुदीना हरा पिलाऊं क्या तुमको? नहीं ना, थोड़ा बहुत तो लग, उतना बेसिक नॉलेज रखना, समझ गए ना तुम? हाँ चलो ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। अब है ना यहाँ कुछ पॉइंट्स है। सबसे पहले नेटवर्थ कब का चेक करेंगे, वो बोलता है नेटवर्थ चेक करने का, तो जब इस दिन से अप्लाई करना है तो नेटवर्थ कब का चेक करने का? थर्टी फर्स्ट मार्च फोर्टीन या उसके बाद का। अब ये सब पॉइंट्स है ना आपको चाहिए तो आप बाद में घर पे एक बार रीड दे देना, इतना कुछ में क्रिटिकल नहीं है। चलो एक बार साथ में रीड कर लेते हैं, बट रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले नेटवर्थ कब का देखेंगे, thirty first March fourteen and onwards, मतलब कि इसके बाद वाले किसी भी साल में नेटवर्थ एक्सीड हो गया तो अप्लाई कर देना, ठीक है। उसके अलावा मैंने बताया Ind AS once applicable always applicable, ठीक है। अच्छा, अगर आपको इंड एएस एप्लीकेबल हो गया तो उसकी parent subsidiary associate joint venture को भी एप्लीकेबल हो गया, ये ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, इंड एएस आप एसएफएस और सीएफएस दोनों पे अडॉप्ट करना पड़ेगा आपको, ठीक है क्या। अच्छा, अगर आप parent subsidiary associate joint venture कोई बैंक इंश्योरेंस या एनबीएफसी हो तो आपको फिर आपकी रिस्पेक्टिव डेट देखनी है। मैंने बताया था ना ये डेट सिर्फ कंपनीज पे एप्लीकेबल है, other than banks NBFC insurance. तो अगर आप, मैंने ऊपर बताया ना कि अगर आप parent subsidiary associate joint venture हो तो आपको इंड एएस एप्लीकेबल, लेकिन अगर आप एक ऐसी पेरेंट हो, ऐसी सब्सिडरी हो, ऐसी एसोसिएट या ऐसी जॉइंट वेंचर हो जो कोई बैंक है, इंश्योरेंस है, एनबीएफसी है, तो उस केस में आपको आपकी रिस्पेक्टिव डेट देखनी है, ठीक है। अच्छा, एसएमई एक्सचेंज पे लिस्टेड हो तो आपको अप्लाई करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। कंपेरेटिव्स भी आपको एज पर इंड एएस देने पड़ेंगे, और companies not covered above shall continue to apply AS, मतलब आप अगर ऊपर एप्लीकेबल नहीं हो तो आप एएस ही फॉलो करते हुए चल लेना, बराबर। मैंने जानबूझ के ज्यादा डिटेल में इसके रिगार्डिंग डिस्कशन नहीं किया बिकॉज इतना क्रिटिकल नहीं है, एक बार पढ़ के आगे निकल जाने का, बराबर। आपको ये सिर्फ इंटरव्यू में काम आ सकता है, बाकी किधर काम आ सकता नहीं है। बट तुमको समझ में आ रहा है अपन क्या डिस्कस कर रहे हैं इधर, रोड मैप समझ रहे क्या तुमको, यस और नो, बराबर। जिधर डीप में जाने वाली बातें रहेगी वहां पर एकदम तब भी अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे। क्लियर है क्या यार, यस और नो? अरे यस और no. Dashing to the snow with the one one way, over the hill we go, riding all the way, जन the way, making spirit dry, one one jingle bell jingle bell jingle all the way. Santa Claus हमको मुंह मांगे गिफ्ट देंगे, हम जो भी मांगेंगे हु, हु, वो हमको देंगे नहीं, हु, हु, तुम कितने सेल्फिश हो, हु, हु। समझ गया तुमको? चलो ठीक है, क्या क्या करवाते हो तुम मेरे से, एनीवेज ठीक है। अब अपन ऊपर क्या डिस्कस किया, कंपनीज को इंडेक्स कब से एप्लीकेबल है, ऐसे याद रखो पंद्रह सोलह सत्रह, पंद्रह वॉलंटरी, बाद में फेज वन फेज टू। फेज वन में वो जिसका नेटवर्थ पाँच सौ के ऊपर, फेज टू में सारे लिस्टेड और अनलिस्टेड में नेटवर्थ ढाई सौ के ऊपर। सिंपल, आगे बढ़ जाते हैं। एसएमई मतलब small and medium price medium size enterprises, मतलब जो एक एस, जैसे ना अपना एक स्टॉक मार्केट है, स्टॉक एक्सचेंज, वैसे एक एसएमई एक्सचेंज भी है जहां छोटी छोटी कंपनीज लिस्टेड है, तो उस पर एप्लीकेबल नहीं है ये, ठीक है। आगे आगे बढ़ जाते हैं, फिर आते हैं बैंकिंग कंपनी को कब से एप्लीकेबल है, उसके रिगार्डिंग अब तक नोटिस आया नहीं है, आ जाएगा, वैसे आ चुका है लेकिन अपने किताब के हिसाब से नहीं आना चाहिए, है ना। सेम अप्लाइज टू इंश्योरेंस, अब तक उनको एप्लीकेबल नहीं है, वैसे एप्लीकेबल हो चुका है टू बी ऑनेस्ट, बट तुम्हारे मॉडल के हिसाब से इट इज ऑन होल्ड, क्योंकि इनका एप्लीकेबिलिटी पहले वन फोर नाइनटीन से था, बट उसको डिफर करके बाद में पुश फॉरवर्ड कर दिया गया था। अच्छा, अगर आप एनबीएफसी हो तो एनबीएफसी को वॉलंटरी एडॉप्शन एप्लीकेबल नहीं है। देखो इनमें से किसी के लिए भी वॉलंटरी का बात नहीं किया है, तो आप अगर बैंकिंग इंश्योरेंस या एनबीएफसी हो तो वॉलंटरी नॉट अलाउड, ठीक है। इसमें सिर्फ एप्लीकेबल होगा तब अप्लाई करना है। एनबीएफसी में दो फेज है, फेज वन फेज टू। यहाँ भी लिस्टेड अनलिस्टेड पाँच सौ के ऊपर, ऑल लिस्टेड फेज टू में या अनलिस्टेड ढाई सौ के ऊपर। इसका सिर्फ फेज वन फेज टू का डेट अलग है, अठारह उन्नीस है डेट, बराबर। तो बस अब तुमको इतना पढ़ के निकलने का है, एग्जाम में आने वाला नहीं है, इतना क्रिटिकल नहीं है। इसमें भी वही सेम कुछ पॉइंट्स है, वो तुम एक बार रीड कर लेना, ठीक है। अब ये तो तुम एक बार रीड कर ही सकते हो, तो एक काम करते हैं, मैं आपको ना दो सेकंड दे रहा हूँ, दो सेकंड नहीं, दो मिनट दिया, फटाफट से एक बार इतने पॉइंट को रीड कर लो, ठीक है। फिर ये क्या है, ये बस वो है नीचे वाला पॉइंट कि जब हम बोलते हैं नेटवर्थ चेक करना है तो नेटवर्थ कैसे कंप्यूट किया जाएगा, वो चीज़ों के बारे में, बट इसके ऊपर कोई क्वेश्चन है नहीं, तो आप एक बार से रीड कर लोगे क्या, एक बार रीड कर लो, फिर अपन आगे बढ़ जाते हैं। क्लियर? प्लीज दो मिनट दे रहा हूँ आपको, फटाफट रीड करो।
ए, मेरा शक्ल मत देखो हाँ। और भाई रीड करने बोला तो ये नहीं कि फोन का स्क्रीन बंद करके व्हाट्सएप पे रिप्लाई करना शुरू कर दिया। वो निब्बा निब्बी को बोलो सीए तेरे लिए कर रहा हूँ, है ना, तो baby talk to you later. क्या हीरो लोग करना मत ऐसा, पढ़ाई पर ध्यान दो। और हो गया तो डी करके बोलो डी। जब आप ऐसा लिखोगे ना डी तो मुझे लगेगा आपका हो गया, ठीक है। डी मतलब डन, तो हो गया तो डी करके लिखो। अपन ऐसे हैबिट्स बिल्ड कर लेंगे, यस मतलब वाई, एन मतलब नो, डी मतलब डन, तो ऐसा समझ जाएगा अपने को। आपका टाइम भी बचेगा टाइप करने में, एक लेटर टाइप करने का सिर्फ, और इंटरेक्शन बना हुआ रहेगा तो आपको बोर भी नहीं होएगा। ओके ठीक है, बहुत बढ़िया, मज़ा ही आ गया। तुम लोग वैसे लोग हो मज़ेदार, हाँ नोटिस कर रहा हूँ मैं। बाकी FR सिंपल है, कुछ नहीं। ये आपका रोड मैप वाला चैप्टर था, रोड मैप। रोड मैप में इतना कुछ है नहीं, सिंपल है रोड मैप, ठीक है। चलो डन, ठीक है। अब अपन आगे क्या पढ़ेंगे, अब अपन शेड्यूल 3 पढ़ेंगे, लेकिन तुमको ब्रेक चाहिए एक। फर्स्ट डे है तो मैं ज़्यादा नहीं पढ़ाऊंगा आज, मैं तुमको करीबन एट, अ, सेवन थर्टी, एट ओ क्लॉक तो छोड़ दूंगा मैं, फर्स्ट डे है इसीलिए, क्योंकि फर्स्ट डे अपना सिर्फ रिलेशनशिप बिल्ड करने के लिए और बेसिक बिल्ड करने के लिए। कल से मेन अपन चार चार घंटा शुरू करेंगे, ठीक है। तो सर नेटवर्थ थोड़ा एक्सप्लेन कर दो, ठीक है। अरे नेटवर्थ सिंपल है यार, देखो मैं तुमको क्या बोलता हूँ, तुमको नेटवर्थ क्यों चेक करना है, तुमको इंड एस एप्लीकेबल है या नहीं इसलिए चेक करना है। तो तुम्हारा नेटवर्थ निकलेगा एज पर ए एस, तो ए एस में तो था share capital, reserves, security premium. अगर तुम्हारा कोई नेगेटिव रिजर्व है उसको बोलते हैं एक्यूमुलेटेड लॉस है, वो माइनस कर देना। कोई एक्सपेंडिचर है जो तुमने डायरेक्ट रिजर्व में रिकॉर्ड किया है जैसे डिफर्ड एक्सपेंडिचर, उसको माइनस कर देना। ये, ये सब तुम्हारे ए एस में आते थे, वो सब माइनस कर देना, बराबर। तो वो इतना क्रिटिकल नहीं है। <coughs> चलो ठीक है, ब्रेक दे दूँ थोड़ा सा छोटा सा, ठीक है। चलो तो एक काम करते हैं, अब ये अपन ने क्या डिस्कस किया पहले आपको बता देता हूँ मैं, जिसको थोड़ा एक समरी चाहिए। तो सबसे पहले अपन ने क्या देखा, FR में अपना ये पूरा फ्लो कैसा रहेगा पूरे बैच का, ठीक है। दूसरा चीज़ अपने financialreporting में चैप्टर्स का एक बेसिक आइडिया लिया, न्यू कोर्स में क्या आ सकता है वो अपन ने देखा।
I F Ind AS कहाँ से आया, I F R S से आया, नंबरिंग सिस्टम क्या है, जब दोनों में डिफरेंस है उसको डिफरेंस को क्या बोलेंगे अपन, बराबर। और उसके बाद अपन नोट्स में गए और अपन ने देखा एप्लीकेबिलिटी कि किसको इंड एएस कब से एप्लीकेबल है। बस अपन ने एक बेसिक ओवरव्यू आप ही ले लिया, ठीक है। चलो, in additional question provided by November 22 question, नहीं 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 हार्दिक वो इंक्लूडेड नहीं है भाई, क्योंकि वो पूरा पेपर तुम्हारे मॉड्यूल से था। चलो एनीवेज, ठीक है, यहाँ तक। अभी इसके बाद अपन ब्रेक लेते हैं। ऑफकोर्स जैसे जैसे लेक्चर प्रोसीड करेगा वैसे वैसे आपको काफी सारी चीजें बैच के बारे में मालूम पड़ते हुए चलेगी कि मेरी कंसेप्ट बुक कैसी है, क्वेश्चन बैंक कैसी है। वो जब आएगा रिस्पेक्टिव चीज तो अपन देख लेंगे, तो चिंता करने की जरूरत आपको नहीं है, ठीक है। चलो तो एक ब्रेक लेते हैं अपन छोटा सा, अ, ज्यादा बड़ा ब्रेक नहीं लेंगे, मेरे ख्याल से एक 15 मिनट्स का break would be sufficient as of now. जल्दी छोड़ दूंगा आज, है ना, ताकि आप फर्स्ट डे थोड़ा फ्रेश माइंड से जाओ और बाद में अपन रिज्यूम करेंगे कल से एकदम बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो अभी हो रहा है 6:22 के अराउंड, तो अपन 6:37 पी एम को रिज्यूम करें। So we will resume at 6:37 P M, okay, ठीक है। चलो बुक्स मुंबई वालों सेम सबको, मुंबई वालों कोई भी वाले हो 7 से 10 दिन लगेंगे सबको बुक्स के लिए, ठीक है। सर आप भी बहुत मजेदार हो, थैंक यू सो मच यार। चलो ठीक है, 6:37 को we will all resume, okay. तब तक अपन पॉज कर लेते हैं। चलो मिलते हैं, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye. चलो we are good to go, let's resume. मैं, मैं, मैं एक और चीज बता दूं, जैसे लाइव वालों को मैंने बोला रोज लाइव आके बैठना है, वैसे रिकॉर्डेड वाले भी रोज डिसिप्लिन से एक पर्टिकुलर समय पे देखेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। शुभम हमने क्या क्या किया, हमने बेसिक सब डिस्कस किया, अभी आप बीच में ज्वाइन करोगे तो आप कर सकते हो वैसे, लेकिन जो बैकलॉग है वो कंप्लीट कर लेना, ठीक है। चलो तो मेरे ख्याल से we are good to go now, okay. Sir इतना मजा करवा रहे हो, पक्का आएंगे, बहुत बढ़िया, बस तुम आ जाना बस, बाकी मैं तुमको बांध के रखूंगा, चिंता मत करो। चलो we are good to go now. तो अपन ने इंट्रोडक्शन पढ़ लिया, रोड मैप पढ़ लिया, अब अपन चालू करेंगे शेड्यूल 3 के फॉर्मेट से, बराबर। थोड़ा फॉर्मेट वॉर्मेट समझते हैं, शेड्यूल 3 का फॉर्मेट क्या है, ठीक है। आ जाओ आप भी मेरे साथ, जैसे मैं लिखूंगा वैसे बनाते हुए चलोगे। Which is the best time to revise immediately after lecture, next day morning. Immediately after the lecture is the best time to revise, ठीक है, क्योंकि नेक्स्ट डे मॉर्निंग कभी जिंदगी में आने वाला नहीं है, लेट उठोगे तुम लोग इसलिए। चलो अब आएंगे अपन शेड्यूल 3 के फॉर्मेट की तरफ बढ़ जाते हैं, ठीक है। आ जाओ, इधर लाइन बना ली मैंने, लाइन मार ली मैंने, चलो ठीक है, लाइन मार लिया, ओके। आगे अब हेडिंग दे दो, शेड्यूल 3 फॉर्मेट, शेड्यूल 3 फॉर्मेट, ठीक है, ओके। शेड्यूल 3 का फॉर्मेट आपको ऑफकोर्स ये पता होना चाहिए कि कंपनीज एक्ट ने दिया हुआ है, नहीं पता तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। शेड्यूल 3 में अपन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के फॉर्मेट की बात करेंगे, ओके। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के फॉर्मेट में क्या-क्या आता है, सबसे पहले शेड्यूल 3 में दो डिवीजन होते हैं, ये लिखने का बाइफर्केट करो ऐसा दो पार्ट में और लिखो। एक होता है अपना डिवीजन 1 और एक होता है अपना डिवीजन 2, एक होता है डिवीजन वन, एक होता है डिवीजन टू, ठीक है। अब डिवीजन वन का जो फॉर्मेट है वो दिया गया है एएस के लिए, डिवीजन टू का जो फॉर्मेट है वो दिया गया है इंड एएस के लिए। मतलब अपने शेड्यूल थ्री में दो डिवीजन है, division one two, one applies to AS following companies, two applies to the companies which are following Ind AS, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब सबसे पहले अब मैं किसके फॉर्मेट की बात करूंगा, अब पहले अपन एक बैलेंस शीट के फॉर्मेट की बात कर लेते हैं कि हमारी प्यारी प्यारी मीठी मीठी बैलेंस शीट कैसे बना करती थी, बराबर। चलो आ जाओ बैलेंस शीट, ठीक है। तो जब मैं एएस की बात करूंगा तो है ना आपको मैं थोड़ा ना आपके उसमें लेके जाता हूँ बचपन में, बचपन का प्यार तेरा भूल नहीं जाना रे, बराबर। तो अगर आपको थोड़ा बहुत एएस याद रहेगा, मैंने क्या अज्यूम किया कि आपको कुछ नहीं आता है, तो शायद मैं अज्यूम कर लूं एएस भी नहीं आता रहेगा, लेकिन यार इंटर तो पास आउट होना, तुमको बैलेंस शीट का शायद फॉर्मेट नहीं पता हो, कोई दिक्कत नहीं है, याद दिलाता हूं मैं आपको। बैलेंस शीट में हम ऐसे शुरू करते थे, पहले हम बोलते थे इक्विटी एंड लाइबिलिटी, बराबर। फिर हम उसमें लिखते थे पहले इक्विटी, इक्विटी में हम लिखते थे शेयर होल्डर्स फंड्स, है ना। फिर शेयर होल्डर फंड में हम लिखते थे शेयर कैपिटल और रिजर्व्स एंड सरप्लस। और शेयर कैपिटल में दो चीजें आती थी, equity share capital, preference share capital. Of course मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, आप भी वैसे लिखना। फिर इक्विटी के बाद हमारा लिखते थे हम लाइबिलिटी। लाइबिलिटी में दो बाइफर्केशन, एक नॉन करंट लाइबिलिटी और एक करंट लाइबिलिटी। सिंपल, मैं बेसिक बेसिक बता रहा हूं। फिर हम लिखते थे असेट्स, असेट्स में दो चीज, non current assets, current assets. मेरे ख्याल से तुमको इतनी चीजें तो मालूम पड़ती है ना, बराबर। फटाफट से लिखोगे ये चीज, मैं पहले ही बता रहा हूँ, पीडीएफ भले मैं अपलोड करूंगा ड्राइव के ऊपर, लेकिन फिर भी आप नोट डाउन करते हुए चलोगे, ओके, ठीक है। इक्विटी लाइबिलिटी, इक्विटी, फिर लाइबिलिटी, फिर असेट्स लिखते थे हम बेसिकली। मतलब पहले हम ये वाला साइड लिखते थे इक्विटी लाइबिलिटी, फिर हम असेट्स वाला साइड लिखते थे, बराबर। ये था। कोई ये मत बोलना सर वो टी फॉर्मेट मतलब था ना, टी फॉर्मेट ऐसा, इधर लाइबिलिटी इधर असेट, ए भाई वो वो पार्टनरशिप वगैरह खत्म हो गया, वो पार्टनरशिप वगैरह के लिए फॉलो होता है वो। मैं कंपनीज की बात कर रहा हूँ, कंपनीज ऐसा बनाती थी पहले, ये आपके एएस में था। लेकिन क्या हमको इंड एएस में भी यही फॉलो करना है क्या? The answer is no. अगर हम इंड एएस की बात करेंगे तो इंड एएस को बैलेंस शीट किस तरीके से बनानी है आप प्लीज वो देखोगे, ओके। अब हम इंड एएस की बात करने जा रहे हैं, स्पीड मेंटेन करेंगे, सब लोग लिखते हुए चलेंगे। इंड एएस में हम क्या बोलेंगे, इंड एएस वाला बोलता है कि देखो फॉर्मेट मोटा मोटी सेम है, लेकिन एएस में हम शुरुआत करते थे इक्विटी लाइबिलिटी से, इंड एएस में हम शुरुआत करेंगे असेट से। मतलब इंड एएस में पहला आता है असेट्स, असेट्स में आते हैं दो, नॉन करंट असेट और करंट असेट। मतलब फॉर्मेट उल्टा कर दिया, यहां असेट बाद में आता था, यहां असेट पहले आता है, बराबर। फॉर्मेट कर दिया उल्टा, है ना, वो अक्षय कुमार का मीम है ना, वैसा हो गया इधर, ठीक है। तो <coughs> हम फर्स्ट हम फर्स्ट करके असेट आगे आगे, उसके बाद हम आएंगे दूसरे नंबर पे, फिर हम लिखेंगे equity and liability, okay. Equity and liability में हम पहला लिखेंगे इक्विटी, अब इक्विटी में दो चीजें आएगी। हम एएस में क्या लिखते थे? हम एएस में लिखते थे शेयर कैपिटल, उसमें दो, इक्विटी और प्रेफरेंस। यहां स्पेसिफिकली बोला है इक्विटी में सिर्फ और सिर्फ हम शेयर कैपिटल नहीं लिखेंगे, हम थोड़े स्पेसिफिकली लिखेंगे कि इक्विटी में आता है इक्विटी शेयर कैपिटल। तो सर प्रेफरेंस कहां जाएगा, उसकी बात नहीं करूंगा, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट करके एक चैप्टर है, वहां बात होगी उसमें, ठीक है। चलो ठीक है, तो यहां स्पेसिफिकली बोल दिया इक्विटी में आ गया इक्विटी शेयर कैपिटल। और दूसरा अपना यहां हम बोलते थे आएगा रिजर्व्स एंड सरप्लस, यहां रिजर्व सरप्लस नहीं, यहां एक अलग वर्ड यूज होता है और उसको हम प्यार से बोलते हैं अदर इक्विटी। अब सर ये अदर इक्विटी क्या है, समझेगा वक्त आने पे समझाऊंगा, बस ऐसा समझ लो वहां यहां reserve and surplus word use करते थे, यहां वर्ड अदर इक्विटी यूज करते हैं। अच्छा सर दोनों में फर्क क्या है, थोड़ा फर्क समझाने का ट्राई करूं तो ऐसा समझ लो अगर रिजर्व्स एंड सरप्लस का स्कोप, रिजर्व्स एंड सरप्लस का स्कोप अगर इतना है तो अदर इक्विटी का स्कोप इतना है। मतलब रिजर्व एंड सरप्लस में अगर इतनी चीजें आती है तो अदर इक्विटी में इतनी चीजें आती है, ऐसा ध्यान रखो। ऑफकोर्स डिटेल में बात करूंगा इसके बारे में, ठीक है। चलो ये समझ गया सर, पहले असेट्स लिखा, फिर इक्विटी लायबिलिटी लिखा, इक्विटी में दो चीजें आ गई, इक्विटी शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी आ गया। ओके सर, फिर क्या बचा अपना, लायबिलिटी वाला पार्ट बचा, तो फिर हम लिखेंगे लायबिलिटी, लायबिलिटी में दो क्या आएगा, नॉन करंट लायबिलिटी और current liability. Of course total match करना आपका चाहिए। जल्दी से ये चीजें लिख लो फटाफट से, जल्दी से लिखो फिर मैं आगे बढ़ूंगा। पांच कितना दस तक गिनूं आपके लिखने के लिए, चलो दस नहीं चलो बीस तक गिनता हूं, गिनू बीस तक। बैक बैक काउंटिंग करते हैं, twenty, nineteen, thirteen, eight, three, one, हो गया। तुम बोलोगे ये ये क्या कौन सी काउंट, कौन सी काउंटिंग है ये, अपनी काउंटिंग ऐसी होती है भाई, ठीक है। चलो लिख लिए, बहुत बढ़िया। अब किसने बोला है प्लीज एक्सप्लेन अदर इक्विटी। जिंदगी में ना पेशेंस रखना बहुत जरूरी है। मैंने बोला ना मैं समझाऊंगा अदर इक्विटी क्या होता है, तो थोड़ा पेशेंस रखना मेरे भाई, पेशेंस रखोगे तो सब समझ में आएगा। अब तुमको पता है क्या चाहिए कि सर FR की जड़ी बूटी एक ही ऐसे घोल में मिला के पिला दो। अबे थोड़ा सा पेशेंस बना के रखोगे सब समझ में आएगा क्या होता है, ठीक है, थोड़ा सा पेशेंस। आओ चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो ये अपने को बैलेंस शीट का फॉर्मेट समझ गया। अब थोड़े बैलेंस शीट के डिटेल में जाते हैं अपन। तो ये तो मैंने आपको मोटा मोटी लिखा दिया। अब आप आओगे किताब के अंदर। देखो किताब में हम सिर्फ डिवीजन टू की बातें करेंगे, एएस हमारे सिलेबस में नहीं है तो एएस का फॉर्मेट अपने को याद करने का जरूरत नहीं है। हम आएंगे पार्ट वन बैलेंस शीट के अंदर। तो देखो IND AS based financial statement चालू कहां से होते हैं? चालू होते असेट से। असेट्स में आ गया नॉन करंट असेट्स, फिर आ गया करंट असेट्स। अब सर नॉन करंट को हमको ऐसे हेडिंग बाय हेडिंग याद करना है क्या? The answer is no. But non current में क्या क्या आता है सर, हमको कैसे याद रहेगा? जैसे जैसे आप IND AS पढ़ते हुए चलोगे ना, वैसे वैसे आपको नाम वगैरह सब याद होता हुआ चलेगा, कौन से जगह पे क्या आता है वो याद होता हुआ चलेगा। तो अभी इसको रट्टा मत मारना कोई मेमोनिक बना के कि पी सी आई जी ऐसा करके रट्टा मार लिया, भाई कुछ काम नहीं है उसका।
रट्टा विट्टा मत मारना बैठ के इधर, बराबर। तुमको सिर्फ याद रखो असेट में दो, नॉन करंट करंट। अब नॉन करंट में क्या आता है, करंट में क्या आता है, वो ग्रेजुअली जब आप रिस्पेक्टिव इंडेक्स पढ़ोगे तो ऑटोमेटिकली तुमको याद होता हुआ चलेगा, उसका चिंता आपको करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। बट हाँ, एक बार हेडिंग तो पढ़ लेते क्या क्या आता है। पहला आता है property plant equipment, capital work in progress. Sir ये क्या होता है? This is nothing but PPE under development, मतलब एक ऐसा पीपीई जो डेवलप हो रहा है, अंडर डेवलपमेंट, है ना। फिर आता है इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, ऐसे प्रॉपर्टी जो आपने इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए हेल्ड कर रखा है। कभी कभी अपन होता है ना, ज्यादा पैसा आ रहा है तो रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर दिया, गुडविल आता है, अदर इंटेंजिबल असेट्स हो गया, इंटेंजिबल अंडर डेवलपमेंट हो गया। फिर आता है बायोलॉजिकल असेट्स। अब ये बायोलॉजिकल असेट क्या है? वो लिविंग प्लांट्स, लिविंग एनिमल्स, वो सब अपन एक इंडिया से एग्रीकल्चर वहां पढ़ेंगे। फिर आता है फाइनेंशियल असेट्स। अब इसमें बहुत सारे हैं। सर ये फाइनेंशियल असेट क्या है? ये हम फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर पढ़ेंगे। फिर आता है डिफर्ड टैक्स असेट, फिर आता है अदर नॉन करंट असेट। अब सर ये सब चीजों के बारे में हम डिटेल में कहां पढ़ेंगे? ऐसा समझ लो हर एक आइटम के ऊपर, हर एक आइटम के ऊपर एक एक इंडेक्स बना हुआ है। तो हम ये सारी चीजों के बारे में कहां पढ़ेंगे? रिस्पेक्टिव इंडेक्स के अंदर पढ़ेंगे। मैं चाहूं तो तुमको बाजू में लिखा सकता हूं कौन से इंडेक्स में आएगा, बट उसका कोई सेंस नहीं है, याद नहीं होगा तुमको। तो आप क्या सिर्फ लिख के रख लो, रिस्पेक्टिव इंडेक्स में हर एक आइटम का डिस्कशन होने वाला है। ये मैंने आपको सिर्फ एक बार नाम पढ़ के थोड़ा आइडिया दे दिया ऐसा कुछ होता है करके, बट मोटा मोटी फॉर्मेट में हम क्या याद रखेंगे कि असेट आता है पहले, असेट में दो, नॉन करंट करंट, बस इतना आपको याद रखना है, ठीक है। फिर आता है हमारा नॉन करंट के बाद तुम्हारे लिए आएगा करंट असेट्स। इसमें काफी सारी चीजें हैं, इन्वेंट्री जिसके ऊपर अलग से इंडेक्स है। फिर आ गया फाइनेंशियल असेट्स। सर फाइनेंशियल असेट दो जगह आ गया, ऊपर भी नीचे भी हो सकता है। कैसे होगा? रिस्पेक्टिव इंडेक्स में पढ़ेंगे। बहुत सारी चीजें आ गई। फिर करंट टैक्स असेट आ गया, अदर करंट असेट आ गया। ये सब के बारे में भी हम कहां पढ़ेंगे? रिस्पेक्टिव इंडेक्स के अंदर पढ़ेंगे, बराबर। तो अपने को सिर्फ मोटा मोटी आइडिया मिल गया असेट साइड के बारे में। फिर हमारा आता है टोटल असेट्स। फिर आपका आएगा इक्विटी एंड लायबिलिटी, उसमें आ गया इक्विटी। मैंने क्या होता था इक्विटी में क्या क्या आएगा? इक्विटी शेयर कैपिटल और अदर इक्विटी, बराबर। अच्छा ठीक है। फिर आएगा अपना लायबिलिटीज। लायबिलिटीज में दो, नॉन करंट और करंट। अब इसमें भी बहुत सारे आइटम्स है, तो ये सारे आइटम्स का डिस्कशन जाएंगे रिस्पेक्टिव इंडेक्स के अंदर। अब वो कौन सा आइटम पे कौन सा इंडेक्स एप्लीकेबल है वो पता है कब मालूम पड़ेगा, जब अपन पूरा FR पढ़ लेंगे और रिविजिट करेंगे, तब आप एकदम ऐसा बता पाओगे। तो अपन लास्ट में कर भी लेंगे वो चीज, ठीक है। अब अच्छा, अब आपको एक चीज पता होनी चाहिए, जब भी अपन कोई चीज बैलेंस शीट के आइटम में रिकॉर्ड करते हैं तो इसका डिटेल्स जो है, मतलब पी, जैसे प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट है तो हमारे पास कितने पीपीई है ऐसे, उसकी डिटेल्स हम देते हैं नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर, बराबर। तो ये हर एक आइटम का जहां जहां रेलिवेंट है वहां वहां क्या बनेगा, नोट्स टू अकाउंट्स बनेगा। क्या बनेगा, नोट्स टू अकाउंट्स बनेगा। लेकिन ये जो इक्विटी के दो आइटम है ना, इक्विटी के दो आइटम कौन से, ये दो आइटम, ठीक है। अब मैं इसकी बात करूंगा स्पेसिफिकली, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना। ये जो आपका अदर इक्विटी है, थोड़ी इसकी बात करूंगा। मैंने क्या बताया था, सपोज आपका रिजर्व्स एंड सरप्लस का अगर स्कोप इतना है तो आपके अदर इक्विटी का स्कोप इतना बड़ा है, बराबर। तो उसलिए वो क्या बोलता है, क्योंकि अदर इक्विटी का स्कोप बहुत बड़ा है तो इसके लिए एक छोटा सा नोट बनाकर काम नहीं बनेगा, इसके लिए एक छोटा सा नोट बनाकर काम नहीं बनेगा। तो ये दोनों के लिए हम नोट्स टू अकाउंट्स नहीं बनाते हैं, हम पूरा का पूरा स्टेटमेंट बनाते हैं, जिसको हम प्यार से बोलते हैं statement of changes in equity. क्या बोलते हैं इसको प्यार से, statement of changes in equity, short form में S O C E, statement of changes in equity, S O C E, statement of changes in equity. क्यों बन रहा है स्टेटमेंट? क्योंकि ये अदर इक्विटी का स्कोप बहुत बड़ा है, इसमें बहुत सारे आइटम्स आते हैं, तो एक छोटे से नोट से इसका काम नहीं बनेगा, तो इसलिए इसका पूरा का पूरा क्या बनेगा, स्टेटमेंट बनेगा, जिसको हम प्यार से बोलेंगे statement of changes in equity. तुम समझ रहे हो क्या ये बात? यस, ठीक है सर। इसका मतलब क्या reserves and surplus other equity का पार्ट है क्या? The answer is yes. ऐसा समझ लो अदर इक्विटी एक बहुत बड़ा कुआं है, उस कुएं का एक छोटा सा हिस्सा है रिजर्व एंड सरप्लस, बट इसके अलावा बहुत सारी और ऐसी चीजें आएगी इस कुएं के अंदर। समझ गए तुम? अच्छा, अब ऐसी कौन सी कौन सी चीजें आएगी उसका एक स्टेटमेंट है, आओ देखें। चलो ठीक है, तो सबसे पहले थोड़ा थोड़ा बैलेंस शीट क्लियर हुआ। बैलेंस शीट में पहला आएगा असेट, फिर आएगा इक्विटी लाइबिलिटी। इक्विटी में दो, और ये इक्विटी के दो आइटम बहुत बड़े हैं तो बनेगा स्टेटमेंट, और लाइबिलिटीज के लिए सारे आइटम्स है रिस्पेक्टिव इंडेक्स में डिस्कशन होगा। फिर आता है देखो ये रहा statement of changes in equity, सारा आइटम का नोट्स अकाउंट्स बनता है, इसका बनता है पूरा का पूरा स्टेटमेंट। अब स्टेटमेंट के दो हिस्से, क्योंकि इक्विटी का स्टेटमेंट बन रहा है, इक्विटी में दो चीजें आती है, इक्विटी शेयर कैपिटल और other equity. Now what is this equity share capital? ऐसा समझ लो प्रीवियस ईयर से करंट ईयर में आने तक का रिकंसिलेशन। जैसे वो बोलता है बिगनिंग में कितना था, ड्यूरिंग द ईयर कितना हुआ और बैलेंस एट द एंड कितना है, बस उसका बनेगा स्टेटमेंट। ये इक्विटी शेयर कैपिटल, ये तो सिंपल है। अब अदर इक्विटी में क्या क्या आता है, तो अदर इक्विटी का स्टेटमेंट देखो कितना बड़ा है, बराबर। इधर आता है share application money, equity component of compound financial instrument. देखो अदर इक्विटी में रिजर्व सरप्लस भी आ गया, फिर डेट वाला भी कुछ ऐसा लिखा है, फिर ये कुछ लिखा है, ये कुछ लिखा है, ये कुछ लिखा है, ये कुछ लिखा है, ये भी लिखा है, ये इतना सब लिखा है सर, ये कैसे समझेगा हमको सर, है ना? इतना सब रट्टा मारेंगे क्या सर? नहीं। अच्छा सर ये ऊपर तो ऐसे कॉलम्स है, ये भी बहुत सारे कॉलम्स है सर, कैसे समझेगा? अब मेरी बात ध्यान से सुनना, इधर मैं आपको स्पेसिफिकली लिखा के रख रहा हूं, नो नीड टू रट्टा दिस फॉर्मेट, आपको रट्टा मारने का जरूरत नहीं है। तो सर हमको कैसे मालूम पड़ेगा अदर इक्विटी में क्या क्या आ रहा है? As and when you study, as and when we study respective Ind AS, we will automatically, we will automatically understand this. मतलब इसमें कौन से कौन से आइटम आ रहे हैं, कब कब क्या लिखना है, कैसे लिखना है, फॉर्मेट क्या रहेगा, जब आप रिस्पेक्टिव इंड एएस पढ़ोगे हर एक आइटम को लेकर आप ऑटोमेटिकली समझ जाओगे। तो इसको प्लीज देखकर डरने की या रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। कुछ चीजें ऐसी है जो आप सिर्फ इनिशियल डे वन पे देखोगे तो आपको डर सा लग जाएगा, तो डरना नहीं है, फ्यूचर में समझेगा आपको। जैसा आप पिक्चर देखने गए, पिक्चर में आपको एक भयानक कैरेक्टर से रूबरू करवा दिया, अब आपको सिर्फ कैरेक्टर दिखाओ, बोला जज करो क्या है ये, तो भाई कैरेक्टर देख के तो ना जज कर पाएंगे, उस कैरेक्टर के बारे में हमको पूरा जानना पड़ेगा, उसका पूरा हिस्ट्री जानना पड़ेगा, वो आगे कैसे बिहेव करा वो जानना पड़ेगा, फिर बता पाएंगे ना कैसा है वो। सिमिलरली यहाँ सिर्फ ये देखकर मत जज करो ये क्या है कैसा है ये, कुछ नहीं, रिस्पेक्टिव इंडेक्स में जाएंगे सब कुछ अपने को क्लियर हो जाएगा। तो याद क्या रखना है सर? याद सिर्फ ये रखना है कि अदर इक्विटी का एक स्टेटमेंट बनता है। क्या बनता है? अदर इक्विटी का स्टेटमेंट बनता है, बस इतना ही आपको याद रखना है, दैट्स इट। क्लियर? ठीक है। यस और नो चैट बॉक्स के अंदर बताओगे क्या? अरे यस और नो जल्दी से बताओ चैट बॉक्स के अंदर। समझ रहेगा तुम लोग को? यस परफेक्ट, ठीक है। सो समझ तो गया इतना हमको कि बैलेंस शीट के कुछ आइटम्स का स्टेटमेंट बन रहा है, स्टेटमेंट के साथ में रिकंसिलेशन, ये इक्विटी शेयर कैपिटल पहले कितना था, बाद में ईयर एंड पे कितना हो गया। अदर इक्विटी का भी रिको ही बन रहा है, देखोगे ना ध्यान से तो अदर इक्विटी का भी रिको ही बन रहा है कि पहले बिगनिंग में कितना था, फिर चेंजेस कितना हुआ है ना, अ, आपने ड्यूरिंग द ईयर कितना कमाया और एट द एंड आपका कितना बचा, ऐसा करके। तो इतना कोई टेंशन लेने का जरूरत नहीं, आप जब आगे बढ़ोगे तो समझ जाएगा। ठीक है सर, समझ गया। ये मैंने किसका बात किया? फाइनेंशियल स्टेटमेंट के पहले आइटम जिसको हम प्यार से बोलते हैं बैलेंस शीट, मैंने उसका बात किया अभी तक। आई होप थोड़ा थोड़ा बेसिक बैकग्राउंड आपके भेजे में जा रहा है। ठीक है, तो मैं लिख दूं, हम जो किताब के अंदर लिखा है वहां मैं ऐसा लिख दूंगा कि ये जो दो आइटम है ना इक्विटी, इसका क्या बनता है हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, इसका बनता है S O C E, statement of changes in equity. बस इतना अलग से लिख के रख दो। ठीक है, ओके परफेक्ट है सर, समझ में आ गया, मजा आ गया। ओके ठीक है, complete. Okay sir, let's proceed further. ठीक है, बैलेंस शीट के बाद अगली किस चीज की हमको बात करनी चाहिए, सोच समझ के बताओ, चैट बॉक्स में आंसर करो। बैलेंस शीट के बाद अगला नंबर किसका है, किसको लाए, बताओ बताओ मोदी जी बताओ, किसका अगला नंबर आना चाहिए बैलेंस शीट के बाद। परफेक्ट आंसर सर, ले आओ ले आओ ले आओ ले आओ, प्रॉफिट एंड लॉस को ले आओ सर। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं इंड एएस के हिसाब से। अब देखो प्रॉफिट एंड लॉस में डायरेक्टली इंड एएस की बात करूंगा क्योंकि एएस इंड एएस में ऑलमोस्ट सेम है। इंड एएस के हिसाब से हमारा जो statement of profit and loss है वो कैसे बनेगा sir, as per as per Ind AS. ठीक है, अब this is mostly like AS, this is mostly like AS, ठीक है, बट हम, मैं अज्यूम कर आपको एएस का भी नहीं आता है तो मैं थोड़ा आपको लिखा दूंगा रिकॉल करवाने के लिए, तो आपको याद रहेगा ना। तो हमारे स्टेटमेंट में हम सबसे पहले ऐसा लिखते थे रेवेन्यू, रेवेन्यू साइड पहले लिखते थे हम। मैं सीधा इंडेक्स वाले सिखा रहा हूं आपको, हाँ? हम लिखते थे पहले रेवेन्यू साइड, ठीक है, उसके बाद हम उसके अंदर लिखते थे सबसे पहला revenue from operations, revenue from operations. दूसरा हम लिखते थे अदर इनकम, ठीक है, ये लिखते थे हम। फिर इन दोनों का टोटल निकालते थे, इसको बोलते थे ए, ठीक है। फिर हम लिखते थे सेकंड एक्सपेंसेस, बराबर क्या। अब एक्सपेंसेस में क्या क्या आता था, तो ऐसा लिखते थे purchases of stock in trade, ठीक है। फिर हम लिखते थे रॉ मटेरियल्स कंज्यूम्ड। सर ये कंज्यूम्ड का मतलब क्या, ऐसा समझ लो रॉ मटेरियल का opening plus purchase minus closing of raw materials. Sir what is the meaning of purchase of stock in trade? अगर कोई चीज को ट्रेड करना आपका बिजनेस है तो जो भी आपने इन्वेंट्री खरीदी है वो यहां आती है। उसके बाद आएगा चेंजेस इन इन्वेंट्री, वो opening minus closing, opening inventory minus closing inventory. अच्छा, ये इस इन्वेंट्री में रॉ मटेरियल नहीं आएगा बिकॉज वो ऑलरेडी ऊपर आ चुका है। ये सब बेसिक बेसिक चीज है, देखो इतना आपको थोड़ा बहुत शायद आईपीसी में आपने पढ़ा रहेगा, नहीं पढ़ा तो भी चिंता वाली बात नहीं है। आगे फिर आएगा डेप्रीसिएशन एंड एमोर्टाइजेशन, बराबर। फिर आते थे कुछ ऐसे फाइनेंस चार्जेस, मैं रफली बना रहा हूँ, कुछ मिस आउट होगा तो बख्श देना मेरे को। फिर आता था आपका शायद एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस, फिर आता था आपका अदर एक्सपेंसेस, बराबर। फिर ये सब का निकलता था टोटल, फिर हम बोलते थे टोटल एक्सपेंसेस, ऐसा ही कुछ होता था ना भाई साहब, है ना। फिर हम निकालते थे profit before something something something, वो निकलता था ए माइनस बी, फिर आप वो टैक्स माइनस करते थे, फिर पीएटी मिलता था आपको, वगैरह वगैरह वगैरह। ये मैंने रफ फॉर्मेट बनाया, एक रफ फॉर्मेट, आप कॉपी कर लो फटाफट से इतना। <coughs> रेवेन्यू के अंदर दो, revenue from operations, other income, expense में ये सारे purchase of stock in trade, raw material consume, changes in inventory, depreciation amortization, finance charges, employ benefit expenses, other expenses, सारे एक्सपेंस मिलकर बनेगा टोटल एक्सपेंसेस। फिर प्रॉफिट मिलेगा, वो टैक्स वगैरह फिर आता हुआ चलता हुआ चलेगा। एक बेसिक आइडिया आपको दे दिया मैंने, ठीक है। ऐसा कुछ अपना फॉर्मेट बनता था। यहां तक क्लियर है सबको? परफेक्ट, ठीक है, समझ गया सर, ओके। अब है ना, ये तो एएस का फॉर्मेट था सर, इंड एएस में नया क्या है, what is new in this Ind AS? तो है ना, अब मैं आपको कुछ समझाने का ट्राई करता हूँ, ठीक है। एक एग्जाम्पल लेता हूँ मैं आपके लिए। आप है ना इतनी जगह छोड़ोगे please, you will leave this much of space, छोड़ देना, एक पांच एक लाइन छोड़ देना, ठीक है। मैंने भी छोड़ दी पांच एक लाइन, ओके। अब मैं आऊंगा आपके लिए इधर नीचे, मैं आपको एक एग्जाम्पल लिखाऊंगा, तो आप भी लिखोगे ऐसा एग्जाम्पल। एग्जाम्पल का हेडिंग दे दो base building. What is the meaning of base building? आपके कंसेप्ट क्लियर करवा रहा हूँ, कंसेप्ट एग्जाम्पल या जो भी बोल दो, बेस बिल्डिंग मैं बोलता हूँ इसको। बेस बिल्डिंग का मतलब कोई ये मत बोलना ये तो असेट वगैरह हो गया कुछ, अरे भाई बेस बिल्डिंग मतलब तुम्हारा कंसेप्ट क्लियर करवा रहा हूँ, तुम अलग मत सोच के बैठना कुछ भी, ठीक है। चलो तो एक एग्जाम्पल लेते हैं अपन। अब मेरी बात ध्यान से सुनना। सपोज आपके पास लैंड थी, क्या थी? लैंड। तो आपको पता है अगर सपोज आपके पिताजी के पास लैंड थी, बहुत पुरानी लैंड, पहले खरीदी थी 1995 में, तो बताओ एक बहुत बड़ी लैंड 1995 में कितने की आती होगी, आपको क्या लगता है? एक नंबर बताओ कोई भी, चलो 1995 में एक बहुत बड़ी लैंड कितने की पड़ेगी आपको, कोई भी नंबर बताओ एक। 10 लाख ले ले, 10 लाख, चलो आप बोलो 10 लाख तो 10 लाख, 10 लाख। अब मैं किसकी, अब मैं एएस की बात कर रहा हूँ, by the way for a kindest information, I am talking about AS, ठीक है, ओके। तो 10 लाख के अपने पास एक लैंड है, ओके। मगर मैं लैंड ऐसी परचेस करता 1995 में, तो मैं एंट्री क्या मारता, what entry would I have passed, ठीक है। अब मैं ये भी मानता हूं कि आपको एंट्री नहीं आती होगी, बट आती है तो बताना। तो सर लैंड खरीदा होगा तो land account debit, because debit what comes in credit what goes out, तो मैं बोलूंगा लैंड अकाउंट डेबिट। अच्छा सर लैंड फ्री में तो लिया नहीं रहेगा, पैसा दिया रहेगा, तो टू क्या कर लेते, टू कैश बैंक अकाउंट कितना हो गया हमारे लिए ये? तो हमने ये एंट्री मारी है ऐसी टेन लैक्स टेन लैक्स, ये एंट्री मारी होगी हमने, ठीक है। पहले मैं एएस की बात कर रहा हूँ। एएस हमारे को एक चीज चिल्ला चिल्ला के बोलता था कि हम तो कॉस्ट पे रखेंगे, हिस्टोरिकल कॉस्ट पे रखेंगे, हम कभी भी फेयर वैल्यू फॉलो नहीं करेंगे। याद है ये चीज? एएस ने एक चीज चिल्लम चिल्ली करके बोली, हम तो कंजर्वेटिव है, हम तो कॉस्ट पे रखेंगे, फेयर वैल्यू नको नको नको, है ना ये वो। मतलब एएस तुम्हारा वो माता पिता है एकदम आदम बाबा के जमाने का, जो बोलता है लव मैरिज नहीं करने का, अरेंज ही करने का, भाई साहब लव है लव है तब अरेंज करने का, ऐसा। तो ये बोलता है ना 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 कॉस्ट ही करेंगे, कॉस्ट ही करेंगे, कॉस्ट ही करेंगे, ठीक है, कॉस्ट पे रखा। अब मैं आपको बोलता हूं, आपने बहुत समय तक इसको अपने किताब में रख के रखा है। कट शॉर्ट 1995 से आप कहाँ आ चुके हो, अब आप 2022 चला 2022 में आ चुके हो, चलो 2022 में आ गए आप। अगर मैं आपसे पूछूं, बहुत बढ़िया आंसर गरिमा, ईश्वर, विपुल एंड दानिश, बहुत बढ़िया, चलो ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि 2020-22 में मेरी बुक्स में लैंड कौन से वैल्यू पे होगी, जो हमारी बुक की वैल्यू होती है ना, जो हमारे बुक्स में है, उसको हम प्यार से बोलते हैं कैरिंग अमाउंट। कैरिंग अमाउंट का मतलब हमारे बुक्स में वो कौन से वैल्यू पे है। तो अगर मैं आपसे पूछूं मेरे किताब में वो कौन से वैल्यू पे होगा, तो आपका जवाब क्या रहेगा? एकदम परफेक्ट आंसर सर, हमारे किताब में तो वो 10 लैक्स पे ही होगी, हमारे किताब में तो वो 10 लैक्स पे ही होगी, ठीक है, क्योंकि कॉस्ट पे रखने बोला ना हमको तो। लेकिन 2022 में इस लैंड की मार्केट वैल्यू तो बहुत बढ़ चुकी होगी, इस लैंड की मार्केट वैल्यू तो बहुत बढ़ चुकी होगी। तो हम ऐसा अज्यूम कर लेते हैं, परफेक्ट आंसर है ककौन कोनी एंड बरोत कैलाश, परफेक्ट है, ठीक है, चलो आ जाओ। इस लैंड की बुक वैल्यू बहुत बढ़ चुकी है। मैं बोलता हूँ क्योंकि इतनी बढ़ गई तो मैं बेचने का सोच लिया, तो मैंने इस लैंड को बेच दिया, सोल्ड फॉर रुपीज 5 करोड़ इन 2022। मैंने इस लैंड को 5 करोड़ में बेच दिया, 50 लाख नहीं भाई, अगर मैं गिनूं 27 इयर्स पहले की लैंड की वैल्यू बहुत ऊपर होती है, बहुत ऊपर, तब से लेकर अब तक रियल एस्टेट का प्राइस बहुत बड़ा है। तो 1995 में कोई चीज़ 10 लाख की थी, तो आज वो तुमको चीज़ 5 करोड़ में बिक रही है। अब मैं ना इस सेल के एंट्री मारने का ट्राई करता हूँ, ठीक है, लेट्स सी अपने एंट्री मार पाते कि नहीं मार पाते हैं। सेल के एंट्री मारते तो सर सेल के एंट्री कैसे मारेंगे? सबसे पहले पैसा आ गया तो हम बोलेंगे कैश बैंक अकाउंट डेबिट कितना, 5 CR, 5 करोड़ रुपया, ठीक है। तो मैं वैसे छोटा लिखता था कि आपको समझेगा, 5 करोड़।
अच्छा, अब लैंड बेच दिया तो लैंड बाहर चला गया, तो बोलूंगा टू लैंड अकाउंट। अब कोई भी चीज जब बाहर जाएगी ना तो बाहर हमेशा जाती है कैरिंग अमाउंट के ऊपर। सीए मतलब कैरिंग अमाउंट, आप प्यार से अब इसको कैरिंग अमाउंट को सीए बोलेंगे। सीए मतलब कैरिंग अमाउंट। कोई भी चीज बाहर जाएगी तो ऑलवेज जाएगी एट कैरिंग अमाउंट। परफेक्ट आंसर है दानिश, परफेक्ट आंसर सचिन। अब 10 लाख में बाहर गई, 5 करोड़ रिसीव हुआ, तो बाकी आपका प्रॉफिट हो गया, तो आप बोलोगे profit on sale of land account कितना, 4.9 सीआर। मतलब मैं बोलूं आपके करंट ईयर के प्रॉफिट में, करंट ईयर के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में आप प्रॉफिट रिकॉर्ड करोगे 4.9 सीआर का। अब सुनना, अब सपोज मैं कंपनी हूं, आप शेयर होल्डर हो, ठीक है, मैंने आपको मेरा प्रॉफिट एंड लॉस सबमिट किया, तो ऐसा समझ लो मैं बहुत छोटी कंपनी हूं, मेरा साल का टर्नओवर ही होता है one two, one two C R का। तो आप बोलते हो कि ठीक है अच्छी कंपनी, ठीक कंपनी है। अचानक से आपने देखा 2022 के अंदर इस कंपनी को प्रॉफिट हो गया है 4.9 सीआर का। तो व्हेन यू सी ऊपर ऊपर से तो यू विल नोटिस दैट यार ये कंपनी ने क्या जबरदस्त परफॉर्म किया है, सीधा 5 करोड़ का अप्रोक्स प्रॉफिट हो गया कंपनी को। लेकिन रियल में जब अपन डिटेल में जाके देखेंगे तो मालूम पड़ेगा यार ये प्रॉफिट तो लैंड के बेचने पे हुआ है, ये ऑपरेशनल प्रॉफिट है ही नहीं। लेकिन जब आप ऊपर से देखोगे तो आप बोलोगे कि ये तो सीधा सीधा 5 करोड़ का प्रॉफिट हो गया है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, ये जो प्रॉफिट है जो हमने 2022 में रिकॉर्ड किया इकट्ठा है ना, we have recorded one shot, real में क्या ये सिर्फ 2022 का प्रॉफिट है, या फिर आप बोलोगे कि नहीं सर ये दाम तो ओवर द पीरियड बड़ा होगा, 1995 से लेकर 2022 तक बड़ा होगा, तो क्या ये प्रॉफिट ओवर द पीरियड का होना चाहिए, या आप बोलोगे नहीं नहीं सर ये प्रॉफिट तो आपको सिर्फ एक ही साल में कमाया है तो एक ही साल का होना चाहिए। तो मेरा ऑप्शन है प्रॉफिट ओनली ऑफ 2022, या फिर आप बोलोगे no no sir over the period. मतलब रियल में आप रिकॉर्ड तो करो सिर्फ एक साल के अंदर, लेकिन क्या रियल में व्हेन यू थिंक लॉजिकली तो क्या ये प्रॉफिट एक साल का था या ओवर द पीरियड का था? तो मेरे को, अ, ऋत्विक हेताली ने एकदम करेक्ट आंसर किया है, बाकी लोग का भी मैं आंसर का वेट कर रहा हूं। वन शॉट का प्रॉफिट था या ओवर द पीरियड का? Perfect answer Kailash, perfect answer, uh, Das, perfect answer, uh, Radha, perfect Danish, perfect Jageshwar, perfect Chetan, Sachin, Vipul, ठीक है परफेक्ट। ये ओवर द पीरियड का प्रॉफिट था, मानते हो ना ये बात? लेकिन क्योंकि अपना एएस इतना कंजर्वेटिव था तो अपने को बाय डिफॉल्ट उस प्रॉफिट को एक ही साल में रिकॉर्ड करना पड़ता है। क्योंकि एएस अपना इतना कंजर्वेटिव था तो प्रॉफिट एक साल ही रिकॉर्ड हुआ, सब मानते हैं ये बात? ठीक है। अब सर ठीक है, हमको तकलीफ समझ गए, इसका इलाज बताओ, इलाज क्या है इसका, what is the solution to this? ठीक है, पहले ये चीज आपको समझ गए ना क्या प्रॉब्लम हुई अपने को। ये मेरा केस वन था, ठीक है। अब मैं इसी एग्जांपल का केस टू लेता हूं।
केस टू, ठीक है। अब हम बात करेंगे इंड एएस क्या बोलता है। इंड एएस बोलता है तुम चाहो तो लैंड को कॉस्ट पे भी रख सकते हो, या फिर अगर हर साल इसकी फेयर वैल्यू बढ़ती है तो आप इसको फेयर वैल्यू पे भी रिकॉर्ड कर सकते हो। आप इसको कॉस्ट पे भी चाहो तो रख सकते हो, और हर साल इसकी फेयर वैल्यू बढ़ती है तो आप इसको फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करते हुए चलना। देखो अगर एएस ने तुमको ये ऑप्शन दिया होता कि जब जब फेयर वैल्यू बढ़ रही है तो फेयर वैल्यू गेन रिकॉर्ड कर लो, तो प्रॉब्लम ही नहीं होती, तो फिर गेन एक साल में नहीं ओवर द पीरियड रिकॉर्ड होता। लेकिन एएस ने आपको ऑप्शन दिया ही नहीं, तो झक मारा के आपका लास्ट में सारा प्रॉफिट रिकॉर्ड हुआ, ठीक है। अब इंड एएस ने आपको ऑप्शन दिया कि आप कॉस्ट पे रख लो या फेयर वैल्यू पे रख लो। अब इसका इंप्लीकेशन क्या समझने का ट्राई करते हैं। सपोज 1995 में आपने ये लैंड परचेज करी, we purchase this land for 10 lakhs, ठीक है। तो अपन एंट्री क्या मारेंगे, हम बोलेंगे land account debit 10 lakhs to cash bank account 10 lakhs. ये एंट्री मारेंगे नहीं मारेंगे? अरे यस और नो, ठीक है, ये एंट्री मार दी। अब आपको इंड एएस ने क्या ऑप्शन दिया? इंड एएस बोलता है ए मुन्ना, ए मुन्ना, कॉस्ट भी फॉलो कर सकता है, फेयर वैल्यू भी फॉलो कर सकता है। मतलब इंड एएस अपना वो वाला पेरेंट है, एकदम प्रोग्रेसिव पेरेंट है, जो बोलता है तुम अरेंज भी कर सकते हो, लव मैरिज भी कर सकते हो, है ना, तुम दिन में भी घूम सकते हो, तुम रात को भी घूम सकते हो, है ना, तुम लड़कों से भी बात कर सकते हो, तुम लड़कियों से भी बात कर सकते हो, है ना, वो वाला प्रोग्रेसिव अपना इंड एएस है। तो बोलता है तुम कॉस्ट भी फॉलो कर सकते हो, तुम फेयर वैल्यू भी फॉलो कर सकते हो। तो अगर अब एक साल तो मैंने रिकॉर्ड कर लिया, अब 1996 में ऐसा मानते हैं कि कॉस्ट तो इसकी 10 लाख ही थी, लेकिन इसकी फेयर वैल्यू बढ़ गई, तो इसकी फेयर वैल्यू बढ़कर कितनी हो गई, अज्यूम करते हैं 17 लैक्स। और हमने पता है क्या चूज किया है, हमने सोचा कि हम अपने प्यारे प्यारे लैंड को वैल्यू करेंगे एट फेयर वैल्यू, हम इसको फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करेंगे। अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ, आपके, आपने लैंड बेची तो नहीं, आपने लैंड बेची तो नहीं, फिर भी आपको फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करना है। <coughs> आपने लैंड बेची तो नहीं, फिर भी फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करना है। आपके बुक्स में 10 लाख पे लैंड दिख रही है, आपको 10 से उठाकर इसको 17 पे लेकर जाना है, तो मेरे लैंड की वैल्यू इंक्रीज हो रही है कि डिक्रीज हो रही है? वापस से पूछ रहा हूं, मेरे लैंड की वैल्यू इंक्रीज हो रही है कि डिक्रीज हो रही है? और अगर इंक्रीज हो रही है तो कितने से इंक्रीज हो रही है, और डिक्रीज हो रही है तो कितने से डिक्रीज हो रही है? मेरा सवाल यही है आपसे, मेरे लैंड की वैल्यू बढ़ रही है कि गिर रही है, और बढ़ रही है तो कितने से बढ़ रही है, गिर रही है तो कितने से गिर रही है? एकदम बेसिक सवाल पूछा, ये तो आप जवाब दे ही पाओगे मुझे, बता दो फटाफट से।
परफेक्ट आंसर होती है अपनी वैल्यू इंक्रीज हो रही है, कितने से इंक्रीज हो रही है जल्दी से बताओ, जो पहला आंसर करेगा उसका पढ़ लूंगा फटाफट से। अच्छा, तेजस्विनी ने बोला इंक्रीज, दास ने बोला सेवन लाख से इंक्रीज हो रही है, बहुत बढ़िया। गरिमा ने भी सेम आंसर किया, बहुत बढ़िया, मजा आ गया, ठीक है। सेवन लाख से सब मानते हैं वैल्यू इंक्रीज हो रही है, ठीक है। जब भी आपको किसी एसेट की वैल्यू इंक्रीज करनी होती है ना, जब भी किसी एसेट की वैल्यू इंक्रीज करनी होती है तो डेबिट करते हैं, क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। तो मैं बोलूंगा लैंड अकाउंट डेबिट। अच्छा, आप सबने माना ना कि वैल्यू कितने से इंक्रीज हो रही है, सेवन लाख से इंक्रीज हो रही है, तो मैंने बोला सेवन लाख। अब द प्रॉब्लम इज, क्या ये मेरा रियलाइज्ड प्रॉफिट है क्या? Is this my realised profit? The answer is no. What is the meaning of realised profit? जब आप असेट को बेच देते हो तो उसको बोलते हैं रियलाइज्ड प्रॉफिट। आपने इस साल असेट को बेचा नहीं है, सिर्फ आप उसको रीवैल्यू कर रहे हो, तो ये प्रॉफिट रियलाइज नहीं है, इसको हम प्यार से बोलते हैं अनरियलाइज्ड प्रॉफिट। ठीक है, कितना है? सेवन लैक्स। ठीक है, हमने लैंड के नाम पे कुछ अनरियलाइज्ड प्रॉफिट रिकॉर्ड कर लिया सात लाख का। ओके, ठीक है, सब मानते हैं वाई अनरियलाइज्ड, बिकॉज ये बेचा नहीं है असेट अब तक, लेकिन क्योंकि हम फेयर वैल्यू फॉलो कर रहे हैं तो हमने प्रॉफिट रिकॉर्ड कर लिया। अब इंड एएस ने आपको ये ऑप्शन तो दिया कि आप फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड कर लो, लेकिन एक तकलीफ है। अगर आप इस अनरियलाइज्ड प्रॉफिट को, अगर आप इस अनरियलाइज्ड प्रॉफिट को अगर आप प्रॉफिट एंड लॉस में रिकॉर्ड करोगे तो पता है प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि चलो वैल्यू तो बड़ी है लेकिन ये प्रॉफिट रियलाइज नहीं हुआ है, तो जब शेयर होल्डर ऊपर ऊपर से देखेगा तो उसको क्या लगेगा कि कंपनी ने ये प्रॉफिट कमा लिया है, लेकिन रियल में क्या कंपनी ने प्रॉफिट कमाया है क्या? The answer is no. अब तक तो ये प्रॉफिट नहीं कमाया कंपनी ने, लेकिन देख के क्या लग रहा है कि कंपनी ये प्रॉफिट कमा चुकी है, देख के ऐसा लग रहा है। तो इसीलिए यही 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 प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपके प्रॉफिट एंड लॉस के दो हिस्से कर दिए गए, आपके प्रॉफिट एंड लॉस के दो बंटवारे कर दिए गए। आपके प्रॉफिट एंड लॉस में दो बंटवारे किस नाम से कर दिए गए? प्रॉफिट एंड लॉस का पहला हिस्से को हम प्रॉफिट एंड लॉस ही बोलते हैं, और प्रॉफिट एंड लॉस के दूसरे पार्ट को हम बोलते हैं ओसीआई। सर इसका full form other comprehensive income. क्या बोलते हैं इसको? Other comprehensive income. तो हमारे प्रॉफिट एंड लॉस में एक नया हेड आ गया ओसीआई के नाम से, अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम के नाम से, और ये सिर्फ इंड एएस में आया, एएस में नहीं आया, बिकॉज एएस में लफड़ा था ही नहीं, इंड एएस में आया। और इंड एएस में ऐसा बोल दिया गया कि कुछ कुछ ऐसे आइटम्स, कुछ कुछ ऐसे आइटम्स जो इंड एएस प्रिस्क्राइब करेगा, जो इंड एएस प्रिस्क्राइब करेगा वो ओसीआई में रिकॉर्ड होंगे। तो मैं लिख देता हूं, फ्यू आइटम्स, आप भी लिखोगे, few items will be recorded in OCI. और ये फ्यू आइटम्स कौन से हैं? These are defined by Ind AS in respective topics. जब हम वो रिस्पेक्टिव इंड एएस पढ़ेंगे तो हम वो बताएंगे कि कौन से कौन से आइटम ओसीआई के अंदर जाते हैं। अगर मैं आपसे ऐसा पूछूं, अगर मैं आपसे ऐसा पूछूं, <coughs> मुझे एक बात बताओ, अगर मैं आपसे ऐसा पूछूं कि ये ओसीआई का बेसिक मोटिव क्या है, तो क्या मैं ऐसा कह दूं कि अनरियलाइज्ड गेन या लॉस को रिकॉर्ड करना इसका बेसिक मोटिव लग रहा है फिलहाल? अनरियलाइज्ड, अनरियलाइज्ड प्रॉफिट लॉस को रिकॉर्ड करना इसका बेसिक मोटिव लग रहा है फिलहाल के लिए, है ना? तो मैं ऐसा बता दूं, शायद ऐसा लग तो रहा है कि ओसीआई में शायद ऐसे कुछ आइटम्स आते हैं जो अनरियलाइज्ड है, लेकिन रिकॉर्ड तो करना है, तो ओसीआई में रिकॉर्ड कर लेते हैं, है ना? लेकिन रियल में ये इसका डेफिनेशन नहीं है। You, you will not say that OCI is for unrealised profit loss, because इस दुनिया के सारे अनरियलाइज्ड आइटम्स नहीं आते ओसीआई में, जो इंड एएस ने डिफाइन करे वो आते हैं, ध्यान रखना, बराबर। तो मैं ऐसा बोल दूं, इधर ब्रैकेट में लिख दूंगा ये ओसीआई क्यों आया, to record few unrealised gains and losses, but not all unrealized items appear in OCI. इस दुनिया के सारे अनरियलाइज्ड आइटम्स नहीं आते उसके अंदर, कुछ कुछ आइटम्स आते हैं। अब उसका लॉजिक आपको धीरे धीरे रिस्पेक्टिव इंडेक्स में समझ में आने लगेगा, ठीक है। तो मैंने पीएनएल के दो हिस्से कर दिए, एक पीएनएल और एक ओसीआई। पीएनएल में हम अपना कोर ऑपरेशनल प्रॉफिट रिकॉर्ड करेंगे, ओसीआई में हमारे जो ऑपरेशन का प्रॉफिट नहीं है वो इंडेक्स डिफाइन करेगा और वो कुछ कुछ आइटम्स हम ओसीआई में रिकॉर्ड करेंगे। अब देखो, अगर मैं शेयर होल्डर हूं और मैं ऐसा बोलता हूं कि मेरे ऊपर वाले पीएनएल में दिख रहा है 15 लाख का प्रॉफिट और नीचे वाले में दिख रहा है 2 लाख का प्रॉफिट, तो मुझे समझ रहा है ना कि यार ये ओसीआई का प्रॉफिट शायद अनरियलाइज्ड है, तो ये कोर प्रॉफिट नहीं है, तो इसको मत देखो, सिर्फ इसी को देखेंगे। तुम समझ रहे हो क्या? तो ये उसका मेन मोटिव है, ये समझो। क्लियर? यशवंत, आपके पास शायद है ना पहले का थोड़ा ज्ञान है तो आप कंफ्यूज हो रहे हो, चिंता मत करो, मैं आपको उसकी कंफ्यूजन दूर कर दूंगा, तो वो पहले का सारा ज्ञान भूल जाओ आप, ठीक है।
क्लियर है क्या यहां तक? तो ये लिख लो please, counting till ten, ten, nine, seven, four, two, one, हो गया। चलो आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो अब इस एंट्री को मैं कैसे करूंगा देख लेना। हमने क्या बोला, अनरियलाइज्ड प्रॉफिट है, तो इस आइटम के लिए IND AS ने बोला हुआ है कि ये आइटम आपके प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं, कहां जाएगा, आपके ओसीआई में जाएगा। कहां जाएगा, आपके ओसीआई में जाएगा, ठीक है। और इस अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का एक प्यारा सा नाम रखा गया है, इस अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का एक प्यारा सा नाम रखा गया है। गेन था ना, तो इसको हम प्यार से बोलेंगे रीवैल्यूएशन गेन। क्या बोलेंगे इसको प्यार से? रीवैल्यूएशन गेन बोलेंगे प्यार से। वापस से क्या बोलेंगे इसको? रीवैल्यूएशन गेन बोलेंगे, जो जाएगा ओसीआई के अंदर। I hope थोड़ा थोड़ा तुम्हारे छोटे से भेजे में जा रहा है। चलो एक काम करते हैं, थोड़ा आगे बढ़ते हैं सर इससे। सपोज मैं आपको एक और केस देता हूं, आप मुझे बताना। सपोज इसी लैंड के बारे में अगर हम बात करें तो 1997 तक कहानी बढ़ जाती है। 1997 में इस लैंड का क्या हुआ, इस लैंड की फेयर वैल्यू वापस से बढ़, बढ़ गई और कितनी हो गई, 20 लैक्स। अब my question is, अब my question is, आपको लैंड को रिकॉर्ड करना है, मतलब लैंड को रीवैल्यू करना है, क्योंकि आप फेयर वैल्यू पे रीवैल्यू कर रहे हो। अब आप एंट्री क्या मारोगे और कितने अमाउंट की मारोगे वो सब आप रिकॉर्ड करना खुद से, फिर मैं मारूंगा, फिर आप चेक करना। I am giving you 30 seconds, 30 second मैं आपको दे रहा हूं, आप इस चीज की एंट्री खुद मारोगे, ठीक है। इस चीज की एंट्री आप खुद मारोगे अभी, अभी के अभी। गिविंग यू 30 सेकेंड्स, फटाफट से जल्दी से करो, खुद एंट्री मारोगे किताब के अंदर। <coughs> लास्ट 15 सेकेंड्स, लास्ट 15 सेकेंड्स। क्या बात है Garima, very good, very good. Pannami Ekta very good, Arshad very good, Hetali very good, और Ritwik very good, Danesh very good, Yashwant बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो क्या समझ में आया हमको इससे? ये समझ में आया कि अभी सर इसकी एंट्री क्या रहेगी। देखो आपकी लैंड की वैल्यू पिछले साल 17 हो चुकी थी, अब 17 से बढ़कर 20 हो गई, तो और कितने से बढ़ी, 3 लाख से और बढ़ी। तो आप एंट्री क्या मारोगे, लैंड अकाउंट डेबिट, कितना, 3 लैक्स। अब क्योंकि ये भी अनरियलाइज्ड प्रॉफिट है तो इसको भी क्या नाम देंगे, रीवैल्यूएशन गेन नाम देंगे। और ये कहां जाएगा, क्योंकि ये अनरियलाइज्ड है और ये अपना IND AS परमिट भी करता है, तो ये जाएगा ओसीआई के अंदर, सिंपल।
तो ओसीआई का बेसिक बेसिक मतलब तुमको समझ आ रहा है क्या? आई होप तुमको समझ आ रहा है, ठीक है। चलो तो मैं वापस बता दूं ओसीआई का मतलब क्या था, कुछ आइटम्स जो इंडेक्स बताएगा वो आएंगे, और ओसीआई का बेसिक मोटिव अगर लेमैन टर्म में बताऊं तो शायद कुछ अनरियलाइज्ड गेन लॉस रिकॉर्ड करना है, लेकिन रियल में ऐसा नहीं है। तो ये सिर्फ हमारे अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हम ऐसा कहेंगे, रियल में ऐसा नहीं है, रियल में ये डेफिनेशन है इसका, बट हम सिर्फ कहने के लिए ऐसा कह देंगे, हमको समझे इसलिए कह देंगे, ठीक है। चलो अब है ना थोड़ी कहानी और लेकर जाता हूं, देखता हूं आपको कितना समझता है। तो अब अगर मैं आपसे ऐसा पूछूं कि ये सब गेन वगैरह रिकॉर्ड कर लिया, तो मोटा मोटी 1997 में आपके बुक्स में लैंड कौन से वैल्यू पे दिख रहा है, लैंड की कैरिंग अमाउंट क्या है, लैंड की कैरिंग अमाउंट क्या है, ये सब रिकॉर्ड करने का। तो आप बोलोगे सर पहले 10 लाख रुपया थी, फिर आपने 7 लाख से और इंक्रीज किया, अब 3 से और इंक्रीज किया, तो हमारी कैरिंग अमाउंट मतलब आपके बुक्स में कौन से वैल्यू पे है? तो सर हमारे बुक्स में तो अभी वो 20 लैक्स पे दिख रहा है, हमारे बुक्स में तो अभी वो 20 लैक्स पे दिख रहा है। एकदम करेक्ट आंसर है, कोई दिक्कत वाली बात आपको यहाँ नहीं है। आई होप यहाँ तक सबको क्लियर है क्या? यस और नो? यस, परफेक्ट है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाए क्या? चलो लेट्स प्रोसीड फर्दर। अब है ना मैं इस कहानी को थोड़ा सा एक साल और आगे लेकर जाता हूँ। 1998 आ गया, ठीक है। मैं बोलता हूँ मैंने लैंड सेल कर दी, कितने में सेल करी? 22 लैक्स में सेल कर दी। कितने में सेल कर दी? 22 लैक्स में मैंने इसको बेच ही दिया। तो मेरे को अभी सेल की एंट्री मारनी है, मैं क्या एंट्री मारूंगा? चलो आपको 30 सेकंड दे रहा हूँ, पहले आप खुद कोशिश करोगे फिर मैं एंट्री मारूंगा। टाइम स्टार्ट्स नाउ, जल्दी से करो। परफेक्ट आंसर ऋत्विक, बहुत बढ़िया। चलो ठीक है, सुनना। परफेक्ट आंसर सचिन, बहुत बढ़िया, ठीक है सुनना। बेचा तो कैश बैंक अकाउंट आ गया, पैसा आएगा ना, कितना? 22 लैक्स। मैंने क्या बताया, लैंड बाहर गया। कोई भी चीज जिंदगी में बाहर करोगे तो कौन से वैल्यू पे करोगे? एट कैरिंग अमाउंट 20 लैक्स। अब द क्वेश्चन इज, ये जो प्रॉफिट हुआ है क्या ये रियलाइज्ड प्रॉफिट है या अनरियलाइज्ड प्रॉफिट है? दैट इज माय क्वेश्चन. क्या ये रियलाइज्ड प्रॉफिट है या अनरियलाइज्ड प्रॉफिट है? ये हमारा रियलाइज्ड प्रॉफिट है। तो क्योंकि ये रियलाइज्ड प्रॉफिट है तो अब इसको आप ओसीआई में ट्रांसफर नहीं करोगे। अब क्योंकि आपका रियलाइज्ड प्रॉफिट है तो ये जाएगा आपके प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर 2 लाख रुपया।
तुम समझ पा रहे हो क्या? ये आपके प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा 2 लाख रुपए के नाम से। Perfect answer Pallavi, Dheeraj, Aishwarya, Komal, Puneet, Jageshwar, perfect answer. आप मेरे ख्याल से तुमको समझ आ रही है अभी चीजें, एकदम बढ़िया। तो वापस एक बार रिपीट कर दूं क्या किया। पैसा आ गया, लैंड को आपने कैरिंग ऑन पे बाहर किया। प्लीज 10 लैक्स मत लिखना इधर। देखो बेचने के पहले आपकी किताब में 20 पे तो आप ले आए थे ना लैंड को, 10 का था, फिर 7 से इंक्रीज किया, फिर 3 से इंक्रीज किया, 20 पे ले आए थे ना, तो अभी 20 पे बाहर करेंगे ना, जो वैल्यू आपकी किताब में है उस वैल्यू पे बाहर करना है बस। अभी क्योंकि रियलाइज्ड है, ये रियलाइज्ड गेन हो चुका है आपका, दिस इज रियलाइज्ड गेन। देखो वैसे मैंने बताया था ओसीआई का मतलब अनरियलाइज नहीं होता है, बट सम, समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखोगे तो सिंपल होता है बस। परफेक्ट, मजा आ गया। Is this clear to everyone क्या? Is this clear to everyone? Yes, ठीक है। तो अब मेरी बात ध्यान से सुनना, आपने ये कॉपी कर लिया रहेगा, ओके। अब आप यहाँ आओगे जहां मैंने आपको फॉर्मेट छोड़ा था, ठीक है। ये आपका जो प्रॉफिट आता है ना, ये आपका पीएनएल का प्रॉफिट है। जैसे ही आपका पीएनएल का प्रॉफिट आता है, ये आपका सेक्शन नंबर 1 हो गया, ऐसा समझ लो। फिर एक सेकंड सेक्शन आप क्रिएट करोगे, दैट इज ओसीआई, बराबर। ओसीआई का एक प्रॉफिट आता है, इसलिए मैंने वहां जगह छुड़वाई थी, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ओसीआई में अपना आ गया रीवैल्यूएशन गेन के नाम से कुछ आ गया, और ऐसे बहुत सारे आइटम्स आते हैं, ऐसे बहुत सारे आइटम्स आते हैं, ठीक है। तो अपने को क्लियर बाइफिकेशन समझ रहा है ना कि कोर प्रॉफिट कितना है और ये जो नॉन कोर प्रॉफिट है या अनलेस प्रॉफिट है वो कितना है, क्लियर समझ रहा है, ठीक है। अच्छा, अब एक लास्ट आइटम बनाने का तीसरा, which will be a combination of profit and loss plus OCI, और उसको प्यार से हम बोलेंगे टीसीआई, टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। क्या बोलेंगे इसको? टीसीआई। और टीसीआई क्या होता है? पीएनएल और ओसीआई का इंक आपका टोटल, बराबर। तो किसी साल में आपको मैं ऐसा बोल दूं कि सपोज आपका पीएनएल का प्रॉफिट आया 15 लाख रुपया और ओसीआई का प्रॉफिट आया 2 लाख रुपया, तो ये दोनों का टोटल कितना हो गया? 17 लाख रुपीस। तो 17 लाख आपका टीसीआई हो गया, एकदम सिंपल, बस बेसिक सी चीज है भाई, इतना ये समझना है आपको, ठीक है। तो अभी देखो, अगर मैं शेयर होल्डर हूं, मेरे को समझ रहा है टोटल प्रॉफिट कितना, इतना, अच्छा नॉन कोर कितना, नॉन कोर ये, कोर कितना, कोर ये, क्लियर समझ रहा है? क्लियर बाइफर्केशन दे दिया प्रॉफिट लॉस के अंदर, समझ रहे हो क्या तुम? इसका मतलब मैंने क्या कहा था, Ind AS is very progressive. तो इंड एएस ने तुमको लव मैरिज परमिट तो किया, लेकिन ऐसा लव मैरिज परमिट किया जहां तुम सोच समझ के लव मैरिज करो, और लव मैरिज का इंपैक्ट क्लियरली दिखना चाहिए भाई साहब, बताओ, है ना, बस ऐसा है।
आई होप सबको यहां तक क्लियर है क्या? तुम्हारे पास इससे ज्यादा कोई ज्ञान है ना तो फिलहाल मेरे को जरूरत नहीं है उसका। मुझे पता है तुम पहले पढ़ के आए रहेंगे तो क्वेरी रहेगा तुम्हारे पास, मेरे को उसका अभी जरूरत नहीं है, बराबर। जितना मैंने बताया उतना समझा क्या तुमको? अगर समझा तो वाई करके लिखो, अगर जितना समझा है उसमें कुछ क्वेरी है तो पूछ लो, जल्दी से मेरे को बता दो। जितना समझा है उतना समझ आया क्या, और जितना समय समझा है उसमें कुछ क्वेरी है तो यू कैन आस्क, जल्दी से पूछ लो। और तुमको कुछ कॉपी करना है तो ये कॉपी करना रहेगा तो ये कॉपी कर लो। यस परफेक्ट। और टेंशन मत लो, तुमको जितना भी पढ़ा रहा हूँ सब रिवाइज कराऊंगा लास्ट तक। तुमको तुम्हारे लेक्चर खत्म होने के बाद तुम्हारे माइंड में रहेगा आज क्या क्या पढ़ाया सर ने, एकदम तुमको मजा दिला दूंगा जिंदगी का, ठीक है। क्लियर है यहां तक? बहुत बढ़िया यार, वेरी गुड, ठीक है, चलो ठीक है। रीवैल्यूएशन गेन का सेल के बाद, अरे मुकुंद मैंने क्या बोला, जितना मैंने पढ़ा उसके आगे नहीं, उसके अंदर कुछ है तो पूछो। सर दस लाख वाला पीएनएल में वो मैं गरिमा मेरे को पता ही है, मुकुंद और गरिमा को शायद पहले पहले FR थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है ना, इसलिए ज्ञान ये डाउट आया, क्योंकि ये बात का डाउट है, अभी नहीं आना चाहिए ये चीज़, ठीक है, फिलहाल छोड़ दो। ओके बढ़ू आगे, मैं बढ़ू आगे, ठीक है। देखो मैं पता है एक साथ सब कुछ क्यों नहीं पढ़ा रहा हूँ, एक साथ सब पढ़ाऊंगा खिचड़ी पक जाएगी दिमाग के अंदर, कुछ नहीं समझेगा, स्टेप बाय स्टेप, हौले हौले, है ना। चलो ठीक है। अब मैं ना एक और चीज आपको बताना चाहता हूँ, रीवैल्यूएशन को रिवर्स कर दिया था तो सर, हाँ गलत है आकांक्षा, फिलहाल गलत है आपकी वो एंट्री, मैंने नहीं सिखाया तो नहीं करना। सर बेस बिल्डिंग का स्क्रीनशॉट लेना, देखो स्क्रीनशॉट क्या मैं पूरा पीरियड डालने वाला हूँ भाई, क्या स्क्रीनशॉट लेगा इसका तू। अच्छा, और लिखने पे फोकस करो, ओ लिखो तुम लोग, तुम लोग नहीं लिखोगे ना प्रॉब्लम है, जीरो हो जाएगा पूरा माथा, ध्यान रखना। चलो एक कंसेप्ट है जो वैसे तो मेरे को ये मानना चाहिए कि तुमको पता होगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं बता दूं एक बार, क्या कहते हो, बता दूं क्या? मतलब देखो दो तरीका, एक तो मान के चलो कि आईपीसीसी पढ़ के आए हो, एक ये मान ले कि रिपीट कर दो सर क्या जाएगा आपका, है ना, तुम्हारा क्या जाएगा, दो बार बता दो सर, तो क्या बोलते हो, रिपीट कर दो एक बार, बता दो एक बार वो कंसेप्ट के बारे में। चलो बता देता हूँ, तुम इतना फोर्स करो तो बता देता हूँ। देखो तुमने फोर्स कर बता रहा हूँ, हाँ? बताओ मोदी जी, बताते हैं मोदी जी, सुनो, बता दो, बता दो सर, बता दो, आ जाओ। अब सुनना, मैंने क्या कहा कि आपके statement of profit and loss के दो हिस्से होते हैं, ठीक है, आप लिखना मेरे साथ साथ, ओके। आपके statement of profit and loss के दो हिस्से होते हैं, एक होता है प्रॉफिट एंड लॉस, एक होता है ओसीआई, और दोनों मिला के क्या बनता है, टीसीआई। टीसीआई का मतलब टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। आप इतना कह रहे हो तो बता ही दो सर, चलो बता देते हैं। टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, ठीक है, बताइए प्लीज बताइए। अच्छा प्लीज बोला है, ठीक है। <coughs> टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, ओके। चलो अब है ना, सपोज ये 1996 का ईयर है, पता है अपन ने कुछ एंट्रीज मारी ये वाले एग्जांपल में, केस टू में 1996 में, है ना। अपन कुछ अज्यूम करते हैं, लेट्स से साल है 1996, ठीक है। सबसे पहले क्या बनता है आपका, प्रॉफिट एंड लॉस बनता है। तो ऐसा समझ लो प्रॉफिट एंड लॉस में दो चीजें आती है, एक आता है रेवेन्यू, एक आता है एक्सपेंसेस। मैं शॉर्टकट बना रहा हूं। तो सपोज आप, मैं एग्जांपल अज्यूम कर रहा हूं कि आपने 100 लाख का रेवेन्यू कमाया और मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आपने इसमें एक्सपेंसेस कितने इंकर किए, 70 लाख के। ये मैंने अज्यूम किया, तुम बोलोगे कहां से आया फिगर्स, मैंने अज्यूम किया ये चीज। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि मेरा इनकम कितना है, इनकम, नेट इनकम, नेट जो मेरा प्रॉफिट एंड लॉस का कोर इनकम है, तो आप क्या बोलते हैं सर कि सर आपकी कोर इनकम 30 लाख रुपीस है, ठीक है। अब इसी साल में अगर मैं आपसे कहूं कि मेरे ओसीआई में कोई प्रॉफिट है, कहां से आया सर, मैं बोलता हूं कुछ रीवैल्यूएशन गेन है। कैसे, मैं बोलूं रिफर एग्जांपल, अपने को कितना गेन आया था 1996 में, देख के बताओ। ये पूरा एग्जांपल आपके सामने, 1996 में ओसीआई में कितना प्रॉफिट दिख रहा है ये बताओ। मैं ये एग्जांपल यूज कर रहा हूं। 1996 में ओसीआई में कितना प्रॉफिट दिख रहा है ये बताओ, जल्दी से मेरे को बताओ, टाइम नहीं है मेरे पास, फटाफट से बताओ मेरे को, वेट कर रहा हूं मैं, फटाफट से बताओ। कैलाश ने मेरे को एकदम एकदम करेक्ट आंसर कर दिया, बाकी बाकी लोग सो गए क्या? परफेक्ट आंसर कोमल, गरिमा, हेताली, एकदम करेक्ट, बहुत बढ़िया। तो मैं बोलता हूं मेरे को दिख रहा है ना इधर 1996 में ओसीआई में 7 लाख रुपया, ठीक है। तो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं कि मेरे ओसीआई में कितना है, 7 लाख रुपीस। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि ये प्रॉफिट एंड लॉस मिल गया, ये ओसीआई मिल गया, तो मेरा टीसीआई कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे पीएनएल प्लस ओसीआई मिला के सर 37 लैक्स, ठीक है, ये हो गया। अब आपको एक चीज बता दूं, आप जितना भी प्रॉफिट कमाते हो ना करंट ईयर में, ये जितना भी प्रॉफिट लॉस में प्रॉफिट दिख रहा है वो अल्टीमेटली जाकर अक्यूमुलेट होता है आपके रिजर्व सरप्लस में। ये जितना भी प्रॉफिट आप कमाते हो ना करंट ईयर में, वो अल्टीमेटली जाके अक्यूमुलेट होता है आपके रिजर्व सरप्लस में। इंड एएस में रिजर्व सरप्लस को प्यार से क्या नाम दिया गया है? इंड एएस के अंदर रिजर्व सरप्लस को प्यार से क्या नाम दिया गया है? बताया था मैंने आपको, सोच समझ के जल्दी से मेरे को बताओ। वेटिंग फॉर योर आंसर। आ हा हा कैलाश क्या बात है, मजा आ गया एकदम ही, एकदम करेक्ट आंसर। इंड एएस के अंदर आपने इसको प्यार से क्या नाम दिया हुआ है, इसको अदर इक्विटी के नाम से पहचाना जाएगा ये चीज। हाँ क्या बात है, अदर इक्विटी बोलते हैं ना, याद है, याद है बताया था अदर इक्विटी नाम कर, हाँ वैसा, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि अल्टीमेटली जो भी आप प्रॉफिट एंड लॉस में प्रॉफिट कमाते हो वो आपके बैलेंस शीट के अदर इक्विटी में जाके होता है एक्यूमुलेट। जो प्रॉफिट एंड लॉस का प्रॉफिट है वो पता है जाके कहां एक्यूमुलेट होता है, वो जाके जमा होता है रिटेन्ड अर्निंग्स के अंदर।
रिटेन्ड अर्निंग्स के अंदर थर्टी लैक्स। अब देखो अगर मैं ये दोनों प्रॉफिट को एक ही हेडिंग में क्यूमुलेट करूंगा तो समझ में नहीं आएगा ना कौन सा रियलाइज्ड है कौन सा अनरियलाइज्ड है। वापस से रिपीट कर रहा हूं, अगर मैं ये दोनों प्रॉफिट को एक ही हेडिंग में इंक्लूड करूंगा तो समझ में नहीं आएगा ना कौन सा रियलाइज्ड है कौन सा अनरियलाइज्ड है। तो जैसे हमने प्रॉफिट एंड लॉस के प्रॉफिट को रिटेन्ड अर्निंग्स में इंक्लूड करा, वैसे ये जो हमारा प्रॉफिट है ना रीवैल्यूएशन गेन का, उसके लिए एक अलग से हेडिंग बनती है, उसको हम बोलते हैं रीवैल्यूएशन सरप्लस सेवन लैक्स। तो मैं बोलूं आप अदर इक्विटी देख के भी समझ रहा है कि ये रियलाइज वाला थर्टी लैक्स है, अनरियलाइज वाला ये कितना है सेवन लैक्स है, ऐसा समझे क्या? ठीक है, ये नाइनटीन नाइंटी सिक्स का हो गया, जो प्रॉफिट कमाया अदर इक्विटी में एक्यूमुलेट कर लिया। अब एक बात ध्यान रखना, जो अपना प्रॉफिट एंड लॉस बनता है ये बनता है फॉर द ईयर एंडेड, और जो अपनी बैलेंस शीट बनती है, बैलेंस शीट बनती है एज ऑन डेट। अब सर इसका क्या इंप्लीकेशन है समझाता हूं, अगले साल की तरफ बढ़ते हैं। पहले ये नाइनटीन नाइंटी सिक्स था, अब मैं आऊंगा टुवर्ड्स नाइनटीन नाइंटी सेवन, ठीक है। तो मैं आ जाता हूं नाइनटीन नाइंटी सेवन में। ये है मेरा statement of profit and loss. मैं बता दूं ये बनता है फॉर द ईयर, ठीक है। चलो मैं अज्यूम करता हूं कि पहले बनाऊंगा प्रॉफिट एंड लॉस, इसमें लिख दूंगा रेवेन्यू। मैं अज्यूम कर रहा हूं कि मैंने रेवेन्यू कमाया एट्टी लैक्स का और खर्चे मैंने इंकर किए सिक्सटी लैक्स के, ये मैंने अज्यूम किया, ये मेरा अज्यूम है, अज्यूम। तो मेरा कोर प्रॉफिट कितना है, पीएनएल का कोर प्रॉफिट, नेट इनकम बोलते तो इनकम पीएनएल वाली कितनी हो गई ट्वेंटी लैक्स। अच्छा, अब नाइनटीन नाइंटी सेवन में क्या मेरे ओसीआई में कुछ था क्या? नाइनटीन नाइंटी सेवन में क्या मेरे ओसीआई में कुछ था क्या? देखते हैं ऊपर आके अपन। सर नाइनटीन नाइंटी सेवन में कुछ दिख रहा है क्या ओसीआई के अंदर? नाइनटीन नाइंटी सेवन में हाँ सर दिख रहा है तीन लाख रुपया। अब हम क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस सिर्फ फॉर द ईयर बनाते हैं तो पुराना क्या था वो सब नहीं देखते हैं, सिर्फ करंट ईयर में क्या हुआ है वो देखते हैं। तो हमको दिख रहा है हाँ सर तीन लाख रुपया था, ठीक है। तो मेरा टीसीआई कितना हो गया, टीसीआई, टीसीआई मेरा हो गया ट्वेंटी थ्री लाख रुपीज, ये हमको समझ गया। अच्छा, अब ये जो भी आप प्रॉफिट कमाते हो ये जाके किधर जमा होता है? ये जो भी प्रॉफिट कमाया वो जमा होता है अदर इक्विटी के अंदर। ये भी सर आपने बताया था, हाँ सर बताया था आपने, ठीक है। <coughs> अब मेरा अदर इक्विटी देखना, अदर इक्विटी आपके बैलेंस शीट का आइटम होता है और बैलेंस शीट बनता है as on date. What is the meaning of as on date? जब आप अदर इक्विटी बनाओगे ना तो उसमें सबसे पहले आप लिखोगे रिटेन्ड अर्निंग्स, तो when you will add retained earnings, तो आप सिर्फ 20 नहीं लिखोगे, आप सिर्फ 20 नहीं लिखोगे, क्योंकि ये एज ऑन डेट है, ये एज ऑन डेट है। तो अब मैं आपसे पूछता हूं, मेरे इस साल के एज ऑन डेट में रिटेन्ड अर्निंग्स कितना दिखेगा, कितना दिखेगा? तो चलो कोशिश करो कोई, रिटेन्ड अर्निंग्स में एज ऑन डेट में कितना दिखेगा? देखता हूं कौन सबसे पहले आंसर करता है। Perfect answer Radha, it will be 30 plus 20। कैसे? मैं बोलूंगा क्योंकि ये एज ऑन डेट है तो पहले बताऊंगा ओपनिंग कितना था। तो ओपनिंग पिछले साल में कितना था? 30 लैक्स, 30 लैक्स। फिर आपने करंट ईयर में कितना कमाया, during the year, during the year आपने कितना कमाया, तो आपने ड्यूरिंग द ईयर कितना कमाया, 20 लैक्स। तो टोटल कितना हो गया आपका, 50 lakhs. Same will be the case with revaluation surplus. आपका ओपनिंग कितना था, ओपनिंग देखूंगा ऊपर से, इट वाज 7 लैक्स प्लस आप बोलोगे ड्यूरिंग द ईयर कितना आ गया, 3 लैक्स। तो कितना आएगा टोटल, 10 लैक्स। तुम समझ रहे हो क्या एज ऑन डेट का और फॉर द ईयर का फर्क कितना होता है? ये फर्क है उसका, क्योंकि profit loss for the year है तो इसमें से करंट ईयर का आएगा। बैलेंस शीट क्योंकि एज ऑन डेट है तो यहां अपन टिल डेट का लिखेंगे, till date, as on date यहां तक लिखेंगे अपन। समझ में आया क्या? मगज में आया क्या? मैं तेरे बाद में आया क्या? चिल्लाने से बनते गाने क्या, चिल्लाने से बनते शाने क्या, गेड़े चाले करके पब्लिक को बना रही है, पब्लिक पे अंधे या काने क्या? समझ रहे क्या तुमको? समझ रहा है कि नहीं तुमको? पक्का समझाना ये चीज मैंने क्या समझा है? यस और नो फटाफट बताओ ना मेरे को, यस और नो जल्दी से बताओ मेरे को। अच्छा अच्छा अच्छा, देखो ये चीज है ना आपके इंटर में थी, ये चीज तो इलेवेंथ ट्वेल्थ के अंदर भी थी कि जब पार्टनर्स प्रॉफिट कमाते तो वो जाके जमा कैपिटल के अंदर होता है। याद में आया क्या? चलो ठीक है, यस, टेंशन मत लो, रिवाइज पूरा कराऊंगा, बेसिक बेसिक चीजों पे फोकस करने का सोचो, ठीक है। अब है ना ये, ये मुझे समझाना था इतना कि भाई ये फॉर द ईयर होता है तो इसमें से करंट का दिखेगा और ये एज ऑन डेट होता है तो बात का दिखेगा। अच्छा अब है ना एक सवाल किसी ने मुझे पूछा था कि सर 1998 में जब आपने ये लैंड बेच दी तो आपने चलो गेन तो 2 लाख का बुक कर लिया, सर ये जो पुराना गेन पड़ा है इसका क्या होगा? एक सवाल आता है ना, जैसे आपने जब 1998 में बेच दिया तो इसका फ्यूचर में क्या होगा, उसका बात तो आपने किया ही नहीं। तो है ना मैं एक चीज बताना चाहूंगा, इसका फ्यूचर में क्या होगा? When you sell the land, जब आप लैंड बेच दोगे तब क्या होगा इसका? सस्पेंस हो गया ये तो। We will discuss in Ind AS 16। मतलब ये आपके मैंने सस्पेंस बना के छोड़ दिया, क्या होगा कैसे होगा मेरे को नहीं पता, 16 में बात करूंगा, सारी बातें आज कर लूंगा तो फ्यूचर में क्या पढ़ाऊंगा, समझ रहे हो कि नहीं तुम? अरे यस और नो, अरे यस और नो, अरे dashing to the snow with the one of the day over the hill we go, ला ले लो बदे वदा वदे वे वे नी वे। मैं तुमसे स-, स-, जवाब पूछा क्या तुमसे? होशियारी क्या मार रहे हो रे, इतना तुमको इतना आता तो क्यों लिया बैच? होशियार देखो होशियारी मार रहे हैं। हाँ सर, रिटेल पूछा किसी ने, पूछा किसी ने? <laughs> चलो ठीक है, एनीवेज। <coughs> ऐसे मेरी, मैं अपने साक्षात मेरी वाइफ से सीखा है मैंने। मेरी वाइफ मेरे को पूछते खाने में क्या खाएगा, तो मैं बोलता ये खाएगा, तो बोल बनाती वही है जो उसका मन है, पूछती है, मैं भी तुमको पूछ रहा था लेकिन डिस्कस किया नहीं, बोलूंगा वही जो मेरा मन है। ये मैंने श्री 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 मेरी वाइफ से सीखा है, है ना? <laughs> चलो हाँ समझ गए ना तुम, ठीक है। श्री ऐसे ही देखो, कान पकड़ के देखो, किसी बड़े आदमी का नाम लेगा तो कान पकड़ के, मतलब ऐसे श्री श्री श्री, ठीक है। चलो प्यारी समझ गई तुम, क्या रे टाइम पास। हम्म, चलो ठीक है। अच्छा एक और चीज, ये अब मैंने बता दिया, मैंने आपको फॉर्मेट सिखा दिया। ये ओसीआई के भी ना दो बाइफर्केशन होते हैं, आप सिर्फ लिख के रख लो। ये ओसीआई के भी दो बाइफर्केशन होता है, एक होता है ओसीआई आर, एक होता है ओसीआई एनआर। अभी सर ये क्या है, ये तो बताया नहीं आपने। इंड एएस 16 में बात करेंगे, इंड एएस 16 में डिस्कस करेंगे इन डिटेल। लॉस हुआ तो क्या होगा, ये हुआ तो क्या होगा, वो हुआ तो, वो सब डिटेल में बात करेंगे वहाँ। मेरे को आपको सिर्फ एक बैकग्राउंड देना था कि ये ओसीआई नामक एक चीज होती है, मेरे को सिर्फ इतना बताना था और मुझे कुछ नहीं बताना था। तो आपको इतना भी समझ गया ना कि ओसीआई नामक एक चीज होती है, मेरा काम हो गया। और पीएनएल और ओसीआई का टोटल होता है टीसीआई, इतना समझ गया मेरा काम हो गया। अच्छा आपको अगर इतना समझ गया ना कि ये अदर इक्विटी में बैलेंस किधर से आ रहा है, टिल डेट आ रहा है, मेरा काम हो गया। बाकी आपको और कुछ भी चिंता करने का जरूरत नहीं है। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है क्या?
ठीक है, चलो परफेक्ट, बहुत ही मज़ा आ गया आज। मैं एक बार आपको नोट्स में दिखा दूं, एक बार आपको किताब में दिखा दूं पीएनएल का फॉर्मेट कैसा दिया हुआ है वो देख लेते हैं, और उसके बाद अपन आज जितना भी पढ़ा पूरा रिवाइज कर लेते हैं, फिर आज की जय राम जी की कर देते हैं। ठीक है, चलो एक बार आपको नोट्स में दिखा देता हूँ फटाफट से। देखो बैलेंस शीट का मैंने आपको आइडिया दिया था, और चिंता मत करो, जो पढ़ा है ना आपको पूरा रिवाइज कराऊंगा मैं, एकदम शांति से प्यार से रिवाइज कराऊंगा आज लेक्चर के एंड पे। लेक्चर के एंड पे आप पक्का बोलोगे, वो बोलता है राहुल गांधी, मजा आया, मजा आया, है ना ऐसा। चलो ठीक है, तो मैंने आपको बताया था कि there is something known as statement of change in equity. उसके बाद आपका आ गया प्रॉफिट एंड लॉस। अब देखो प्यार से, उसमें पहले revenue from operation, other income, total income आ गई, फिर एक्सपेंसेस में बहुत सारे हेड एक्सपेंसेस आ गए, फिर आपको मिलेगा प्रॉफिट लॉस। अब उसमें ये भी है before exceptional items and taxes, फिर एक्सेप्शनल माइनस करेंगे तो मिलेगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स, फिर टैक्स माइनस करेंगे तो मिलेगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। अब कंटिन्यूइंग का अलग दिखाएंगे, डिसकंटिन्यूइंग का अलग से दिखाएंगे, वो सब अपन पढ़ेंगे आगे, चिंता मत करो। मेन ये देखो आपको मिला प्रॉफिट लॉस, फिर आएगा आपका ओसीआई। अब ओसीआई में दो तीन चीजें लिखी हुई है, ये ओसीआई में दो तीन चीजें लिखी हुई है, अपने को नहीं आता, अपने को सिर्फ पता है कि ओसीआई करके कुछ होता है, बराबर। ये क्या होता है, ये अपना पेंडिंग है, पी मतलब पेंडिंग, ये नहीं आता अपने को। दोनों का टोटल को हम बोलते हैं टीसीआई, बराबर। ये profit and loss plus OCI का टोटल टीसीआई हो गया, इतना समझता है। अच्छा, अब ओसीआई में कौन से कौन से आइटम्स आएंगे, ओसीआई में कौन से कौन से आइटम्स आएंगे, मैंने बताया था ना इंडेक्स डिफाइन करेगा, वो उसने डिफाइन किया हुआ है सारे आइटम्स, बराबर। रट्टा मत मारना, we will discuss in respective Ind AS. तो ओसीआई में which all items are included in OCI given below, ये जो दिया ना वो यही है, will discuss in respective Ind AS, we will discuss in respect, ये लिख के रख लो प्लीज, किताब है नहीं है तो नोटबुक में लिख के रख लो। ये सब लिस्ट दिया हुआ है क्या क्या आता है। देखो एक चीज अपने को समझती है, उसे एक आइटम तो समझ गया अपने को, ठीक है। अच्छा मैंने क्या बताया था, ये लिख लो फिर बताता हूँ। Which all items are included in OCI given below, we will discuss in respective Ind AS. वो बात कर लेंगे जब इंडेक्स पढ़ेंगे तब समझ लेंगे, ठीक है। अच्छा ये ओसीआई का जो भी आइटम है अल्टीमेटली जाके अदर इक्विटी में जमा होता है ना, देखो आपको दिखाता हूँ अदर इक्विटी में एक और आइटम, अदर इक्विटी, अदर इक्विटी, ये देखो, ये अपना अदर इक्विटी का स्टेटमेंट है, देखा था तो आपने, ये अदर इक्विटी का स्टेटमेंट है। इसमें देखो अदर इक्विटी के स्टेटमेंट में ये नाम सरप्लस वहां जमा होता है ये। और मैं ये देखो, अब ये फॉर्मेट कितना डिफिकल्ट लग रहा था, मैंने कितना बेटर वे में समझाया कि अदर इक्विटी में जाएगा, एक अलग से हेडिंग निकाल के दिखा दिया आपको, ओपनिंग और क्लोजिंग कर दिया, ओपनिंग और ड्यूरिंग द ईयर करके क्लोजिंग दिखा दिया, वो ईजी पड़ता अपने को समझने में। इसलिए बोला चिंता मत करो, सब समझ जाएगा तुमको, ठीक है। ये प्रॉफिट एंड लॉस का आपको थोड़ा बहुत फॉर्मेट समझा होगा, ठीक है, बस। बाकी तो राउंडिंग ऑफ कैस किसी कंपनी के टर्नओवर को लेकर राउंड ऑफ का आपको थोड़ा बहुत दिया हुआ है कि अगर आपका टर्नओवर इतना है तो आप राउंड ऑफ कर सकते हो, इतना है तो इतना राउंड ऑफ कर सकते हो, वो ठीक है, इतना क्रिटिकल नहीं है वो, ठीक है। तो ये अपने स्केड्यूल थ्री के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है उसकी मैंने थोड़ी बात करी, ओसीआई नामक चीज होती है उसकी थोड़ी बात करी, और थोड़ा आपको ज्ञान वगैरह दिया। जो भी मैंने आज पढ़ाया तुम्हारे भेजे में गया क्या? ऑफकोर्स अभी है ना सारी चीजें थोड़ी है ना स्कैटर्ड होगी, वो उसको मैं ग्रुप करने के लिए पूरा रिवीजन करवा दूंगा, अब भी करवाऊंगा, लेकिन रिवीजन कराने के पहले ये बताओ जो मैंने बोला समझ में आया क्या, मगज में आया क्या, जल्दी से बताओ फटाफट से। और है ना अपना एक पेटेंट है, जैसे ही अपन कोई चीज खत्म करते हैं ना, जैसे अपना रोड मैप और स्केड्यूल थ्री खत्म हो गया, तो हम बोलेंगे सर से मुरी चुनरी जाए सरक सरक सरक, अपना फेवरेट गाना है वो भाई वो। और तुमने सुना ढाई शाम रोक नहीं रोक नहीं रोक नहीं, ढाई शाम रोक नहीं और तकमक सर से मुरी चुनरी जाए सरक सरक सरक। तो अभी अपन रिवीजन कंप्लीट करेंगे, फिर अपन ये करेंगे सरक सरक सरक, मजा आएगा एकदम ही। हर इंडेक्स के खत्म होने पे सरक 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 किया जाएगा भाई साहब, है ना।
आला साफ समझ आ रहा है वहाँ, साफ समझ आ रहा है, जादू साफ समझ रहा है,
है ना इतने का चल
आला वहाँ साफ दिखाई दे रहा है, साफ समझ आ रहा है वहाँ।
आ रहे कि ना तुमको समझ? हाँ सब कुछ समझ में आ गया सर, मजा आ गया, क्या बात है। चलो ठीक है, कर डाले क्या रिवीजन, खात्मा कर दे क्या इसका? अरे बुलाओ क्या शेरा को, कितने प्रतिशत? चलो आओ,
आला साफ समझ आ रहा है।
चलो ठीक है आओ। So we are starting the revision in three two one and go. सबसे पहले आज आपने किस सब्जेक्ट के बारे में बात करना शुरू किया? financialreporting के बारे में। एक बात बता दूं, भरोसा रखना तुम्हारे भाई के ऊपर और डेली रिवीजन करना है, ठीक है। चलो टॉपिक्स का बात किया, दो पार्ट में बांटा, 50% 50%, थोड़ा बहुत बात किया, न्यू सिलेबस का बात किया, वो सब ठीक है, काम की बातें करते हैं। सबसे पहले आपने बात करना शुरू किया इंट्रोडक्शन टू इंड एएस के बारे में। इंट्रोडक्शन टू इंड एएस के अंदर हमने बोला इंड एएस कहां से आया? आईएफआरएस से आया, बराबर। आईएफआरएस उठाया नहीं, कन्वर्ज किया, आईएफआरएस कन्वर्ज बोलते हैं इंड एएस, इसलिए थोड़े से डिफरेंस हो सकते हैं, ठीक है। अब आईएफआरएस की जो नंबरिंग है वही हमने अडॉप्ट करी। आईएफआरएस दो चीज कंप्राइज करता है, आईएएस और आईएफआरएस। आईएएस को हमने जैसे 127 तो इंड एएस 127, आईएफआरएस जो है 1 2 3, तो हमने बोला 101, 102, 103, बराबर, ठीक है। ये हो गया इंट्रोडक्शन। अब मैंने क्या बताया, 95% सेम है, तो कुछ ना कुछ तो डिफरेंसेस है, उस डिफरेंस को हम प्यार से बोलते हैं कार्विन्स एंड कार्व आउट्स, बराबर। अब जब हम कार्विन्स कार्व आउट्स की बात करते हैं तो एक चीज हटाई थी मैंने आपको, याद ऐसे कर लेना कि अगर इंड एएस कुछ और बोलता है, आईएफआरएस कुछ और, सॉरी इंड एएस कुछ और बोल रहा है, आईएफआरएस कुछ और बोल रहा है, तो ये कार्व आउट, बाकी सारे कार्व इन। और कार्व इन में क्या क्या आता है, अगर टर्म का नाम अलग है तो कार्व इन, अगर दो ऑप्शन आईएफआरएस में एक ऑप्शन इंड एएस में कार्व इन, अगर आईएफआरएस चुप है, चुप भी साइलेंट और इंड एएस कुछ बोलता है तो कार्व इन, बराबर, क्या ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद हमने देखा था एप्लीकेबिलिटी ऑफ इंड एएस, कंपनीज वाले केस में ऐसे याद रखो 15 16 17 वॉलेंटरी, 15 से मैंडेटरी में दो फेज, फेज 1 फेज 2। 16 से कौन आएगा, लिस्टेड हो या अनलिस्टेड जिसका नेटवर्थ 500 के ऊपर, ग्रेटर देन इक्वल टू 500। फेज 2 में कौन आएगा, सारे लिस्टेड, ऑल लिस्टेड, नेटवर्थ मत चेक करना यहां फेज 2 में। दूसरा unlisted having net worth greater equal to 250 crore, बराबर। फिर एक ज्ञान के पात्र हैं, एक बार रीड कर लेना। उसके आगे बैंकिंग और इंश्योरेंस के लिए अभी तक चुप्पी बनाई रखी है, कब तक आएगा पता नहीं। और एनबीएफसी वाले केस में दो phase, phase 1 phase 2, phase 1 18 से, फेज 2 19 से, फेज और इन तीनों इनके केस में वॉलंटियर ऑप्शन अलाउड नहीं है, मैंडेटरी होएगा तभी। फेज 1 में कब आने का, सेम लिस्टेड अनलिस्टेड 500 के ऊपर ग्रेटर देन इक्वल टू 500। फेज 2 में कब आएंगे, ऑल लिस्टेड या फिर अनलिस्टेड जिसका नेटवर्थ ऊपर है 250 के या इक्वल टू 250, बराबर। बस ये रोड मैप हो गया। फिर हम आए थे स्केड्यूल 3 के ऊपर, ठीक है। स्केड्यूल 3 में हमने सबसे पहले डिस्कस करना शुरू किया बैलेंस शीट के अंदर। अब मैं पूछूंगा जवाब देने का, हमारे मन के अंदर जवाब देने का कि बैलेंस शीट में एज पर इंड एएस पहले क्या लिखूं, असेट लिखूं या इक्विटी लिखूं। तो हमको मालूम है सर यहां तो पहले आता है असेट, बराबर। असेट में आता है दो, करंट नॉन करंट। फिर आता है इक्विटी एंड लाइबिलिटी, इक्विटी में दो, इक्विटी कैपिटल और अदर इक्विटी, और लाइबिलिटी में दो, करंट नॉन करंट। अब बाकी सब आइटम का बनेगा नोट्स टू अकाउंट्स और डिस्कशन होगा रिस्पेक्टिव इंडेक्स के अंदर, लेकिन इक्विटी का बनेगा बड़ा बड़ा स्टेटमेंट जिसको हम प्यार से बोलते हैं statement of changes in equity, बराबर क्या, ठीक है। उसके बाद हमने डिस्कस करना शुरू किया प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में। प्रॉफिट एंड लॉस के दो हिस्से कर दिए हमने, एक पीएनएल एक ओसीआई। सिर्फ समझने के लिए रखो कि पीएनएल मतलब कोर प्रॉफिट और ओसीआई मतलब नॉन कोर आइटम्स या अनरियलाइज्ड प्रॉफिट। बट इस दुनिया के क्या सारे अनरियलाइज्ड चीजें ओसीआई में आएगी क्या? नहीं। कौन सी कौन सी अनरियलाइज्ड चीजें आएगी वो इंडेक्स करेगा डिफाइन, बराबर। इतना आपको ध्यान रखना है। तो कुछ आइटम्स ओसीआई में आएंगे जो इंडेक्स ने डिफाइन करके रखे, वो रिस्पेक्टिव इंडेक्स के अंदर हम पढ़ेंगे, बाकी फॉर्मेट सेम है। और पीएनएल और ओसीआई का कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं टीसीआई, टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। ये बेस बिल्ड करने के लिए हमने एग्जांपल देखा कि एएस बोलता था कॉस्ट मॉडल, तो सारा प्रॉफिट एक साथ रिकॉर्ड हो रहा था, यही गलत हो रहा था। तो इंडेक्स आगे क्या बोलता है, इंडेक्स बोलता है कि आप चाहो तो कॉस्ट पे रख सकते हो या फिर आप चाहो तो फेयर वैल्यू पे भी रख सकते हो, बराबर क्या। <coughs> और यहां हमने समझा कि जब जब आप हर साल फेयर वैल्यू पे लेकर आओगे तो जो भी गेन है वो गेन जाएगा हमारा ओसीआई के अंदर, ठीक है। और बाद में जब बेचोगे तो बेचने पे जो रियलाइज गेन हुआ वो प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा, ये हमने सीखा। अच्छा सर, ये सेल वाले दिन पे पुराने ओसीआई वाला आइटम का क्या होगा, वो हमने इंड एएस 16 में डिस्कस करेंगे, मैंने आपको नीचे लिखा दिया, ठीक है। इसके अलावा मैंने आपको एक और कंसेप्ट समझाया कि जब भी, भी आप पीएनएल बनाओगे तो वो बनता है फॉर द ईयर, तो इसका जो भी आइटम दिख रहा है वो सिर्फ उस साल का दिख रहा है, लेकिन ये जितना भी प्रॉफिट कमाया वो जाके अक्यूमुलेट होता है अदर इक्विटी के अंदर, और अदर इक्विटी आपका होता है एज ऑन डेट। तो सपोज आपके जिंदगी का पहला साल था तो आपने जितना भी पीएनएल का प्रॉफिट कमाया वो गया रिटेन्ड अर्निंग्स के अंदर, जितना भी ओसीआई का प्रॉफिट कमाया वो गया सरप्लस के हेड के अंदर। अलग अलग हेड इसलिए ताकि मालूम पड़ सके ये ओसीआई वाला ये पीएनएल वाला है, बराबर। जब नेक्स्ट ईयर सेम चीज बनाई तो पीएनएल में सिर्फ उस साल का ही दिखा, लेकिन ओसीआई में टिल डेट का दिखेगा, मतलब रिटेन्ड अर्निंग्स में पहले आप ओपनिंग में दिखाओगे फिर करंट ईयर का ऐड करोगे। बस इतना हमको समझा, ठीक है, इतना हमने पढ़ने का कोशिश किया। ये जो ओसीआई वाले अदर इक्विटी का बाद में क्या होगा वो हम इंड एएस 60 में डिस्कस करेंगे। एक और चीज मैंने बताई, ओसीआई के भी दो कैटेगरी है, ओसीआई आर, ओसीआई एनआर, उसका क्या होगा वो 60 में डिस्कस करेंगे, हमको अभी पता नहीं है। इसी के साथ हमारा धमाकेदार रिवीजन हो जाता है खत्म। अब फटाफट से मेरे को बता दो आज के लेक्चर में तुमको मजा आया कि नहीं आया, और जो यूट्यूब पे डेमो देख रहे हैं इनकेस, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में छोड़ के बताना आपको समझ में आया कि नहीं आया, है ना। जल्दी से मेरे को बताओ यस और नो, फटाफट से यस, एक वाई करके लिख दो, है ना, या जो भी मुझे देखो, मुझे भी आप दिख नहीं रहे हो मुझे, तो आपका फेस नहीं दिख रहा है, तो आपके कमेंट से मुझे मालूम पड़ेगा कि आपको समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। जल्दी से बताओ। मजा आ गया, ऐश्वर्या कहती है मजा आ गया, यशवंत कहते हैं 101% समझ में आया, गरिमा कहती है यस सर, ओके, विपुल कहता है यस सर मजा आ गया, पवन कहता है मजा आ गया, कोमल कहती है यस सर, दास जी कहते हैं यस। उसके अलावा, अ, मलकान चिनल से मजा आ गया, यस सर मजा आ गया फुल। देखो तुमको मजा तो आएगा, तुमको बैच में बोर तो ना दूँगा नहीं मैं तुमको। अभी तो अपना रिलेशनशिप बना, अभी तो आइस ब्रेकिंग हुआ है, एक बार कंफर्टेबल हो गया फिर तो मजा ही मजा है भाई। और ऐसा नहीं किसी मजा है, मेन कंटेंट है, कंटेंट करते करते मजे में कर जाएँगे, मालूम भी नहीं पड़ेगा FR हो गया, मालूम भी नहीं पड़ेगा FR में पूरा आता है, तो टेंशन मत लेना, FR बहुत सिंपल स्कोरिंग है, ठीक है। फैंटास्टिक लेक्चर, मौज कर दी सर, क्या बात है, ठीक है, मजा आ गया, क्या बात है, तूफान, क्या बात है, okay, thank you so much sir everyone. अब आप सब मेरे से एक प्रॉमिस करोगे, आज आपने ज्यादा कंटेंट नहीं पढ़ा है, आज का कंटेंट रिवाइज करने में इट विल हार्डली टेक 15 से 20 मिनट्स। आज अपन ने एक टॉपिक कंप्लीट कर लिया, अगर आप इंडेक्स देखोगे तो एक टॉपिक है अपना पहला topic which is road map, road map and schedule 3, ये कंप्लीट हो चुका है अपना। आज का टॉपिक कल आने के पहले क्या करके आओगे तुम खुद ही बताओ, क्या करोगे कल आने के पहले? <coughs> मौज कर दी सर, बताओ फटाफट से क्या करके आओगे। यूट्यूब पे आकाश कंदोई के नाम का चैनल रहेगा, वहां डेमो रहेगा, और भंवर बुराना सर के नाम का चैनल रहेगा, वहां भी डेमो जाएगा, ठीक है। फटाफट से बताओ क्या करके आओगे कल आने के पहले।
क्या करके आओगे? और हाँ, revision will be completed today, perfect answer. अगर कल रिवाइज किए बिना क्लास में घुसे, क्लास से भगा दूंगा सीधा। आ मत जाना रिवाइज किए बिना कल, करना ही करना है। अभी लेक्चर के बाद तुरंत कर लो, कल सुबह मेरे को नहीं पता, तुम कल पांच बजे की क्लास के पहले रिवीजन करके आओगे, मतलब आओगे। और कल अपन इंड एएस वन से शुरू करेंगे। मैं पहले ही बता रहा हूँ, रिवीजन के बिना आ मत जाना कल, मैं लूंगा नहीं क्लास के अंदर, भगा ही दूंगा, भारी भगा दूंगा सीधा, आना मत। देखो सौ में से ना दस लोग पास होने वाले CA FINAL एग्जाम के अंदर, दस परसेंट आता है रिजल्ट ऑन एन एवरेज, दस या बारह परसेंट, तो वो दस बारह पता है कौन है जो रिवाइज करके आएंगे। तो रिवाइज नहीं करोगे तो समझ लो तुम कौन से कैटेगरी में जा रहे हो, ठीक है। और क्योंकि अपना टॉपिक खत्म हो चुका है तो हो जाए क्या एक बार, सर से मोरी चुनरी जाए, सरक सरक सरक, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। So thank you so much everyone for the lecture, for coming and sharing all your love. तो बाकी आ, आपको अगर पसंद आया तो आपके कोई दोस्त वगैरह है तो उनको भी आप रिकमेंड कर सकते हो। और ठीक है भाई, मज़ा आ गया। मिलते हैं कल पाँच बजे। आज फर्स्ट था इसलिए जल्दी छोड़ रहा हूँ, कल से पूरा बैठेंगे, ठीक है। चलो सरक सरक। और तुमको ऐसा लगा नहीं रहेगा कि भाई खिंच गया, दो घंटे निकल के मालूम भी नहीं पड़ा रहेगा ना, बस रोज के लेक्चर ऐसे ही लेंगे, ठीक है। सरक सरक सरक, ऐसे चैट में आना जा, सरक सरक सरक, क्या बात है। चलो ठीक है, ये कौन सा सॉन्ग है आज, आज गूगल करना, तुमको मजा आएगा सुन के, ठीक है। चलो बाय मुकुंद, बाय यशवंत, बाय बोल दो फटाफट। चलो सब लोग बाय बाय बोल दो फटाफट से। चलो बाय एवरीवन।